मैं Sanjeev Pandey Unacademy के let's crack UPSC CSE Hindi के चैनल पर आप लोगों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूँ और यह उम्मीद रखता हूँ कि आप लोग स्वस्थ होंगे और बढ़िया होंगे। Unacademy के बारे में हम लोग कुछ आधारभूत बातों को जानें, इससे पहले यह जान लेना बेहद जरूरी और उपयोगी है कि आज की क्लास में हम किसका अध्ययन करने वाले हैं। तो आज की क्लास में हम लोग पूरे UPSC के जीएस में सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक का अध्ययन करेंगे और यह टॉपिक जो संबंध रखता है वो भारतीय कला एवं संस्कृति के इतिहास से रखता है। और कला एवं संस्कृति का जो सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक है, जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जहां से सीधे क्वेश्चन आते हैं, सबसे ज्यादा क्वेश्चन आते हैं हमेशा, वो है भारतीय वास्तुकला का इतिहास या भारतीय स्थापत्य कला का इतिहास। तो हम लोग दो तीन चरणों में संपूर्ण भारतीय स्थापत्य कला या वास्तुकला के इतिहास का अध्ययन करेंगे। हालांकि वास्तुकला का जो इतिहास प्रारंभ होता है वह पाषाण काल से तो प्रारंभ नहीं होता, यानी सैंधव घाटी सभ्यता से प्रारंभ होता है और आधुनिक भारत तक, यानी आधुनिक भारत में जो विक्टोरियन शैली के अंतर्गत भारत में तमाम सारे स्थापत्य संबंधी निर्माण किए गए, चाहे वो संसद भवन हो, चाहे वो राष्ट्रपति भवन हो, चाहे वो चंडीगढ़ का स्थापत्य हो, चाहे वो गेटवे ऑफ इंडिया हो, चाहे इंडिया गेट हो, चाहे वो दिल्ली में स्थित कनॉट पैलेस का स्थापत्य हो, सबका अध्ययन हम लोग करेंगे। और एक बात मैं आप लोगों को और बता दूं कि जो कला एवं संस्कृति की सबसे प्रसिद्ध पुस्तक है जिसका नाम है nitin singhania, उसी का यहां पर हम लोग अध्ययन करेंगे। और उसमें कहीं-कहीं पर कुछ चीजें जो थोड़ा सा छूटी हुई हैं उसमें हमने चीजों को जोड़ा हुआ है अच्छे तरीके से, इसलिए यह आपके यानी एग्जाम के परिप्रेक्ष्य में काफी उपयोगी होगा। तो आइए हम लोग Unacademy के बारे में कुछ आधारभूत बातों को जानते हैं। जैसे कि आप लोगों को विदित होगा कि Unacademy देश का सबसे बड़ा ऑनलाइन का प्लेटफॉर्म है। यहाँ पे सब्सक्रिप्शंस लेने पे क्या-क्या सुविधाएं मिलती हैं, सबसे पहले इन बातों को हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पे सब्सक्रिप्शंस लेने पे क्या-क्या सुविधाएं मिलती हैं इसको देखते हैं हम लोग। तो यहाँ पे सब्सक्रिप्शंस लेने पे डेली लाइव क्लासेस की सुविधा मिलती है। किसकी सुविधा मिलती है? लाइव क्लासेस की सुविधा मिलती है। और लाइव क्लासेस के माध्यम से आपके जो डाउट होते हैं, जो आपको प्रॉब्लम्स होती है कभी-कभी, उसको दूर करने का पूर्ण रूप से सार्वभौमिक प्रयास किया जाता है। इसके अलावा यहाँ पे जो भी शेड्यूल मिलता है, जो भी कोर्स मिलता है, वो स्ट्रक्चर्ड फॉर्म में मिलता है। इसके अलावा यहाँ पे लाइव टेस्ट और क्विज की भी सुविधा मौजूद है। आप लोगों को अनलिमिटेड एक्सेस की भी सुविधा प्रदान की जाती है। इसके अलावा आप लोग देखेंगे तो एक साधारण सा तरीका है, आप लोग अपने मोबाइल के प्ले स्टोर पर जाएं और यहाँ से आप लोग Unacademy के लर्निंग ऐप को इस तरीके से डाउनलोड कर लें। इससे Unacademy की जो फ्री लाइव क्लासेस की सुविधा है वह आपको मिल जाएगी। इसके अलावा मैं अपने बारे में कुछ बातें आपको बताता हूं। पहली बात तो ये है कि ये हमारे Telegram Channel का लिंक दिया हुआ है। बहुत सारे स्टूडेंट कहते हैं सर Telegram Channel का लिंक नहीं देते, तो ये लिंक आपके पास में है, इसको आप लोग क्लिक करें और ज्वाइन कर लें। यहाँ पे तमाम सारी सुविधाएं आपको प्राप्त होंगी। इसके अलावा जैसे कि आप लोगों को पता है कि मेरा नाम Sanjeev Pandey है और मैं इतिहास को विषय के रूप में और जीएस के रूप में आठ वर्षों से ज़्यादा से पढ़ाता आया हूँ। चाहे वो इलाहाबाद हो, चाहे वो लखनऊ हो, चाहे वो गुजरात हो, चाहे वो जयपुर हो, चाहे वो दिल्ली का मुखर्जी नगर हो, सब जगहों पे बड़े-बड़े संस्थानों में हमने इतिहास को विषय और जीएस के रूप में पढ़ाने का काम किया है। इसके अलावा हमने इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से एमए की शिक्षा प्राप्त की हुई है इतिहास विषय से। हमने UPSC का दो बार इंटरव्यू दिया है और यूपीपीसीएस का चार पांच बार इंटरव्यू दिया है, लोअर का भी कई बार इंटरव्यू दिया है। तो ये हमारे बारे में कुछ खास बातें रहीं। हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे सब्सक्रिप्शंस लेने पे आप लोगों को जो देश के सबसे बड़े-बड़े एक्सपर्ट हैं या शिक्षक हैं उनका मार्गदर्शन आपको प्राप्त होगा। जैसे मृणाल पटेल जी का मार्गदर्शन आपको प्राप्त होगा, रोमन सैनी जी का मार्गदर्शन आपको प्राप्त होगा, अन्य एक्सपर्ट भी इसमें शामिल हैं तो इनका भी आप लोगों को मार्गदर्शन मिलता रहेगा। मैं भी इसी में शामिल हूं तो मेरा भी आप लोगों को मार्गदर्शन मिलता ही रहेगा।
इसके अलावा यहाँ पे सब्सक्रिप्शंस लेने पे आप लोग देखेंगे तो यह पाएंगे कि जो UPSC का, चाहे वो प्रारंभिक परीक्षा का कोर्स हो चाहे वो मुख्य परीक्षा का कोर्स हो, वो तो मेंटेन किया ही जाता है। यहाँ पे एनसीईआरटी का भी अध्ययन करवाया जाता है। यहाँ पे जो UPSC के सारे सब्जेक्ट हैं उसका भी अध्ययन करवाया जाता है। इसके अलावा करंट अफेयर्स का भी यहाँ पे अध्ययन मौजूद है। प्रैक्टिस और स्ट्रेटजी के बारे में बताया जाता है और मुख्य परीक्षा में कैसे आंसर राइटिंग की जाए इसके बारे में भी आपको बताया जाता है। इसके अलावा यहाँ पे दो तरीके का सब्सक्रिप्शंस मौजूद है। पहला जो सब्सक्रिप्शंस है वो प्लस कोर्स के रूप में है, दूसरा आइकॉनिक कोर्स के रूप में है। इसमें प्लस कोर्स की एक महीने की फ़ी नौ हज़ार रुपये है, तीन महीने की फ़ी बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये है, छः महीने की फ़ी चालीस हज़ार पाँच सौ रुपये है, बारह महीने की फ़ी उनचास हज़ार पाँच सौ रुपये है, चौबीस महीने की फ़ी बहत्तर हज़ार रुपये है, छत्तीस महीने यानी तीन साल की जो फ़ी है वह नब्बे हज़ार रुपये है। इसमें आप लोग सब्सक्रिप्शंस लेते समय हमारे रेफरल कोड SANJEEV का प्रयोग करें। ऐसा करने पे इस फी में आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, दस प्रतिशत का डिस्काउंट मिलेगा। जिस तरीके से आपके यहाँ पे एक महीने की फ़ी नौ हज़ार रुपये थी वह टेन परसेंट लेस होके इक्यासी सौ रुपये हो जाएगी। इसी तरीके से तीन महीने, छः महीने, बारह महीने, चौबीस महीने और छत्तीस महीने में भी यही दस प्रतिशत की छूट आप लोगों को मिलेगी। इसके अलावा आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे आइकोनिक सब्सक्रिप्शंस भी आप लोगों के बीच में मौजूद है। आइकोनिक सब्सक्रिप्शंस के बारह महीने की आइकोनिक सब्सक्रिप्शंस के बारह महीने की फ़ी यहाँ पे उनहत्तर हज़ार रुपये है। इसी तरीके से चौबीस महीने, छत्तीस महीने की फ़ी भी यहाँ पे मेंशन है। आप लोग इसमें भी सब्सक्रिप्शंस लेते समय हमारे रेफरल कोड SANJEEV का प्रयोग करें। ऐसा करने पे इस फी में भी आपको दस प्रतिशत की छूट मिलेगी। जिस तरीके से आपके बारह महीने की फ़ी उनहत्तर हज़ार पाँच सौ थी वह टेन परसेंट लेस होके बासठ हज़ार पाँच सौ पचास हो जाएगी। उसी तरीके से चौबीस महीने और छत्तीस महीने की फ़ी में भी दस प्रतिशत का आप लोगों को डिस्काउंट मिलेगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग।
इसके अलावा आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे UPSC CSE का ऑप्शनल सब्सक्रिप्शंस भी मौजूद है। इसमें एक महीने के सब्सक्रिप्शंस की फ़ी पाँच हज़ार रुपये है, छः महीने के सब्सक्रिप्शंस की फ़ी बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये है, बारह महीने के सब्सक्रिप्शंस की फ़ी सत्ताईस हज़ार रुपये है, चौबीस महीने और छत्तीस महीने का भी यहाँ पे सब्सक्रिप्शंस मौजूद है। इसमें भी आप लोग सब्सक्रिप्शंस लेते समय हमारे रेफरल कोड SANJEEV का प्रयोग करें। ऐसा करने पे इस फी में भी आपको दस प्रतिशत की छूट मिलेगी, दस प्रतिशत की छूट मिलेगी। और मैं भी आपको यहाँ पे सब्सक्रिप्शंस लेने में कोई दिक्कत होती है तो मैं हूँ, आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। इसके अलावा हमारे मैनेजर भी हैं, उनसे भी कांटेक्ट कर सकते हो। हमारा Telegram Channel भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हो और व्हाट्सएप ग्रुप है उसको भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब आप लोगों को विदित होगा कि Unacademy ने एक कॉम्बैट सीरीज का प्रारंभ किया हुआ है। इसमें आप लोगों को, आप लोग आमंत्रित हैं। इसमें साठ क्वेश्चन होता है और पैंसठ मिनट का समय आपको दिया जाता है। इसमें आपको रैंक प्रदान की जाती है। इसके अलावा Unacademy में तमाम सारे न्यू बैचेज प्रारंभ हुए हैं दो हज़ार इक्कीस की परीक्षा के लिए, बाईस की परीक्षा के लिए और तेईस की भी परीक्षा के लिए, तो आप इसे जल्दी से ज्वाइन करें। इसके अलावा जैसा कि आप लोगों को विदित होगा कि UPSC 2021 की जो प्रारंभिक परीक्षा है वह जून में सुनिश्चित हुई है, तो Unacademy ने जनवरी में और दिसंबर में भी प्रारंभिक परीक्षा के कई बैचों को, केवल प्रारंभिक परीक्षा के बैचों को प्रारंभ किया हुआ है, तो उसे भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा ग्यारह जनवरी से भी एक बैच स्टार्ट हुआ है, इसको भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे हम लोग प्लस और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शंस दोनों की बात करेंगे। जो प्लस का सब्सक्रिप्शंस है वो ऑप्शनल का सब्सक्रिप्शंस है और जो UPSC CSE जीएस का सब्सक्रिप्शंस है इसकी कंबाइंड फीस यहाँ पे दी हुई है। इसकी जो कंबाइंड फीस है वो बारह महीने की फीस अट्ठासी हज़ार सात सौ पाँच रुपये है। इसी तरीके से चौबीस महीने और छत्तीस महीने की फ़ी भी यहाँ पे दी हुई है। इसमें आप लोग इसका सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। इसमें भी हमारे रेफरल कोड SANJEEV का प्रयोग करें। ऐसा करने पे इसमें भी आपको छूट प्रदान की जाएगी। <clears throat> तो जैसा कि आप लोगों को एक सूचना दे दूँ कि Unacademy का जो आइकॉनिक कोर्स है उसकी जो फी है वो हाइक होने वाली है और ये 25 जनवरी के बाद इसकी फीस बढ़ जाएगी। तो इसे अगर आइकॉनिक कोर्स का Subscription लेना चाहते हैं तो आप लोग जल्दी से जल्दी आइकॉनिक कोर्स का Subscription ले लें, देरी मत करें। आइए हम लोग पहुंचते हैं आज के अपने टॉपिक पर। तो आज का हमारा टॉपिक है कला का इतिहास। तो आप लोग जल्दी से आज की क्लास को शेयर कर लें अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, अपने टेलीग्राम ग्रुप में, और क्लास को समय-समय पर आप लोग लाइक भी करते रहें। जहां कोई दिक्कत होती है उसको तुरंत पूछ भी सकते हैं। तो कला का इतिहास हम लोग पढ़ेंगे। तो कला का इतिहास पढ़ने से पहले हम लोगों को यह जानना बेहद जरूरी है कि कला क्या है, कितने प्रकार की कलाएं होती हैं, और इसी के अंदर में जो वास्तुकला यानी स्थापत्य कला का अध्ययन है इसको हम लोग करेंगे। तो कला के परिप्रेक्ष्य में आप लोग देखेंगे तो जो कला शब्द है वह संस्कृति के कल धातु से निकला है। किससे निकला है? संस्कृति के कल धातु से निकला हुआ है। और इसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है सांख्यान। और सांख्यान का मतलब क्या होता है? सांख्यान का मतलब ये होता है कि जिसको वाणी के द्वारा प्रकट किया जाए, जिसको वाणी के द्वारा अभिव्यक्त किया जाए, वही कला है। जिसको वाणी के द्वारा अभिव्यक्त किया जाए या प्रकट किया जाए वही क्या है? वही कला है, वही आर्ट है। इतनी बातों को हम लोगों ने जान लिया। अगर आपसे कोई पूछे कि संस-, कला की उत्पत्ति किस धातु से हुई है, तो संस्कृति के कल धातु से इसकी उत्पत्ति हुई है। और इसका अर्थ क्या होता है? तो इसका अर्थ होता है सांख्यान। और दूसरे शब्दों में हमने बताया ही कि दूसरे शब्दों में जिसे वाणी के द्वारा व्यवस्थित रूप से प्रकट किया जाए या अभिव्यक्त किया जाए वही क्या है? वही कला है। आगे बढ़ते हैं हम लोग।
अब इसमें हम लोग कला के विभाजन को देखते हैं, पहले समझते हैं, उसके बाद स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिएगा, मैं समय आप लोगों को दे दूंगा, लेकिन पहले समझते हैं इसको। कला के विभाजन को हम लोग देखते हैं। जो कला का विभाजन यहाँ पर किया गया है वो कला के अध्ययन के आधार पर किया गया है और कला को अध्ययन के आधार पर कुल तीन भागों में विभाजित किया जाता है। अब समझते रहना है यहाँ से आप लोगों को। पहला है दृश्य कला, दूसरा है निष्पादन कला और तीसरा है साहित्यिक कला। तो पहला है आप लोगों के सामने दृश्य कला और दूसरा है निष्पादन कला और तीसरा साहित्यिक कला है। और इसी कला में से हमें एक कला का अध्ययन करना है जिसका नाम है स्थापत्य कला या वास्तुकला। अब आइए देखते हैं कि स्थापत्य कला या वास्तुकला का रूप इन कलाओं में कहां प्रकट होता हुआ आपको दिखाई पड़ता है। तो आइए देखते हैं कि ये जो दृश्य कला है, आखिर दृश्य कला किसे कहते हैं। तो समझते रहिएगा, बहुत ध्यानपूर्वक आपको समझना है, बहुत बेसिक तरीके से आप लोगों को समझाऊंगा कि समझ में भी आ जाए और परीक्षा में भी आ जाए। इससे और अच्छी बात क्या होगी। और परीक्षा में तो आपके आएगा ही, एक क्वेश्चन वादा करता हूं आप लोगों के इस बाहर नहीं जाने वाला है यहां से। तो दृश्य कला के बारे में हम लोग जानते हैं। दृश्य कला है क्या, आप समझिए इसको। कला का वह रूप जो दृश्य प्रकृति का होता है। दृश्य प्रकृति का होता है मतलब जो दिखाई पड़ता है उसे हम लोग किसके नाम से जानते हैं, उसे हम लोग दृश्य कला के नाम से जानते हैं। कला का वह रूप जो दृश्य प्रकृति का होता है उसे हम लोग दृश्य कला के नाम से जानते हैं। जैसे आप लोग देखेंगे तो इसमें वास्तुकला शामिल है, इसी वास्तुकला का हम लोग अध्ययन करेंगे। वास्तुकला के अंतर्गत विभिन्न प्रकार के मंदिरों का, विभिन्न प्रकार के भवनों का, विभिन्न प्रकार के स्मारकों का, विभिन्न प्रकार के मुगल कालीन सल्तनत कालीन स्मारकों का, ताजमहल का अध्ययन करेंगे, आगरा के किले का अध्ययन करेंगे, बहुत सारे किलों का अध्ययन करेंगे इसी में। इसके अलावा वीडियोग्राफी, जैसे आपके सामने एक वीडियोग्राफी ही हो रही है, तो वीडियोग्राफी का अध्ययन दृश्य प्रकृति का होता है। समझिए इस चीज को, कैसा होता है, दृश्य प्रकृति का होता है। आप लोग कहीं ना कहीं इस संचार की दुनिया में हमको देख पा रहे हैं, तो उसका कारण क्या है, उसका कारण है वीडियोग्राफी। तो ये कला का कौन सा रूप है वीडियोग्राफी, तो आप लोग कहिए दृश्य कला का रूप है।
इसके अलावा फोटोग्राफी, ये भी किसका रूप है? दृश्य कला का ही रूप है। इसके अलावा जो चित्रकला के परिप्रेक्ष्य में बात आती है, जो विभिन्न प्रकार के चित्रों की बात आती है, वह भी दृश्य कला का रूप है। तो दृश्य कला को हमने देखा, अब दूसरी कला को हमने हम लोग देखते हैं। दूसरी कला है निष्पादन कला। अब देखते हैं कि निष्पादन कला क्या है। तो कला का वह रूप जिसमें कलाकार अपने मुखमंडल के द्वारा, अपने हाव भाव के द्वारा, अपने भाव भंगिमा के द्वारा कला को प्रदर्शित करता है, उसे क्या कहते हैं? उसे निष्पादन कला के नाम से जानते हैं। जैसे इसमें कौन कौन सी कला आती है, तो आप लोग कह दीजिए कि इसमें नृत्य कला आती है, इसमें संगीत आती है और इसमें रंगमंच आता है। इसमें रंगमंच आता है। इसका मतलब समझा? इसमें क्या होता है? इसमें एक व्यक्ति होता है और वो अपने हाव भाव के द्वारा, वो अपने मुखमंडल के द्वारा, वह अपनी भाव भंगिमा के द्वारा विभिन्न प्रकार की कलाओं को प्रदर्शित करता है। उसे किसके नाम से जानते हैं? निष्पादन, निष्पादित कर रहा है वो कलाओं को, उसे निष्पादन कला के नाम से जानते हैं। जैसे नृत्य कला, जैसे मान लीजिए कोई भी व्यक्ति या कोई भी नारी या कोई भी लड़की या कोई भी लड़का डांस कर रहा है या नृत्य कर रहा है, तो वो क्या करता है? अपने भाव भंगिमा के आधार पर ही तो नृत्य करता है। कभी बाएँ हाथ को उठाएगा, कभी दाहिने हाथ को उठाएगा, कभी पैर को उठाएगा, कभी कमर को हिलाएगा डुलाएगा, कभी आँखों को, कभी मुखड़े को इधर उधर करेगा। तो ये क्या है? ये नृत्य कला ही है। और नृत्य कला किसका रूप है? निष्पादन कला का रूप है। इसके अलावा कला का जो दूसरा रूप है वह संगीत का है। संगीत में भी भाव भंगिमा का ही प्रयोग व्यक्ति करता है। और रंगमंच, रंगमंच का मतलब क्या है? रंगमंच का मतलब आप लोग देखते होंगे डिफरेंट डिफरेंट आजकल शो चलते हैं, वेब शो है, कोई शर्मा का शो है। इसके अलावा कला का जो यहाँ पे रंगमंच से तादात्म्य है वो मुख्यतया नाटक वगैरह से है। तो इस निष्पादन कला को भी हम लोग पढ़ेंगे। और जैसे मान लीजिए कि ग्रामीण अंचल में हालाँकि आजकल तो नाटक या नौटंकी का जो स्वरूप है वो लगभग समाप्त हो चुका है। आजकल तो ब्याह और शादी में भी क्या होता है, आर्केस्ट्रा और क्या-क्या होता है, डांस वगैरह, तो वो भी क्या है, वो भी रंगमंच ही है। उसमें क्या होता है, एक बड़ा सा मंच होता है।
और उसमें विभिन्न प्रकार के कलाकार अपने कलाओं का प्रदर्शन करते हैं, उसे हम लोग किसके नाम से जानते हैं? रंगमंच के नाम से जानते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें व्यक्ति सीधे जुड़ा हुआ है, व्यक्ति सीधे अपनी कला को निष्पादित करता है, इसीलिए इसको निष्पादन कला के नाम से जाना गया। इसको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बेस है एक तरीके से। अब जो कला का तीसरा रूप है उसे हम लोग साहित्यिक कला के नाम से जानते हैं। साहित्यिक कला में क्या होता है? साहित्यिक कला में व्यक्ति लिपि के माध्यम से, भाषा के माध्यम से साहित्य की रचना करता है। यानी कला का वह रूप जिसमें व्यक्ति भाषा के माध्यम से, लिपि के माध्यम से साहित्य की रचना करता है, उसे हम लोग किसके नाम से जानते हैं? साहित्यिक कला के नाम से जानते हैं। तो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं जल्दी से। ये कला का आप लोगों के सामने तीन रूप हुआ। अब इसके आगे हम लोग बढ़ते हैं। अब यहाँ पे जिस टॉपिक का हमें अध्ययन करना है वह दृश्य कला से संबंधित है और दृश्य कला में भी जो एक टॉपिक है उसको वास्तुकला या स्थापत्य कला के नाम से जानते हैं। तो स्थापत्य कला या वास्तुकला का अध्ययन करें हम लोग, इससे पहले उसका परिचय देख लेते हैं कि किसे कहते हैं स्थापत्य कला, इसकी उत्पत्ति कैसे हुई। तो ये जो स्थापत्य कला या वास्तुकला में जो वास्तु शब्द है इसकी उत्पत्ति संस्कृत भाषा के वस धातु से हुई है। किस धातु से हुई है? वस धातु से इसकी उत्पत्ति हुई है। और इसका वास्तुकला या स्थापत्य कला का मतलब क्या होता है? तो आप लोग कहें कि इसका अर्थ बसना या रहना होता है। क्या होता है इसका अर्थ? बसना या रहना इसका अर्थ होता है। जबकि स्थापत्य कला नामक जो शब्द है वो वास्तुकला का ही पर्यायवाची शब्द है। क्या है? वास्तुकला का ही पर्यायवाची शब्द है। आगे बढ़ते हैं, वास्तुकला या स्थापत्य कला के परिप्रेक्ष्य में आप लोग देखेंगे तो मुख्यतया भवनों की डिजाइन और इसमें निर्माण को प्रदर्शित किया जाता है। इसके अलावा निर्माण कार्य में आप लोग देखते होंगे जो स्थापत्य संबंधी निर्माण कार्य होता है उसमें किन किन चीजों का प्रयोग किया जाता है। पहले तो इसमें लकड़ी के भवन और तमाम सारी चीजें बनती थी, स्मारक वगैरह बनते थे। अब पत्थर का भी इसमें प्रयोग किया जाता है। और खिड़कियों के परिप्रेक्ष्य में आप लोग देखते होंगे कि कांच की खिड़कियां भी बनी होती हैं, लकड़ी की भी खिड़कियां बनी होती हैं, जाली भी इसमें होती है, पत्थर भी इसमें होता है और कई प्रकार के आजकल पत्थर चलते हैं।
तो इन सब वस्तुओं का इस स्थापत्य कला में क्या होता है? प्रयोग होता है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब जो स्थापत्य संबंधी निर्माण है उसको हम लोग दो भागों में बांट सकते हैं। कितने भागों में बांट सकते हैं? दो भागों में। पहला जो स्थापत्य है वो धार्मिक स्थापत्य है और दूसरा जो स्थापत्य है वो धर्मनिरपेक्ष स्थापत्य है। और धर्मनिरपेक्ष पहले धार्मिक स्थापत्य के रूप में आप लोग देखेंगे तो क्या-क्या चीजें आपको पढ़नी है ये जान लेना बेहद जरूरी है। तो धार्मिक स्थापत्य में हमें स्तूप का अध्ययन करना है और स्तूप का संबंध मुख्यतया बौद्ध धर्म से है। स्तूप क्या है, इसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है, इसकी संरचना क्या होती है, इसकी विशेषता क्या होती है, इसके कितने प्रकार होते हैं, किन किन स्तूपों को किसने बनवाया, उसकी क्या विशेषताएं हैं, इसका अध्ययन हम लोग करेंगे। अभी केवल आपको यही जानना है कि स्तूप का मतलब पूजा घर से होता है और यह है मुख्यतया बौद्ध धर्म से संबंधित कैसी संरचना है, धार्मिक संरचना है। और इसी में हम लोग चैत्य का अध्ययन करेंगे। तो चैत्य क्या है? हमने आपको बौद्ध धर्म का इतिहास पढ़ाया और बौद्ध धर्म के इतिहास में हमने आपको बताया होगा कि चैत्य क्या होता है। तो चैत्य बौद्ध विहारों के अंदर होता है और जो बड़े बड़े बौद्ध बौद्ध विहार थे, चाहे घोसिताराम विहार हो, चाहे जितवन वन विहार हो, चाहे अन्य कोई वन विहार हो, उसके अंदर में एक प्रार्थना कक्ष होता है जिसकी आकृति चौकोर प्रकार की होती है। उसमें बौद्ध भिक्षु इकट्ठा होके क्या करते थे? प्रार्थना करते थे। किसकी प्रार्थना करते थे? अपने इष्ट देवता यानी महात्मा बुद्ध की प्रार्थना करते थे। तो चैत्य का मतलब क्या है? चैत्य एक तरीके से बिहार के अंदर में एक चौकोर धार्मिक कक्ष होता है जो मुख्यतया प्रार्थना कक्ष से संबंधित होता है। यही है चैत्य। जैसे कार्ले का चैत्य बहुत अत्यंत प्रसिद्ध है। इसके बाद में बिहार, बिहार के बारे में अभी हमने ही बताया ही आपको कि बिहार के अंदर में ही चैत्य होता है। और बिहार क्या होता है, तो आप लोग कहें कि जो बिहार होता है वह एक तरीके से निवास स्थान होता है। किसका निवास स्थान होता है? चाहे वो जैन संत या साधु हों या भिक्षुणी या भिक्षु हों, चाहे वो बौद्ध संत हों, चाहे भिक्षुणी या भिक्षु हों, उनके ही निवास का यह केंद्र होता है।
इसी में हम लोग विभिन्न प्रकार के मंदिरों का भी अध्ययन करेंगे। मंदिरों के संपूर्ण इतिहास को हम लोग पढ़ेंगे। मंदिर के अंग कौन-कौन से होते हैं, चाहे वो अधिष्ठान हो, चाहे वो चबूतरा हो, चाहे वो तोरण द्वार हो, चाहे शिखर हो, चाहे गर्भगृह हो, एक एक अंगों का अध्ययन करेंगे। चाहे वो पिरामिड नुमा इसकी आकृति हो, चाहे रथ नुमा इसकी आकृति हो, कौन ईंट का बना हुआ पहला मंदिर है, तो कौन पत्थर का बना हुआ पहला मंदिर है, तो कौन शिखर युक्त पहला मंदिर है, इसका अध्ययन हम लोग करेंगे। इसके अलावा हम लोग विभिन्न प्रकार की मस्जिदों का भी अध्ययन करेंगे। हालाँकि मस्जिद का जो इतिहास है भारतीय वास्तुकला के क्षेत्र में, आप लोग देखते होंगे कि वो भारत पर तुर्कों के या अरबों के आक्रमण के साथ प्रकट होता हुआ दिखाई पड़ता है। और भारत में इस्लामिक पद्धति पर अगर पहली जो मस्जिद बन रही है उसको कुतुबुल इस्लाम मस्जिद के नाम से जाना जाता है, जो दिल्ली में स्थित है। और इसको किसने बनवाया है? इसको बनवाया है कुतुबुद्दीन ऐबक ने, जो गुलाम वंश का क्या है, संस्थापक है, लेकिन वास्तविक संस्थापक नहीं है। क्यों, इसको हम लोग बताएँगे, इसको मैं आपको बताता रहूँगा समय-समय पर। बाद में तमाम सारी मस्जिदें बनी, जो फेमस मस्जिदें हैं, चाहे वो जौनपुर की अटाला मस्जिद हो, चाहे वो दिल्ली की जामा मस्जिद हो, या गुजरात की तमाम सारी मस्जिदें हैं, अन्य शहरों की भी तमाम सारी मस्जिदें हैं, उनका अध्ययन हम लोग करेंगे। इसके अलावा इसी में हम लोग गिरजा घरों का अध्ययन करेंगे। ये एक तरीके से ईसाइयों का पूजा स्थल है, इसका भी अध्ययन करेंगे। गोवा के तमाम सारे गिरजा घरों का अध्ययन करेंगे हम लोग। गुरुद्वारा, जो सिखों का प्रमुख पूजा घर है, कई बार ये निवास के परिप्रेक्ष्य में भी इसको जाना जाता है। तो किस सिख गुरु ने किस गुरुद्वारे का निर्माण करवाया, अमृतसर का निर्माण किसने करवाया, देहरादून की गद्दी का निर्माण किसने करवाया, पटना साहिब का निर्माण किसने करवाया, इसको हम लोग देखेंगे। इसके अलावा स्थापत्य का जो दूसरा रूप आप लोगों के सामने है वह धर्मनिरपेक्ष स्थापत्य के रूप में है। अब धर्मनिरपेक्ष स्थापत्य का तात्पर्य किससे है? जो भी भवन, जो भी स्मारक होंगे, जो भी निर्माण कार्य होंगे, उनका धर्म से कोई संबंध नहीं होगा। वो कैसे स्मारक, वो कैसे होंगे? वो सामुदायिक विकास के लिए होंगे। इसी परिप्रेक्ष्य में इसे क्या कहा गया? ये धर्म से अलग, मतलब जो धर्म से जुड़े हुए स्थापत्यकार नहीं है उनको धर्मनिरपेक्ष स्थापत्य के नाम से जाना गया। इसमें कौन-कौन से भाग शामिल होते हैं इसको हम लोग देखते हैं। तो जैसे आप लोग देखेंगे कि इसमें महल भी शामिल होता है। क्या शामिल होता है? महल भी शामिल होता है। इसमें सार्वजनिक भवन भी शामिल होते हैं। इसमें बड़े-बड़े किले भी शामिल होते हैं। इसमें बड़े-बड़े नगर भी शामिल होते हैं, जैसे किले।
अकबर ने चार पाँच किलों का निर्माण करवाया, चाहे वो इलाहाबाद का किला हो, चाहे लाहौर का किला हो, चाहे फतेहपुर सीकरी का किला हो, चाहे आगरा का किला हो। फिर दिल्ली का लाल किला किसने बनवाया, क्या खास बातें हैं, इसे लाल किला क्यों कहा जाता है। इसके अलावा आप लोग देखेंगे तो अलाउद्दीन खिलजी ने भी किलों की एक संरचना को ही बनवाया था। तुगलकाबाद का किला किसने बनवाया और उसकी खास पहचान क्या है, इसको हम लोग देखेंगे। इसके अलावा नगर स्थापत्य का भी हम लोग अध्ययन करेंगे। जैसे दिल्ली में हमने आपको बताया कि कनाट पैलेस का अध्ययन करेंगे, चंडीगढ़ के स्थापत्य का अध्ययन करेंगे, सैंधव सभ्यता के नगरों के इतिहास का अध्ययन करेंगे और स्थापत्य कला का जो इतिहास प्रारंभ होता है वह नगरों से ही प्रारंभ होता है, यह भी आप लोग ध्यान रखिएगा। सर्वप्रथम हम लोग सैंधव सभ्यता के नगरों के इतिहास का ही अध्ययन करेंगे। तो बढ़ते हैं आगे हम लोग। ये इतनी बात समझ में आ गई होगी आप लोगों के। इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेते हैं, ले लीजिए आप लोग। स्क्रीनशॉट लेने का आप लोगों को पूरा मौका मिलेगा, चिंता मत कीजिए। आप लोगों का कमेंट बार बार रहता है कि सर स्क्रीनशॉट नहीं मिल पाता, स्क्रीनशॉट आप लोगों ने लिया ले, ले लिया होगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब आप लोगों के बीच में भारतीय स्थापत्य का उद्भव और विकास दिख रहा होगा। कैसे भारतीय स्थापत्य का उद्भव हुआ, कैसे इसका विकास हुआ, इसको हम लोग देखेंगे, फिर टॉपिक पर हम लोग आएंगे। तो इसमें आप लोग देखेंगे तो यह पाएंगे कि भारतीय स्थापत्य कला या वास्तुकला की कहानी का जो इतिहास है वो एक लंबा इतिहास है। अगर हम लोग भारतीय स्थापत्य कला या वास्तुकला की उत्पत्ति की बात करें तो यह माना जाता है कि जब से मानव की उत्पत्ति हुई तो प्रारंभ में जो पाषाण कालीन मानव था, जो पूरा पाषाण काल का मानव था, वो बिल्कुल असभ्य था, वो बर्बर था, वो नदियों के किनारे रहता था, कपड़े नहीं पहनता था, वो वो कच्चे कच्चे मांस को खाता था, किसी तरीके से अपने जीवन का निर्वाह करता था, यानी वो असभ्य मानव था, वह बर्बर मानव था। तो हालांकि पाषाण कला, पाषाण काल में जिस कला का विकास हुआ उसको हम लोग चित्रकला के नाम से जानते हैं। तो अभी हमें अध्ययन करना है वास्तुकला यानी स्थापत्य कला का। जिस तरीके से हम लोग यहाँ पे वास्तुकला का सार्वभौमिक और संपूर्ण अध्ययन कर रहे हैं, उसी तरीके से हम लोग चित्रकला का भी अध्ययन करेंगे, लेकिन हम लोग पहले वास्तुकला का अध्ययन कर लें।
लेकिन फिर भी आप लोग जानते रहिए कि वास्तुकला के उद्भव की कहानी उतनी ही पुरानी है जितनी मानव के सभ्यता के उदय की कहानी है। इसमें आप लोग देखेंगे तो मुख्यतया स्पष्ट रूप से जो स्थापत्य कला या वास्तुकला के उद्भव का साक्ष्य एविडेंस हमें मिलता है, वह सैंधव काल में मिलता है। तो यानी पाषाण काल के स्थापत्य का कोई हमें साक्ष्य नहीं मिलता, कोई हमें एविडेंस नहीं मिलता, जबकि चित्रकला का हमें यहाँ पे साक्ष्य मिलता है, जबकि मूर्ति कला का हमें यहाँ पे साक्ष्य मिलता है मातृ देवी की प्रतिमा के रूप में। लेकिन स्थापत्य कला का कोई स्पष्ट साक्ष्य नहीं मिलता। तो आगे हम लोग आ जाएँगे और अब हड़प्पाई स्थापत्य का अध्ययन करेंगे। हड़प्पाई स्थापत्य में मुख्यतया जो नगर का स्थापत्य है, जो मोहनजोदड़ो का स्थापत्य है, जो लोथल का स्थापत्य है, जो चन्हूदड़ो का स्थापत्य है, जो कालीबंगा का स्थापत्य है, उसको हम लोग देखेंगे। इसके बाद में हम लोग आ जाएँगे कहाँ? मौर्यकालीन स्थापत्य पर। मौर्यकालीन युग में विभिन्न प्रकार के स्तूपों का निर्माण हुआ, विभिन्न प्रकार के स्तंभों का निर्माण अशोक ने करवाया, उसका हम लोग क्या करेंगे? सार्वभौमिक अध्ययन यहाँ पे करेंगे। इसके बाद में मौर्योत्तर कालीन स्थापत्य का भी हम लोग अध्ययन करेंगे। आगे बढ़ेंगे हम लोग और मौर्योत्तर काल के बाद में आप लोग देखेंगे कि जो गुप्तकालीन स्थापत्य की स्थिति आपके सामने आती है तो वास्तव में स्पष्ट रूप से जो स्थापत्य के इतिहास का अध्ययन हम लोग करते हैं, वह गुप्त काल में ही करते हैं। हालाँकि मौर्य काल में या मौर्योत्तर काल में भी हम लोग स्तूप का, चैत्य का, बिहार का, स्तंभ का, इन सब बातों का अध्ययन करेंगे। इसके बाद में जो स्थापत्य का स्वर्ण काल प्राचीन भारत में आता है, वो दक्षिण भारतीय इतिहास के परिप्रेक्ष्य में आता है या दक्षिण भारतीय स्थापत्य के परिप्रेक्ष्य में आता है। और मुख्यतया ये जो स्थापत्य संबंधित है दक्षिण भारतीय इतिहास का, यह मंदिरों से संबंधित है। तो इसका हम लोग अध्ययन करेंगे। इसके बाद में हम लोग मध्यकालीन स्थापत्य के इतिहास का अध्ययन करेंगे और मध्यकालीन स्थापत्य के इतिहास में दिल्ली सल्तनत के स्थापत्य को पढ़ेंगे। दिल्ली सल्तनत के स्थापत्य में हम लोग किसका किसका इतिहास पढ़ेंगे? गुलाम वंश का पढ़ेंगे।
गुलाम वंश के बाद में खिलजी वंश का पढ़ेंगे, तुगलक वंश का पढ़ेंगे, सैयद वंश का पढ़ेंगे, लोदी वंश के जो तमाम सारे स्थापत्य संबंधी कार्य हैं उनका हम लोग अध्ययन करेंगे, चाहे वो मस्जिद के रूप में हो, चाहे वो किलों के रूप में हो, चाहे वो टॉम्ब यानी मकबरों के रूप में हो, इनका अध्ययन करेंगे। इसके बाद में हम लोग मुगल कालीन स्थापत्य का भी अध्ययन करेंगे और मुगल कालीन स्थापत्य में विभिन्न प्रकार के जो किले हैं, जो स्मारक हैं, जो भवन हैं, ताजमहल है। इसके अलावा इसी समय हम लोग जो स्थानीय स्थापत्य हैं, जो विभिन्न राज्य के स्थापत्य संबंधी कार्य हैं, उनका भी अध्ययन करेंगे और हम लोग आधुनिक भारतीय स्थापत्य का भी इसी समय अध्ययन करेंगे। इसमें हम लोग इंडो गोथिक शैली में, इंडो का मतलब भारतीय और गोथिक का मतलब जो वेस्टर्न आर्किटेक्चर स्टाइल है, उसका मिला जुला हम लोग अध्ययन करेंगे। और इसी को आप लोग देखेंगे कि जब भारत स्वतंत्र होने वाला था तो इसी को नव रोमन शैली के नाम से जाना गया और इसका भी हम लोग अध्ययन करेंगे। <coughs> आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब हम लोग पहुंचते हैं सैंधवकालीन स्थापत्य पर। तो अब मुख्यतया आप लोगों का टॉपिक शुरू हो गया है। सैंधवकालीन स्थापत्य का हम लोग अध्ययन करेंगे। अगर सैंधवकालीन स्थापत्य के बारे में हम लोग देखें तो ये पाएंगे कि सैंधव क्षेत्र में स्थापत्य कला का जो विकास हुआ, या सैंधव क्षेत्र में जो स्थापत्य और वास्तुकला संबंधी कार्य का हमें अध्ययन करना है वो सैंधव नगरों के परिप्रेक्ष्य में करना है। किसके परिप्रेक्ष्य में करना है? सैंधव नगरों के परिप्रेक्ष्य में करना है। क्यों? क्योंकि नगरों में ही हमें स्थापत्य कला या वास्तुकला के साक्ष्य मिलते हुए दिखाई पड़ते हैं। और जो सैंधव काल के नगर हैं, चाहे वो हड़प्पा हो, चाहे वो मोहनजोदड़ो हो, चाहे वो चन्हूदड़ो हो, चाहे वो लोथल हो, चाहे वो कालीबंगा हो, चाहे वो सुरकोतड़ा हो, चाहे वो धौलावीरा हो, ये सभी सैंधव सभ्यता के स्थापत्य का क्या करते हैं? प्रतिनिधित्व करते हैं। तो एक प्रकार से सैंधव काल के जो सभी नगर हैं वो क्या हैं? वो सैंधव क्षेत्र के स्थापत्य के केंद्र हैं। तो इन सब बातों का हम लोग अध्ययन करेंगे। आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं जल्दी से।
अब सैंधवकालीन अगर हम लोग नगरों की बात करें तो उसकी जो विशेषताएं हैं, उसका जो आकार है, उसका जो प्रकार है, उसका जो निर्माण कार्य है और उससे संबंधित जो साक्ष्य है उसका हम लोग अध्ययन करेंगे। ये प्रारंभिक परीक्षा में पूछा जाने वाला महत्वपूर्ण खंड है और मुख्य परीक्षा में भी पूछा जाने वाला महत्वपूर्ण खंड है। आपसे मुख्य परीक्षा में क्वेश्चन पूछ लेगा कि स्थापत्य या वास्तुकला के अर्थ या परिचय को बताते हुए आप लोग सैंधव नगरों के स्थापत्य की विशेषताओं को बताइए। तो इन्हीं विशेषताओं का ही हम लोग अध्ययन करने वाले हैं। कहाँ की विशेषताओं का अध्ययन करने वाले हैं? सैंधव सभ्यता के जो नगर हैं उनकी विशेषताओं का अध्ययन हम लोग करने वाले हैं। तो आइए देखते हैं। तो आप लोग ये मान के चलिए कि सैंधव सभ्यता के जितने भी नगर हैं, चाहे वो हड़प्पा हो, चाहे वो मोहनजोदड़ो हो, चाहे कोई भी नगर हो, इन सभी नगरों की जो संरचना है वो दो भागों में विभाजित है, केवल धौलावीरा को छोड़ के। जो धौलावीरा नामक नगर की संरचना है वो त्रिय स्तरीय संरचना है। धौलावीरा नगर के परिप्रेक्ष्य में आप लोग देखेंगे तो वो तीन भागों में बटा हुआ है। जैसे मान लीजिए मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ धौलावीरा के बारे में। ये यहाँ पे आपको जैसे ये मान लीजिए कि ये धौलावीरा है। ये जो धौलावीरा नामक नगर है ये तीन घंट तीन खंडों में विभाजित है, तीन खंडों में विभाजित है। अब इसमें जो पहला भाग आपको दिख रहा है ये ऊपरी नगर के नाम से जाना गया, तो दूसरा भाग आपको दिख रहा है ये मध्य नगर के नाम से जाना गया, और ये जो तीसरा भाग दिख रहा है ये है निचले नगर के नाम से जाना गया। धौलावीरा को छोड़ के जितने भी सैंधवकालीन नगर हैं वो दो खंडों में विभाजित हैं। कितने खंडों में विभाजित हैं? दो खंडों में विभाजित हैं। जैसे मान लीजिए कि यह है हड़प्पा नामक नगर है और यह नगर इस तरीके से चौकोर आकृति में बना हुआ है। अब ये दो खंडों में विभाजित है। अब एक खंड इसका इधर हो गया और एक खंड इसका इधर हो गया। अब इस खंड को हम लोग पश्चिमी खंड के नाम से जानेंगे और इस खंड को पूर्वी खंड के नाम से जानेंगे। तो ये तो बड़ी स्वाभाविक सी बात मैं आपको बता रहा हूं। लेकिन अब इसमें जानने वाली बात और समझने वाली जो बात है वो आगे की है। बात यह है कि इसको पश्चिमी खंड को हम लोग और पूर्वी खंड को हम लोग स्वाभाविक रूप से जान रहे हैं, लेकिन वास्तव में इसका इतिहास क्या है। जो ये पूर्वी खंड है, ये पश्चिमी खंड आपको दिख रहा है, ये पश्चिमी खंड इसको थोड़ा सा इस तरीके से आपको कर लेना है, थोड़ा सा ऊपर कर लेना है, और ये थोड़ा सा नीचे आपको दिखाई पड़ रहा होगा।
अब इसी परिप्रेक्ष्य में कहा जाता है कि ये क्या है, ये पश्चिमी टीला है। ये क्या है, ये पश्चिमी टीले हैं और ये क्या है, ये पूर्वी टीला हो गया। यानी सैंधव सभ्यता के धौलावीरा को छोड़ के जितने भी नगर हैं वो दो खंडों में विभाजित हैं और इसके पश्चिमी खंड को पश्चिमी टीले के नाम से जाना गया और पूर्वी खंड को पूर्वी टीले के नाम से जाना गया। इसकी अन्य विशेषताओं को हम लोग आगे देखते हैं। यहाँ पे स्पष्ट रूप से आप लोगों के सामने अध्ययन होगा। पहले इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से। अब यही है सैंधव नगरों का स्थापत्य, यही है सैंधव नगरों का इतिहास और यही है आप लोगों के सामने सैंधव नगरों की विशेषता। तो जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया कि सैंधव सभ्यता में धौलावीरा को छोड़ के कोई भी नगरों का, कोई किसी भी नगर का आप इतिहास ले लेंगे तो उसमें यह पाएंगे कि सैंधव नगर दो टुकड़ों में बटा हुआ है और एक टुकड़े को पश्चिमी टीला के नाम से जाना गया और दूसरे को किसके नाम से जाना गया, पूर्वी टीला के नाम से जाना गया। तो आप लोग देखेंगे तो यह पाएंगे कि जैसे मान लीजिए यह हड़प्पा नामक नगर है और हड़प्पा नामक नगर का ये पश्चिमी टीला हो गया और ये पूर्वी टीला हो गया, ये पश्चिमी खंड हो गया और वो पूर्वी खंड हो गया। तो ये खंड आप जो देख रहे हैं यहाँ पे पश्चिमी खंड, इसको पश्चिमी टीले के नाम से जाना गया और इसको पूर्वी टीले के नाम से जाना गया। इसमें मैं एक बात और आपको बता देता हूं कि ये जो पश्चिमी टीला आपको यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है, ये कई प्रकार की रक्षा प्राचीरों से घिरा हुआ है। रक्षा प्राचीरों का अब मतलब क्या है? तो रक्षा प्राचीरों का मतलब ये होता है कि जो पश्चिमी टीला है इसकी एक सुरक्षा प्राचीर है। सुरक्षा प्राचीर के रूप में आप लोग देखेंगे तो यह पाएंगे कि जैसे मान लो इस नगर की तरफ एक चार दीवारी कर दी गई, इस नगर को एक तरीके से गहरी खाई से घेर दिया गया कि कोई अटैक करे या कोई आक्रमण करे तो आसानी से इस नगर के केंद्रीय भाग या केंद्रीय टीले तक ना पहुंच पाए। अब एक अंतर मैं यहां पे आपको बता रहा हूं कि ये है जो सुरक्षा प्राचीर की स्थिति आपको दिखाई पड़ रही होगी, ये पश्चिमी टीले के परिप्रेक्ष्य में ही दिखाई पड़ रही होगी, पूर्वी टीले के परिप्रेक्ष्य में यह नहीं मिलती। एक बात और कि देखने में तो पश्चिमी टीले का क्षेत्रफल आपको ज्यादा लग रहा होगा, लेकिन इसका क्षेत्रफल ज्यादा है नहीं।
इसका क्षेत्रफल कम है और इसका क्षेत्रफल ज्यादा है, ये दूसरी विशेषता है। अब अगर क्षेत्रफल कम होगा किसी भी भाग का, जैसे मान लीजिए कि एक जिला है, फैजाबाद जिला है, एक सुल्तानपुर नामक जिला है, और उसमें सिटी में जाएंगे तो जो सिटी का क्षेत्रफल होता है वो काफी कम होता है, उसके परिप्रेक्ष्य में पूरे जिले का जो क्षेत्रफल होता है वो काफी बड़ा होता है। तो सिटी में जो जनसंख्या निवास करती है वह पूरे जिले की अपेक्षा क्या निवास करेगी, कम निवास करेगी। और दूसरी बात, इस सिटी में जो जनसंख्या निवास कर रही है वो ग्रामीण परिप्रेक्ष्य में आप लोग देखेंगे तो यह पाएंगे कि वह जो सिटी वाली जनसंख्या होगी वो कौन सी जनसंख्या होगी, वह शिक्षित जनसंख्या होगी, वह कुलीन जनसंख्या होगी, वह एक उत्कृष्ट वर्ग होगा। वही इस परिप्रेक्ष्य में भी देखने को मिलता है। एक एक बात को फिर से समझाता हूं कि ये जो पश्चिमी क्षेत्र है या जो पश्चिमी टीला है जिसको सुरक्षा प्राचीरों से घेरा गया और पूर्वी को सुरक्षा प्राचीरों से नहीं घेरा गया। अब ये जो पश्चिमी टीला है इसका क्षेत्रफल कम है, किसकी अपेक्षा, पूर्वी टीले के अपेक्षा। तो क्षेत्रफल कम है तो इसका मतलब ये हुआ कि पश्चिमी टीले की एक तो ये तो दूसरी बात हुई, ऊंचाई अधिक है, लेकिन जब क्षेत्रफल कम है तो जनसंख्या या आबादी भी यहाँ पे क्या होगी, कम ही होगी, और इसका क्षेत्रफल ज्यादा है, पूर्वी टीले का क्षेत्रफल ज्यादा है तो इसकी क्या होगी, इसकी जनसंख्या भी क्या होगी, अधिक होगी। यानी पश्चिमी टीले की अपेक्षा पूर्वी टीले में जनसंख्या ज्यादा निवास करती थी। अब एक बात ये समझो कि ये अत्यधिक ऊंचाई पर स्थित था, इससे क्या स्पष्ट हो रहा है, इस पे यह स्पष्ट हो रहा है कि अधिक ऊंचाई पर स्थित हो रहा है। इसे एक लेवल का यहाँ पे लेवल की स्थिति को समझो। लेवल का मतलब यहाँ पे यह है कि अगर ये ऊंचाई पर बसा हुआ क्षेत्र होगा तो ऊंचाई पर कैसे लोग रहेंगे, ऊंचाई पे श्रेष्ठ लोग रहेंगे, ऊंचाई पे कुलीन लोग रहेंगे, ऊंचाई पर धनी लोग रहेंगे, व्यापारी लोग रहेंगे, धनाढ्य लोग रहेंगे। और जो निचला नगर होगा इसका मतलब क्या है कि घास फूस बांस बल्ली से लोग घर बना लिए, तो वो कैसा नगर होगा, वो निचला नगर होगा। लेकिन सैंधव सभ्यता के परिप्रेक्ष्य में ऐसा नहीं कहा जा सकता, क्योंकि सैंधव सभ्यता के जो मकान बने हैं वह पक्की ईंटों के बने हुए हैं। क्यों बने हुए हैं? क्योंकि ये अत्यंत विकसित सभ्यता थी। और भारत में जो पहली बार नगरीकरण की स्थिति देखने को मिलती है वह सैंधव सभ्यता के परिप्रेक्ष्य में ही देखने को मिलती है। तो नगर अगर कम ऊंचाई पर है तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि अपेक्षाकृत वहां पे जो जन समुदाय निवास कर रहा है वो कमजोर तबके का आदमी।
ये पूर्णतया दुर्गीकृत थे, यही बात हमने आपको पहले भी बताई। ये कई प्रकार से सुरक्षा प्राचीरों से घिरे होते थे, जबकि ये दुर्गीकृत नहीं था। ये जो पूर्वी टीला था यह दुर्गीकृत नहीं था। यहाँ पर विशाल स्नानागार, अब जैसे मान लीजिए ये क्षेत्र है, यहाँ पे कुलीन वर्ग के लोग रह रहे हैं या श्रेष्ठ वर्ग के लोग रह रहे हैं, तो बड़ी बड़ी इमारतें होंगी यहाँ पे, जो उपयोगी इमारतें होंगी, जो इंपॉर्टेंट इमारतें होंगी, वो इसी क्षेत्र में होंगी, इस क्षेत्र में तो होंगी नहीं। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे विशाल स्नानागार है। क्या है विशाल स्नानागार शब्द का मैं प्रयोग कर रहा हूं, स्नानागार का नहीं, यानी बात का मैं प्रयोग नहीं कर रहा हूं, ग्रेट बाथ शब्द का प्रयोग कर रहा हूं। विशाल स्नानागार या बृहद स्नानागार, इसको समझते रहिएगा इसके अंतर को। बृहद स्नानागार, और दूसरा शब्द यहाँ पे लिख रहा है बृहद अन्नागार या विशाल अन्नागार, यानी ग्रेटर ग्रेनरीज। अन्नागार की बात नहीं कर रहा हूं, विशाल अन्नागार, बृहद अन्नागार की बात कर रहा हूं। इन शब्दों में अंतर को आप लोग समझते रहिएगा। अन्नागार और बृहद यानी बहुत बड़ा अन्नागार का साक्ष्य कहां मिला? इस क्षेत्र से मिला, एक क्षेत्र से नहीं मिला। इस क्षेत्र से तो स्नानागार का साक्ष्य मिला, इस क्षेत्र से तो अन्नागार का साक्ष्य मिला, बृहद का साक्ष्य नहीं मिला। बृहद का इस पश्चिमी टीले से साक्ष्य मिला। इसके अलावा आप लोग देखेंगे तो यहीं से आपको असेंबली हाउस का भी साक्ष्य मिलेगा। किसका साक्ष्य मिलेगा? सभा भवन का भी साक्ष्य मिलेगा। यहीं से आपको प्रशासनिक भवन यानी एडमिनिस्ट्रेटिव हाउस का भी साक्ष्य मिलेगा। किसका साक्ष्य मिलेगा? सभा भवन का साक्ष्य मिलेगा। यहीं से आपको प्रशासनिक भवन का भी साक्ष्य मिलेगा। और यहीं पे आप लोग देखेंगे तो जो समाज का सबसे बड़ा इस समय वर्ग है, जिसको हम लोग ब्राह्मण वर्ग के नाम से जानते हैं। हालांकि वर्ग के रूप में यहाँ पे भारतीय समाज का स्पष्ट विभाजन नहीं मिलता, लेकिन फिर भी जो सैंधवकालीन समाज था वह चार वर्गों में बटा था। तो जो पहला वर्ग था उसको हम लोग कहेंगे ब्राह्मण ही, लेकिन ब्राह्मण के रूप में उसे बौद्धिक वर्ग कहेंगे। दूसरा योद्धा वर्ग, तीसरा वैश्य वर्ग, चौथा श्रमिक वर्ग। और यह विभाजन किसके आधार पर है? कर्म के आधार पर यह विभाजन है। यहीं पे आपको अग्निवेदिका का भी साक्ष्य मिलेगा, यहीं पे आपको अग्निकुंड का साक्ष्य मिलेगा। जैसे आप लोग देखते होंगे कि अयोध्या के क्षेत्र में या मथुरा के क्षेत्र में या काशी के क्षेत्र में बड़ी बड़ी यज्ञों यज्ञों का आयोजन किया जाता है और उसमें जो यज्ञ कुंड बनाया जाता है, कुंड को चारों तरफ से सजाया जाता है, उसी को क्या बोलते हैं? यज्ञ वेदिका बोलते हैं।
यहाँ पे अब क्या होगा, यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो यह पाएंगे कि यहाँ पे तो महत्वपूर्ण आपको इमारतें मिल रही हैं, महत्वपूर्ण आपको स्मारक मिल रहे हैं, लेकिन यह निचला नगर है और यहाँ पे कैसे लोग रह रहे हैं, यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो श्रमिक या मजदूर वर्ग रह रहे हैं। तो जो कम महत्वपूर्ण इमारतें होंगी वो यहाँ पे होंगी, जैसे अन्नागार हो गया, जैसे स्नानागार हो गया, छोटे छोटे अन्नागार मिलेंगे, छोटे छोटे स्नानागार मिलेंगे। इसके अलावा और क्या मिलेगा, श्रमिक बस्ती, लेबर क्वार्टर्स का यहाँ से साक्ष्य मिलेगा। किसका साक्ष्य मिलेगा, अन्नागार का साक्ष्य मिलेगा, श्रमिक बस्ती का साक्ष्य मिलेगा, तांबे की भट्टी का साक्ष्य मिलेगा, क्योंकि ये लोग श्रमिक हैं तो यहाँ पे भट्टी का साक्ष्य मिलेगा, तांबे गलाने की भट्टी का साक्ष्य मिलेगा। किस क्षेत्र से, इस पूर्वी टीले से या पूर्वी भाग से। तो यहाँ पे हम लोगों ने सैंधव काल के नगरों की संरचना को देखा और नगरों की संरचना की जो विशेषताएं हैं उसको हम लोगों ने स्पष्ट रूप से समझा और यह समझा कि जितने भी सैंधव नगर हैं धौलावीरा को छोड़ के वो दो भागों में विभाजित हैं, एक पश्चिमी भाग, एक पूर्वी भाग। पश्चिमी भाग को पश्चिमी टीला, पूर्वी भाग को पूर्वी टीले के नाम से जाना गया। और इसकी विशेषताओं को भी हमने देखा, इसकी विशेषताओं को भी हमने देखा। चाहे प्रारंभिक परीक्षा की बात हो, चाहे मुख्य परीक्षा की बात हो, पढ़ना यही है, इसके अलावा कुछ और भी नहीं पढ़ना है। तो इसको आप लोग कंठस्थ कर लीजिए और आगे बढ़ते हैं हम लोग इसी क्रम में। अब हम लोगों ने सैंधवकालीन नगरों के इतिहास का अध्ययन कर लिया। नगरों के इतिहास के बाद में हम लोग आगे बढ़ते हैं और सैंधवकालीन भवनों के इतिहास को देखते हैं। तो सैंधवकालीन भवनों के परिप्रेक्ष्य में देखेंगे तो जैसे मान लीजिए ये सैंधवकालीन भवन यानी घर का ये क्या है, ये आंगन है। ये क्या है भैया, ये आंगन है। अब यह जो घर है, घर का आंगन है ये, और ये बगल बगल में जितने भी आपको यहाँ पे ये चीजें दिख रही हैं, ये किसके रूप में दिख रही हैं, कमरे के रूप में दिख रही हैं। किसके रूप में दिख रही हैं, कमरे के रूप में ये चीजें आपको यहाँ पे दिख रही हैं। और ये जो कमरा है इनका दरवाजा किधर ओपन हो रहा है, तो आप लोग कहिए कि इनका जो गेट ओपन हो रहा है वो कहाँ हो रहा है, वो यहीं पर ओपन हो रहा है। कहाँ पे ओपन हो रहा है, इसी आंगन में ही ओपन हो रहा है। किसमें ओपन हो रहा है, आंगन में ओपन हो रहा है इन कमरों का दरवाजा। इस तरीके से आप लोग देखेंगे कि ये आंगन की तरफ ही क्या हो रहा है, ओपन होता हुआ आपको दिखाई पड़ रहा है। जितने भी कमरे आपको मिलेंगे वो इनके दरवाजे इसी आंगन में ही खुलते हुए आपको दिखाई पड़ रहे होंगे। ये है आंगन।
इसके अलावा इनके घरों की एक खास बात यह है कि इनके घरों का जो मुख्य दरवाज़ा है, आप लोग देखेंगे तो हो सकता है इधर को भी दरवाज़ा खुल सकता है, मुख्य दरवाज़ा जो आज के समाज में होता है, इधर भी खुल सकता है मुख्य दरवाज़ा, इधर भी खुल सकता है, क्योंकि ये पश्चिम की दिशा हो गई, ये पूर्व की दिशा हो गई और ये सामने की दिशा हो गई। लेकिन सैंधव काल में जो घरों का मुख्य गेट होता था, मुख्य दरवाज़ा होता था, वह पीछे की तरफ़ खुलता था, यहाँ खुलता था मुख्य दरवाज़ा, ये होता था मुख्य दरवाज़ा, यानी मुख्य दरवाज़ा सैंधव काल में गलियों की तरफ़ खुलता था। और एक बात और, यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो ये पाएँगे कि यहाँ पे जो फर्श बनी हुई है, यहाँ पे कमरे की जो फर्श बनी हुई है, ये एक तरीके से पत्थर की बनी हुई हैं और इनको बिटुमिनस जैसी महत्वपूर्ण धातुओं से जोड़ा गया है। किससे जोड़ा गया है? बिटुमिनस जैसी महत्वपूर्ण धातुओं से जोड़ा गया है। इसके अलावा इसमें एक खास बात आप लोग और देखेंगे कि यहाँ के जो घर हैं, यहाँ के जो मकान हैं, यहाँ के जो भवन हैं, उसमें जो ईंटों का प्रयोग किया गया है वो पक्की ईंटों का प्रयोग किया गया है। केवल कालीबंगा को छोड़ के, कालीबंगा में कच्ची ईंटों का प्रयोग किया गया है, जबकि सैंधव काल के जितने भी नगर हैं उसमें पक्की ईंटों का प्रयोग किया गया है। और इन ईंटों का अनुपात क्या है? इन ईंटों का अनुपात चार अनुपाते दो अनुपाते एक है। इसको UPSC में कई बार पूछा है, ईंटों का अनुपात क्या है? चार अनुपाते तीन अनुपाते ऐसे कर दिया तो चार अनुपाते तीन अनुपाते दो कर दिया तो तो फिर गड़बड़ हो गया। चार अनुपाते दो अनुपाते एक है, यहाँ की ईंटों का अनुपात है। इसके अलावा यहाँ यानी इस घर की पानी की निकासी के लिए पक्की नालियाँ होती थी, पक्की नालियों से पानी निकलता था सैंधव काल के नगरों का। फर्श की दीवारों पर जिप्सम का लेप है, जिप्सम से इसको जोड़ा गया है। इसके अलावा ये जो सैंधव सैंधव काल के जो भवन हैं या सैंधव काल के भवनों की बात छोड़िए, जो सैंधव काल के नगर हैं, ये आप लोग देखेंगे तो ये एक तरीके से जाल की तरीके से, इस तरीके से जाल आप लोगों ने देखा होगा ना, मछली पकड़ने वाला जाल, ये इस तरीके से एक दूसरे से जुड़े हुए हैं जाल की तरीके से। सैंधव काल के नगर कैसे जुड़े हुए हैं? जाल की तरीके से जुड़े हुए हैं सैंधव कालीन नगर। इसका मतलब यहाँ पे जो स्थापत्य की स्टाइल आपको दिख रही होगी वो कितनी विकसित दिख रही होगी, जबकि सैंधव सभ्यता की जो समकालीन सभ्यता थी जिसका नाम था मेसोपोटामिया, और मेसोपोटामिया विश्व की सबसे प्राचीन सभ्यता थी जिसका विकास इराक में हुआ था और इराक में टिग्रिस रिवर या नदी के किनारे हुआ था।
तो मेसोपोटामिया के जो नगर मिले हुए हैं, वह नगर इस तरीके से सैंधव नगरों की तरीके से एक दूसरे से जाल की तरीके से नहीं बने हुए हैं, वो बेतर तरीब हैं। बेतर तरीब का मतलब क्या हुआ? बेतर तरीब का मतलब ये हुआ कि अलग अलग बसे हुए हैं। एक नगर यहाँ पे है, एक नगर यहाँ पे है, तो एक नगर कहीं और बसा हुआ है। तो जो सैंधव काल के नगर हैं व सैंधव काल के भवन हैं, वो एक दूसरे से जाल की तरीके से इस तरीके से जुड़े हुए हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ पे एक बात और ध्यान रखिएगा, सभी भवनों में, सभी नगरों में शौचालय और कुएं की भी स्थिति है। ऐसा नहीं कि शौचालय नहीं है, सार्वजनिक शौचालय भी हैं, पर्सनली भी शौचालय हैं, सबके घरों में भी शौचालय हैं और कुएं का साक्ष्य भी मिला है। ऐसा नहीं कि साक्ष्य नहीं मिला, साक्ष्य भी मिला है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब सैंधव काल के सबसे महत्वपूर्ण स्थापत्य का हम लोग अध्ययन करेंगे और इस स्थापत्य का नाम क्या है? तो इस स्थापत्य का नाम है बृहद स्नानागार। बृहद स्नानागार इसका नाम है। इसको पढ़ने के लिए आप लोग पूरी तरीके से सतर्क हो जाइए, तभी यह समझ में आएगा। अब अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि सैंधव सभ्यता में जो आप सर बृहद स्नानागार के साक्ष्य की बात बता रहे हैं या बृहद स्नानागार को समझाने के लिए आप आ गए हैं, तो इसका साक्ष्य कहाँ से मिला हुआ है ग्रेट बाथ का? तो आप लोग कहेंगे कि ग्रेट बाथ का यानी बृहद स्नानागार का जो सैंधव काल में साक्ष्य मिलता है वो केवल और केवल कहाँ से साक्ष्य मिलता है? केवल और केवल मोहनजोदड़ो से मिलता है। कहाँ से मिलता है? मोहनजोदड़ो से मिलता है। एक फिल्म आई है इस मोहनजोदड़ो के नाम से, इसको देख लेंगे तो अच्छा अच्छे तरीके से आप लोग समझ जाएंगे। तो ये मोहनजोदड़ो से हमें किसका साक्ष्य मिला है? ग्रेट बाथ का साक्ष्य मिला हुआ है या बृहद स्नानागार का साक्ष्य मिला हुआ है। अब इसे समझिए, क्योंकि यहां से प्रारंभिक परीक्षा में कई बार क्वेश्चन पूछा गया है और बहुत कठिन लगता है उस समय, लेकिन आपको बड़ी आसानी से मैं यहां पे समझा दूंगा और एक भी क्वेश्चन कभी भी जिंदगी में यहां से न छूटेगा और न ऐसा होगा कि आप कर ना सकें। लेकिन सतर्क होना है और हमारी क्लास को आप लोग शेयर भी करते रहिए, लाइक भी करते रहिए, अपने ग्रुप में शेयर कीजिएगा आप लोग प्लीज।
अब आइए हम लोग पढ़ते हैं सैंधव सभ्यता के जो प्रसिद्ध नगर हैं उसमें मोहनजोदड़ो है और यहाँ से हमें बृहद स्नानागार यानी ग्रेट बाथ का साक्ष्य मिला है। अब इसकी संरचना क्या है इसको हम लोग पढ़ते हैं। तो जैसे मान लीजिए कि ये आपको क्या मिला है, ये यहाँ पे आपको ये ग्रेट बाथ की संरचना दिखाई पड़ रही है। इसकी संरचना दिखाई पड़ रही है, इसको आप लोग मानिए कि ये ग्रेट बाथ है और इसकी जो आकृति है, आपसे पूछा जाए कि कैसी आकृति है इस ग्रेट बाथ की, तो आप लोग कहिए कि चौकोर है, गोलाकार इसकी आकृति नहीं है, चौकोर इसकी आकृति है। अब इस ग्रेट बाथ की यहाँ पे हम लोग गहराई देख रहे हैं, तो इस ग्रेट बाथ की गहराई कितनी है, एनसीईआरटी में भी यही गहराई लिखी हुई है। इसकी गहराई कितनी है, 2.43 मीटर इसकी गहराई, यानी लगभग लगभग 3 मीटर इस स्नानागार की गहराई है। अब इसकी चौड़ाई कितनी है इस स्नानागार की, तो 7.01 मीटर इसकी क्या है, इसकी चौड़ाई है। देखो किताबों में कहीं कहीं पे टेक्स्ट बुक में इसकी जो लंबाई चौड़ाई और गहराई की माप मिलेगी वो थोड़ा सा अलग अलग मिलेगी, लेकिन यहाँ पे हमें एनसीईआरटी के अनुसार चल रहा है क्योंकि वो भारत सरकार की किताब है और UPSC उसी को मानता है और वही सही भी है। ऐसा नहीं कि वो सही नहीं है, वो सही भी है। तो इसकी चौड़ाई कितनी है, 7.01 मीटर इसकी क्या है, इसकी चौड़ाई है। और इसकी लंबाई कितनी है, तो इसकी लंबाई है ग्यारह दशमलव अट्ठासी मीटर। इसकी क्या है, इस स्नानागार की लंबाई है, यहीं पे लिखी होगी ये लंबाई। अब एक बार क्वेश्चन पूछा, देखो क्वेश्चन कैसे पूछ रहा है UPSC आपसे। पूछा कि ये जो स्नानागार है इसकी लंबाई का और इसकी चौड़ाई का और इसकी ऊंचाई का अनुपात क्या है, इसकी ऊंचाई का अनुपात क्या है। और ऑप्शनल में देखो आपको क्या दिया, लंबाई 11 दे दिया और 11 अनुपाते आपको चौड़ाई कितना दे दिया, 7 दे दिया, और अनुपाते यहाँ पे, यहाँ पे अनुपाते कर लीजिएगा, अनुपाते 3, इस तरीके से आपको दे दिया। इसके अलावा भी कई विकल्प इसमें दिए, लेकिन ये क्या होगा, ये सार्वभौमिक विकल्प होगा और सत्य होगा। यहाँ पे हो सकता है 12 भी दे दे तब भी ये सही होगा, लेकिन अगर काफी दूर दूर आपको विकल्प मिल रहा है, जैसे यहाँ पे 15 दे दिया, यहाँ पे 17 दे दिया, यहाँ पे आपको 13 दे दिया, तो वो तो बिल्कुल गलत दिखाई पड़ रहा है। और यही अनुपात यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे 12 दिया हुआ है, यहाँ पे 7 दिया हुआ है, यहाँ पे 3 दिया हुआ है, क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो 12 अनुपाते 7 अनुपाते 3 मान के चलिए, लेकिन रियल अनुपात भी आप लोग मान के चलिए, गहराई 2.43, ये तो आपको याद ही हो जाएगा।
इसके अलावा चौड़ाई 7.01, इसके अलावा लंबाई ग्यारह दशमलव अठासी मीटर। अब अन्य बात इसकी देखते हैं। यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे एक बार देखो क्वेश्चन कैसे पूछा। क्वेश्चन ये पूछा कि ये जो स्नानागार है, यहाँ पे प्रवेश के लिए, यहाँ पे एंट्री के लिए जो प्रवेश द्वार है वो किस क्षेत्र में स्थित है, और विकल्प में क्या दिया, उत्तरी पार्श्व, दक्षिणी पार्श्व, पूर्वी पार्श्व और पश्चिमी पार्श्व, ऐसे उत्तर दिया हुआ है। बहुत कठिन हो जाता है ये प्रश्न। तो आप देखेंगे कि इस स्नानागार के स्नानागार में एंट्री के लिए जो प्रवेश द्वार यहाँ पे बना हुआ आपको दिखाई पड़ रहा है वो किस दिशा में दिखाई पड़ रहा है, वो आपको दक्षिण दिशा में दिखाई पड़ रहा है स्पष्ट रूप से। और ऊपर भी आप देखिए तो ऊपर भी यहाँ पे प्रवेश द्वार दिखाई पड़ रहा है, यानी इस स्नानागार में एंट्री करने के लिए या प्रवेश करने के लिए जो द्वार थे, जो गेट थे, वह उत्तर दिशा में भी थे और दक्षिण दिशा में भी थे। यानी उत्तर दिशा से और दक्षिण दिशा से ही इसमें एंट्री की जा सकती थी, और किसी दिशा से एंट्री नहीं होती थी, इधर से नहीं होती थी, इधर से नहीं होती थी। तो जो पार्श्व थे, जो दरवाजे थे, जो गेट थे, वह किस दिशा में थे? वह दक्षिण और उत्तर दिशा में थे। अब एक बार एक क्वेश्चन पूछा इसी स्नानागार से संबंधित कि ये जो स्नानागार है, इस स्नानागार में एक तरीके से जो पानी गंदा हो जाता था, उस पानी, गंदे पानी को निकालने के लिए नाली बनाई गई थी, वह किस दिशा में थी? उत्तर पश्चिम, पूर्व पश्चिम, दक्षिण पश्चिम, ऐसे ऐसे उसमें उत्तर आपको दिया था। तो यहाँ पे देखिए स्पष्ट रूप से ये जल निकासी की व्यवस्था आपको दिख रही है और आप ही बताइए कि यह किस दिशा में है। तो यहाँ पे जल निकासी की ये जो व्यवस्था दिखाई पड़ रही है, यह किस दिशा में दिखाई पड़ रही है? ये यहाँ पे पश्चिम दिशा में भी दिखाई पड़ रही है और यहाँ पे आपको दक्षिण दिशा में दिखाई पड़ रही है। यानी दक्षिण पश्चिम के कोने से जो गंदा पानी था उसको निकलने के लिए एक नाली बनी हुई थी। तो इसको भी आप लोग जान गए। अब एक क्वेश्चन को आप लोग बताइए, मैं कमेंट बॉक्स में आपको देखूँगा कि कौन क्या बता रहा है। जैसे ये स्नानागार हुआ, इसके बारे में हम लोगों ने इतना व्यापक अध्ययन किया। अब स्नानागार है तो इस स्नानागार का नेचर क्या है, इसका स्वरूप क्या है, इसमें पानी कहाँ से आता था, लोग इसको किस परिप्रेक्ष्य में यूज करते थे। क्या आज के परिप्रेक्ष्य में आप लोग देखें तो जो स्विमिंग पूल है, क्या उसी परिप्रेक्ष्य में लोग इसको यूज करते थे? क्या ये सैंधव वासियों के मनोरंजन का साधन था? और मीन्स अगर मनोरंजन का साधन था तो इसमें पानी कहाँ से आता था? क्या कोई नल वगैरह, कोई ट्यूबवेल वगैरह का साक्ष्य मिला है?
तो आप कहेंगे नहीं, नर, नल का साक्ष्य नहीं मिला, ट्यूबवेल का साक्ष्य नहीं मिला, तो भाई पानी कहाँ से आता था? तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे ये पश्चिम दिशा में, तो ये किसका यहाँ पे मानचित्र बना हुआ दिखाई पड़ रहा है, ये कुएँ का मानचित्र बना हुआ दिखाई पड़ रहा है। तो आपसे अगर क्वेश्चन पूछे ये जो बृहद स्नानागार था इसके किस दिशा में कुएँ का साक्ष्य मिला है, तो आप लोग कहेंगे इसके पश्चिम दिशा में कुएँ का साक्ष्य मिला है और इसी कुएँ से पानी निकालकर इस स्नानागार के हौज में डाल दिया जाता था। बात आती है कि आखिर इसका यूज किस परिप्रेक्ष्य में किया जाता रहा होगा सैंधव काल में, तो आप लोग कह सकते हैं कि इसका यूज इस काल का मानो धार्मिक परिप्रेक्ष्य में करता रहा होगा, करता रहा होगा। हम स्पष्ट रूप से नहीं कर कह सकते हैं कि हाँ इसी परिप्रेक्ष्य में इस काल का मानो इसको यूज करता रहा होगा। जैसे आज भी हमारे समाज में, आज भी हमारी सभ्यता में होता क्या है कि जब किसी की डेथ होती है हमारे मुख्यतः हिंदू समाज में, तो जब लाश की, लाश को दफन करके लोग वापस लौटते हैं तो वो घर में स्नान करके ही लौटते हैं। तो स्नान करने के लिए आज के लोग तो यह मानते हैं कि स्वच्छ जल होना चाहिए और स्वच्छ के अलावा पवित्र हो जाए तो और अच्छी बात हो जाए। तो मुख्यतया नदियों के किनारे ही आप लोग देखते होंगे कि लाशों की दफन क्रिया होती है। तो उस समय के मानव भी शायद इसका यूज इसी परिप्रेक्ष्य में करते रहे होंगे, लोग आते रहे होंगे वापस, यहाँ स्नान करते रहे होंगे और करने के बाद में घर गए होंगे। क्योंकि जो धार्मिक क्रियाकलाप है सैंधव काल का, वो कैसा है, वो आप लोग कहेंगे कि वो हीनोथिज्म का नहीं है, यानी एक देववाद का नहीं है, बहुदेववाद का है। बहुत सारे देवी देवताओं की लोग यहाँ के लोग पूजा करते हैं, वनस्पति की भी पूजा करते हैं, पशुओं की भी पूजा करते हैं, मातृदेवी, पशुपति देवता, सर्प पूजा, समुद्र पूजा, पीपल की पूजा, केले के वृक्ष की पूजा, बबूल के वृक्ष की पूजा, नीम के वृक्ष की पूजा, ये सारे इस काल के मानव कर रहे हैं। तो यानी बहुत सारे देवी देवताओं की पूजा कर रहे हैं। जो बहुत सारे देवी देवताओं की पूजा कर रहे हैं तो सैंधव कालीन लोगों का धर्म एक तरीके से बहुदेव देववाद के परिप्रेक्ष्य में आपको दिखाई पड़ रहा होगा। तो ये आपका हुआ क्या, ये आपका हुआ यहाँ पे जो मोहनजोदड़ो से स्नानागार का साक्ष्य मिला हुआ है, बृहद स्नानागार यानी ग्रेट बाथ का साक्ष्य मिला हुआ है, उसका हम लोगों ने अध्ययन किया। अब एक इतिहासकार है, वो विदेशी इतिहासकार है, जिसका नाम है जॉन मार्शल।
जॉन मार्शल साहब ने इस स्नानागार को देखा और जब स्नानागार को देखा तो इसे क्या कहा? इसे एक आश्चर्यजनक निर्माण कहा। क्या कहा? इसे एक आश्चर्यजनक निर्माण कहा। किसने कहा? याद रखिएगा, जॉन मार्शल ने कहा, मार्टिमर व्हीलर ने नहीं कहा, जॉन चाइल्ड ने नहीं कहा, मैक्स मूलर ने नहीं कहा, बी ए स्मिथ ने नहीं कहा, जॉन मार्शल ने यह बात कही थी। किसके परिप्रेक्ष्य में कही थी? इसी स्नानागार के परिप्रेक्ष्य में कही थी। तो यह बात मुझे लगता है आप लोगों की समझ में स्पष्ट रूप से आ गई होगी। अब आप लोग स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं। आगे बढ़ते हैं हम, आगे बढ़ते हैं। अब एक तो हम लोगों ने सैंधव काल से जो एक बहुत महत्वपूर्ण इमारत मिली जिसका नाम था बृहद स्नानागार, जो मोहनजोदड़ो से मिली, उसका अध्ययन किया। अब सैंधव काल से जो मुख्य इमारतें और मिली हुई हैं उसका भी हम लोग अध्ययन करते हैं। इस परिप्रेक्ष्य में आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे जो पहला निर्माण कार्य है वो गोदीवाड़ा के रूप में है, वो बंदरगाह के रूप में है, वो डाक यार्ड के रूप में है। बंदरगाह का जो पहली बार हमारी सभ्यता और संस्कृति में मिलता है वो सैंधव काल में मिलता है। और सैंधव काल में लोथल नामक नगर से हमें किसका साक्ष्य मिलता है? बंदरगाह का साक्ष्य मिलता है। और ये जो लोथल नामक नगर है ये कहाँ स्थित है? तो आप लोग कह सकते हैं कि यह जो लोथल नामक नगर है यह गुजरात में स्थित है, यानी प्रधानमंत्री मोदी जी के क्षेत्र में स्थित है। यहां से हमें डॉकयार्ड का साक्ष्य मिला, बंदरगाह का साक्ष्य मिला, यानी ये कैसा नगर है लोथल? तो बंदरगाही नगर है। जैसा कि आप लोगों को विदित होगा कि लोथल की खोज किसने की थी? तो लोथल की खोज की थी एस आर राव महोदय ने, और लोथल भोगवा नदी के किनारे स्थित था। कब खोज की थी? उन्नीस सौ चौवन में खोज की थी। यहां से अगर अन्य संरचना के बारे में हम लोग देखेंगे तो जो साक्ष्य मिलता है लोथल से वो अग्नि वेदिका का भी मिलता है, अग्नि कुंड का भी साक्ष्य मिलता है। तो हम लोग लगे हाथ अग्नि वेदिका और अग्नि कुंड को भी देख लेते हैं। तो ये आपका क्या है? ये आपका अग्नि कुंड है। यहीं पे व्यक्ति विभिन्न प्रकार की यज्ञों के परिप्रेक्ष्य में क्या करता है? यज्ञ कुंड या अग्नि कुंड को बनाता है।
यहीं पे एक तरीके से अग्नि का क्या होता है, प्रज्वलन होता है। इसके चारों तरफ आप लोग देखेंगे तो इस तरीके से वेदिकाएं बनाई जाती हैं। इसको तमाम सारे रंगों से यहाँ पे गेहूं, अक्षत, चावल से इसको क्या किया जाता है, इसको सजाया जाता है। इस तरीके से क्या किया जाता है, इसको सजाया जाता है। तो ये है क्या, ये है कुंड, एक तरीके से ये है अग्नि कुंड। और ये क्या है, ये अग्नि वेदिकाएं हैं। तो ये क्या है, ये वेदिका है। और यहीं पे आप लोग देखते होंगे कि एक तरफ कौन बैठता है, एक तरफ पंडित बैठता है यानी साधु बैठता है जो इस यज्ञ का संचालन करता है। और यहाँ पे मुख्य व्यक्ति बैठता है। मुख्य व्यक्ति के आसपास में तमाम सारे लोग, चाहे पति हो, पत्नी हो, बच्चे हो, रिलेटिव्स हो, ये लोग बैठ के यहाँ पे क्या करते हैं, बहुत उपयोगी, बहुत बहुमूल्य सामान जैसे घी है, जैसे अक्षत है, यहीं पे क्या करते हैं, सब कुछ जला देते हैं। क्यों जला देते हैं इसको? हमारे हिंदू धर्म में ऐसा माना जाता है कि हम अपने देवताओं को प्रसन्न करने के लिए ऐसा करते हैं। इससे क्या होता है कि यहां से जो धुआं उठता है, चाहे वो हमारा धरती का देवता हो, चाहे वो हमारा आकाश का देवता हो, चाहे वो हमारा पताल का देवता हो, सबके पास पहुंचता है। और जब पहुंचता है धुआं तो जो हमारे गार्ड हैं, जो हमारे ईश्वर हैं, उनको पता चलता है कि धरती पर जो उनका भक्त स्थित है वो विह्वल स्थिति में है, वो आपको याद कर रहा है। तो इसी धुएं के माध्यम से हम क्या करते हैं, हम अपने प्रभु को, हम अपने ईश्वर को प्रसन्न करने का काम करते हैं। आप लोगों को जैसे मैंने वैदिक काल में पढ़ाया ही होगा कि एक वेदांग है और उस वेदांग का नाम क्या है, उस वेदांग का नाम है निरुक्त। निरुक्त नाम है। और कुल जो वेदांग हैं वो कितने हैं, टोटल छह वेदांग हैं, यानी सिक्स वेदांग हैं। वेदांग यानी वेदों के अंग, जो वेदों के अंतिम में लिखे गए उन्हीं को वेदांग कहा गया। और इस वेदांग की रचना एक ऋषि ने की थी जिसका नाम था यास्क ऋषि या यास्क मुनि। अब ये जो यास्क मुनि या ऋषि थे, इन्होंने वैदिक देवताओं की, सैंधव देवताओं की नहीं, वैदिक देवताओं की एक मंडली बनाई है। और उस मंडली में कुल कितने देवताओं को रखा है, कुल तैंतीस देवताओं को रखा है। और इन तैंतीस देवताओं को धरती, आकाश, उसके बाद में पताल के देवता के रूप में विभाजित किया है।
तो ये हो गया आपका अग्निकुंड और ये हो गया आपका अग्नि वेदिका। इसके बाद में स्टेडियम का साक्ष्य मिल रहा है और स्टेडियम नामक एक इमारत मिल रही है। और स्टेडियम को स्टेडियम के रूप में नहीं पूछता वो, स्टेडियम को जो शब्द के रूप में या क्वेश्चन के रूप में पूछा है वो क्रीड़ागार के रूप में पूछा है, खेल के मैदान के रूप में पूछा है। और खेल का मैदान कहाँ से मिलता है तो आप लोग कहेंगे धौलावीरा से मिलता है। धौला, ये जो धौलावीरा है ये दो शब्दों से मिलके बना हुआ है। धौला का मतलब धौला या व्हाइट होता है या सफेद होता है, और बीरा का मतलब क्या होता है, बीरा यानी कुआँ होता है। तो धौलावीरा का शाब्दिक अर्थ या वास्तविक अर्थ क्या हुआ, सफेद कुआँ हुआ। हालाँकि कोई सफेद कुआँ ऐसा कुछ संरचना नहीं मिलती, लेकिन इसका अर्थ क्या मिलता है, इसका अर्थ सफेद कुआँ निकल के आता है। स्टेडियम का साक्ष्य कहाँ से मिला? केवल और केवल आज तक धौलावीरा से मिला है। हो सकता है कल किसी भी इतिहासकार को या पुरातत्वविद को कई अन्य क्षेत्रों से भी सूचना पट्ट का इसका अभिले स्टेडियम का साक्ष्य मिल रहा है। इसके अलावा सूचना पट्ट का भी जो साक्ष्य मिला हुआ है वो धौलावीरा से मिला हुआ है। जैसे ये आपको यहाँ पे ये पेज दिखाई पड़ रहा है ना, यहाँ पे तमाम सारी बातें लिखी हुई हैं, ये भी क्या है, ये भी एक सूचना पट्ट ही है, ये भी एक अभिलेख के रूप में है, आप लोगों के पास ये संरक्षित रहेगा। तो सूचना पट्ट या एक अभिलेख मिला है, एक ऐसी तरीके से एक अभिलेख मिला हुआ है, उस पर कुछ बातें लिखी हुई है। इसी को इतिहासकारों ने क्या मान लिया, सूचना पट्ट मान लिया या अभिलेख मान लिया। अभिलेख कहाँ से मिला हुआ है? इसी धौलावीरा से मिला हुआ है। सूचना पट्ट कहाँ से मिला हुआ है? इसी धौलावीरा से मिला हुआ है। आगे प्रशासनिक भवन यानी एडमिनिस्ट्रेटिव हाउस, एडमिनिस्ट्रेटिव हाउस का जो साक्ष्य मिला है वह मुख्यतः कहाँ से मिला है? लोथल से मिला है, प्रशासनिक भवन का साक्ष्य। इसके अलावा अग्निकुंड का जो साक्ष्य मिला वो लोथल से भी मिला है, कालीबंगा से भी मिला है, दोनों नगरों से इस अग्निकुंड का साक्ष्य मिला हुआ है। अग्निवेदिका का साक्ष्य संयुक्त रूप से लोथल से भी मिला हुआ है और लोथल के अलावा कालीबंगा से भी मिला हुआ है। काली बंगा दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, काली और बंगा। काली का मतलब होता है काली यानी ब्लैक, और बंगा का मतलब होता है क्या? बंगा का मतलब होता है बेंजल्स, और बेंजल्स का मतलब होता है चूड़ियां। यानी काली बंगा का शाब्दिक अर्थ क्या हुआ? काले रंग की चूड़ियां। यही कालीबंगा जो नामक स्थान है यह राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में स्थित था और इसकी खोज अमलानंद घोष साहब ने की थी, ए एन घोष साहब ने की थी। इसके अलावा अन्नागार का जो साक्ष्य मिला हुआ है, हम लोग बृहद अन्नागार की बात नहीं कर रहे, हम लोग अन्नागार की बात कर रहे हैं। और यह जो अन्नागार का साक्ष्य मिला यह हड़प्पा से मिला हुआ है और हड़प्पा में एक ही लाइन में कुल कितने अन्नागार के साक्ष्य मिले हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। एक ही रो में, एक ही लाइन में कितने अन्नागारों का साक्ष्य मिला? तो कुल छह अन्नागारों का साक्ष्य मिला। कहाँ से मिला? हड़प्पा से मिला। जबकि आप लोग देखेंगे तो मोहनजोदड़ो से किसका साक्ष्य मिला? मोहनजोदड़ो से यहाँ अन्नागार नहीं, महान अन्नागार का साक्ष्य मिला। इसका साक्ष्य मिला? महान अन्नागार का साक्ष्य मिला। ये बहुत बड़ी इमारत होती थी सैंधव काल में। तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ों को हम लोगों ने पढ़ा और पूरी तरीके से मुझे स्पष्ट है कि आप लोगों को फील हो रही होगी ये क्लास और समझ में आ रही होगी। तो ये बहुत उपयोगी चीज़ें हैं नए बच्चों के लिए और पुराने बच्चों के लिए भी। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब आगे बढ़ेंगे तो हम लोग वैदिक युगीन स्थापत्य की चर्चा करेंगे। वैदिक युग के परिप्रेक्ष्य में अगर हम लोग देखेंगे तो वैदिक युग मुख्यतः दो भागों में बटा था, ऋग वैदिक युग और उत्तर वैदिक युग। ऋग वैदिक युग के इतिहास का प्रारंभ होता है 1500 बीसी से 1000 बीसी में खत्म होता है, 1500 बीसी में प्रारंभ होता है। और उत्तर वैदिक युग का जो इतिहास प्रारंभ होता है वो 1000 बीसी में प्रारंभ होता है और 600 बीसी में समाप्त हो जाता है। और इसके पहले हम लोगों ने सैंधव सभ्यता के नगरों का अध्ययन किया और उसकी स्थिति को जब देखा तो यह पाया कि जो सैंधव सभ्यता के नगर थे वो अत्यंत विकसित अवस्था में थे। और इसी परिप्रेक्ष्य में कहा जाता है कि भारत में पहली बार जो नगरीकरण की अवस्था प्रकट हुई थी वो सैंधव काल में प्रकट हुई थी। उसके विपरीत यानी सैंधव सभ्यता के नगरों के विपरीत या सैंधव सभ्यता के विपरीत जो वैदिक सभ्यता या संस्कृति थी वह नगरीकृत नहीं थी। वह कैसी सभ्यता या संस्कृति थी? वह एक ग्रामीण सभ्यता या संस्कृति थी। कैसी थी? ग्रामीण सभ्यता या संस्कृति थी। तो जो ग्रामीण सभ्यता या संस्कृति थी यानी सैंधव सभ्यता के जैसे लोग वैदिक सभ्यता के लोग नहीं थे, इसीलिए न उन्होंने बड़े-बड़े स्थापत्य संबंधी कार्य कराए और न ही कला से संबंधित कोई अन्य विशेष कार्य करवाया। केवल वैदिक युग में सबसे ज्यादा जिस इतिहास का हम लोग अध्ययन करते हैं वह साहित्य का अध्ययन करते हैं और साहित्य के रूप में चारों वेदों का अध्ययन करते हैं। और चारों वेदों में आप हम लोग कल्चर में ही साहित्य को पढ़ेंगे, ऐसी बात नहीं कि नहीं पढ़ेंगे, सारे साहित्य को इकट्ठे पढ़ेंगे, चाहे वो प्राचीन, चाहे वो मध्यकालीन और चाहे वो आधुनिक भारतीय साहित्य हो।
सभी खंडों की अलग अलग बिल्कुल स्पष्ट रूप से क्लास होगी कि एक एक चीज बिल्कुल आपको स्पष्ट रूप से समझ में आ जाए और आप लोग बड़े अच्छे तरीके से इंटरलिंक कर सको उस चीज को। क्योंकि हमने देखा है कि आजकल UPSC में इंटरलिंकिंग वाला क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछने लगा है, इसीलिए हमने किसी एक टॉपिक का अध्ययन नहीं प्रारंभ किया। जैसे सैंधव सभ्यता की सारी चीज़ों का अध्ययन कर ले, ऐसा नहीं, हमने अलग-अलग क्षेत्र का विस्तृत अध्ययन प्रारंभ किया। और आप सोच नहीं सकते कि यह आपके लिए यह जो क्लास है यह कितनी उपयोगी होने वाली है। तो जब आप सफल होंगे आपको क्वेश्चन मिलेगा, तब उस समय आप लोग हमें याद करेंगे। इसलिए पढ़ते रहिए कि उस समय आप लोग क्वेश्चन भी कर लें। तो वैदिक युग में स्थापत्य का हमें मुख्यतया पता नहीं चलता। क्यों नहीं पता चलता? क्योंकि यह एक ग्रामीण सभ्यता या संस्कृति थी। यहाँ के जो भवन बने होते थे वो घास फूस के बने होते थे, वो बांस बल्ली के बने होते थे, घास फूस के बने होते थे, बांस बल्ली के बने होते थे। यहाँ पे पत्थरों के भवनों का साक्ष्य नहीं मिलता। लेकिन मैं आपको बता रहा हूं, ये जल्दी से कहीं लिखा हुआ नहीं मिलता है इसको। यानी आप लोग देखेंगे तो जो जिस किताब का हम लोग अध्ययन कर रहे हैं, nitin singhania की किताब का हम लोग अध्ययन कर रहे हैं, वहां भी ये चीज लिखी हुई नहीं मिलती आपको सतभुजी इमारत के रूप में। वैदिक काल में हमें केवल स्थापत्य के क्षेत्र में एक इमारत का पता चलता है, एक भवन का पता चलता है, और यह जो इमारत है ये सात तल्ले की इमारत है, सात कोठे हैं इसमें, सेवन फ्लोर्स हैं इसमें, और इसीलिए इसका नाम क्या पड़ा? इसीलिए इसका नाम पड़ा सतभुजी इमारत। और इसमें कौन सा वैदिक युगीन आर्य या देवता रहता था? तो आप लोग कह दीजिए कि इसमें वैदिक युगीन आर्य जो देवता रहता था उसका नाम क्या था? तो उसका नाम था इंद्र। क्या नाम था? इंद्र। तो इंद्र देवता ही सतभुजी इमारत में रहता था। और UPSC ने इसको एक बार पूछा है कि इसमें कौन सा देवता निवास करता था, इंद्र, वरुण या मित्र या अग्नि? तो आप लोग कहेंगे इंद्र। और इंद्र के कई नाम हैं। इंद्र को पुरंदर कहा जाता है, इंद्र को सोमापा कहा जाता है। पुरंदर यानी किलों को नष्ट करने वाला कहा जाता है। सोमापा यानी इंद्र देवता को सोम का यानी सोम नामक मंदिरा या ड्रिंक का पान करना पसंद था, इसीलिए इसको किस नाम से जाना गया? सोमापा के नाम से जाना गया। और यह वैदिक युग का एक नंबर का देवता था, मतलब सबसे चर्चित देवता था, सबसे उच्च कोटि का देवता था। और ऋग्वेद में इसका दो सौ बावन बार उल्लेख मिलता है इसी इंद्र का। तो ये क्या है? सतभुजी इमारत, ये इंद्र का घर है। जल्दी से आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आगे बढ़ते हैं हम।
अब वैदिक स्थापत्य के बारे में हमें कोई बहुत उदाहरण नहीं मिलता। इसी प्रकार जो वैदिकोत्तर स्थापत्य है, यानी उत्तर वैदिक काल का जो स्थापत्य है, उसका भी कोई विशेष इतिहास हमें पता नहीं चलता। लेकिन वैदिकोत्तर इतिहास में आप लोग देखेंगे तो जो महात्मा बुद्ध और महावीर स्वामी का समय आता है, यानी गंगा घाटी में तीन चार सौ संप्रदायों का जो उदय हुआ, उसमें से दो संप्रदाय ज़्यादा प्रसिद्ध रहे, बौद्ध धर्म और जैन धर्म। तो बौद्ध धर्म और जैन धर्म से संबंधित ही अब तीन संरचना है, एक स्तूप की है और एक चैत्य की है, एक बिहार की है। तो बिहार के रूप में तो आप लोग देखोगे तो वैदिकोत्तर काल, यानी उत्तर वैदिक काल जो समाप्त होता है वो 600 बीसी में समाप्त होता है और 600 बीसी में भारत में दूसरी बार नगरीकरण आता है गंगा घाटी के मैदानों में। तो उत्तर वैदिक युग में भी हमें कोई विशेष स्थापत्य का पता नहीं चलता। इसके बाद में हम लोग महात्मा बुद्ध और बौद्ध वास्तुकला के परिप्रेक्ष्य में देखेंगे। तो बौद्ध वास्तुकला के परिप्रेक्ष्य में हम लोग देखेंगे तो बौद्ध वास्तुकला से संबंधित किससे संबंधित है? तो मुख्यतः तीन इमारतों से संबंधित है। एक स्तूप है और स्तूप का मतलब पूजा घर होता है और दूसरा क्या है? दूसरा चैत्य है और तीसरा क्या है? तीसरा बिहार होता है। यही यहाँ पे आपको स्पष्ट रूप से दिख भी रहा होगा। यानी बौद्ध वास्तुकला वास्तुकला के उन अवयवों उन अवयवों का एक तरीके से प्रतीक है या प्रतिनिधित्व करती है, जिसका नाम है स्तूप और जिसका नाम है चैत्य और जिसका नाम है बिहार और जिसका नाम है क्या? गुफाएँ, यानी गुफा स्थापत्य भी हम लोग पढ़ेंगे। जैसे मौर्य काल में अशोक ने कई गुफाओं का निर्माण करवाया, अशोक के पौत्र दशरथ ने कई गुफाओं का निर्माण करवाया। उसके बाद में अजंता एलोरा के स्थापत्य को भी हम लोग पढ़ेंगे, बाघ की गुफाओं का भी हम लोग अध्ययन करेंगे। इसके अलावा आप लोग देखेंगे कि स्थापत्य के अब ये जो तीन अवयव आपको दिखाई पड़ रहे हैं, इनका निर्माण ऐसा नहीं कि महात्मा बुद्ध के समय शुरू हो गया था। इनका निर्माण मुख्यतया मौर्य काल में शुरू हुआ और आगे गुप्त काल, गुप्तोत्तर काल, कुषाण काल, इन सब में जारी रहा। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग।
अब मौर्यकालीन स्थापत्य का अध्ययन करते हैं और मौर्यकालीन स्थापत्य के बारे में कुछ खास बातों को हम लोग जानते हैं। खास बातों में अगर मुख्य परीक्षा में या प्रारंभिक परीक्षा में आपसे क्वेश्चन पूछे कि मौर्यकालीन स्थापत्य की विशेषताओं को आप बताइए, तो मौर्यकालीन स्थापत्य की विशेषताओं का हम लोग अध्ययन करेंगे। मौर्यकालीन स्थापत्य की विशेषताओं में आप लोग देखेंगे तो मौर्य काल में लाल बलुआ पत्थर का प्रयोग किया जाता था भवनों के निर्माण में या स्मारकों के निर्माण में या स्तंभों के निर्माण में। और यह लाल बलुआ पत्थर कहाँ से मंगवाया जाता था? तो आप कहेंगे कि चुनार से मंगवाया जाता था। और ये चुनार कौन सा चुनार था? तो यह चुनार मिर्जापुर का चुनार था। कहाँ का चुनार था भैया? मिर्जापुर का चुनार था। और इसी मिर्जापुर में चुनार स्थित है, यहीं से पत्थर मंगवाया जाता था। इसके अलावा आप लोग देखेंगे तो और एक क्षेत्र से पत्थर मंगवाया जाता था और इस क्षेत्र का नाम यहाँ पे ऐड कर लीजिएगा, मथुरा है। इन्हीं दोनों क्षेत्रों से मौर्यकालीन शासकों ने पत्थर मंगवाए थे और अपने स्थापत्य संबंधी निर्माण करवाए थे। मौर्यकालीन स्थापत्य के परिप्रेक्ष्य में देखेंगे तो आप लोग यह भी पाएंगे कि इस समय लोहे का उत्पादन अत्यंत विकसित अवस्था में भारत में हो रहा था। तो जो मौर्यकालीन शासक आए तो उन्होंने अपने स्तंभों में लौह अयस्क का प्रयोग किया, यानी लोहे का प्रयोग किया और भवन निर्माण में भी लोहे का प्रयोग किया। यह भी ध्यान देने योग्य बात है। और जो स्तंभ बनवाए उनकी एक खास विशेषता आपको और दिख रही होगी कि इन स्तंभों पर चाहे वो सारनाथ का स्तंभ हो, चाहे वो धमेक स्तंभ हो, चाहे वो सांची का स्तंभ हो, इन स्तंभों पे क्या की गई है? एक ओपदार पालिश की गई है। ओपदार पालिश का मतलब चमकदार पालिश की गई है, आज भी वो चमकती है। अब सोचिए अशोक का बनवाया हुआ आज भी सारनाथ पिलर एडिक्ट्स है क्या है, अपनी जगह पे उसी तरीके से खड़ा है। जबकि आप लोग देखे होंगे कि अभी कुछ दिन पहले गाजियाबाद में ही एक क्षेत्र है जिसका नाम है मुरादनगर, वहां पे गाजियाबाद विकास प्राधिकरण के जो अधिकारी <laughs> लोग हैं, समाधानों का बताइए, वो सब निर्माण कर रहे थे, गिर गया, उसमें कितने लोग एक्सपायर हो गए। आए दिन आपको बिहार के क्षेत्र में नदी पे बने हुए पुल दूसरे दिन नदी में बह जाते हैं। एक ही बारिश में सड़क पूरी की पूरी समाप्त हो जाती है, एक साल भी नहीं चलती। और सोचो तो ये जो अशोक था, ऐसा थोड़ा ना था कि ये कोई मंगल ग्रह से आया था। अशोक के समय में तो साधन की कमी थी और आज तो साधन की कमी है ही नहीं।
और इस समय के भवन निर्माण में लकड़ी का प्रयोग किया जाता था, चाहे वो स्तूप हो, चाहे वो पिलर्स हो। जिसे जो सांची का स्तूप है उसको अशोक ने बनाया, हम लोग पढ़ेंगे उसे। और उसकी जो वेदिका बनवाई, जो बल्ली बनवाई, जहां पे हम लोग परिक्रमा करते हैं और साइड में जो चीज हम आपको स्तूप दिखाएंगे अभी, वो समझ में आएगा आपके। बाद में कुषाण शासकों ने उसमें परिवर्तन किया, पुष्यमित्र शुंग ने भी उसमें परिवर्तन किया। अब अगर हम लोग मौर्य कला की परिप्रेक्ष्य में देखें तो मौर्य कला का अध्ययन हम लोग दो भागों में बांट के करेंगे। मौर्य कला में एक है दरबारी कला और दूसरी कैसी कला है, तो दूसरी जो कला है वो लोक कला के नाम से प्रसिद्ध है। और दरबारी कला में मुख्यतः हम लोग तीन बातों का अध्ययन करेंगे। दरबारी कला में हम लोग तीन बातों का अध्ययन करेंगे। एक क्या है, एक महल है, जैसे चंद्रगुप्त मौर्य का राजा प्रसाद है, इसका अध्ययन करेंगे। और दरबारी कला में हम लोग स्तंभों का अध्ययन करेंगे, जैसे सारनाथ स्तंभ का अध्ययन करेंगे। और स्तूप में भी हम लोग कई प्रकार के स्तूपों का अध्ययन करेंगे, जैसे सांची का स्तूप हो गया, जैसे भरहुत का स्तूप हो गया, जैसे सारनाथ का स्तूप हो गया, या अन्य क्षेत्रों का स्तूप हो गया, नागार्जुन कोंडा का स्तूप हो गया, उसका अध्ययन करेंगे। इसके अलावा लोक कला में हम लोग मुख्यतः तीन कलाओं का अध्ययन करेंगे। एक है गुफा स्थापत्य और दूसरा क्या है, जैसे यहाँ पे विश्व झोपड़ी गुफा है, कर्ण चौपार गुफा है, गोपी की गुफा है, सुदामा की गुफा है, इसका अध्ययन करेंगे। और मृद भांडों का भी अध्ययन करेंगे। मृद का मतलब होता है मृद यानी मिट्टी, और भांड का मतलब क्या होता है, बर्तन होता है, यानी मिट्टी के बर्तनों का भी हम लोग अध्ययन करेंगे। इसके अलावा इस काल में बनी हुई तमाम सारी मूर्तियों का अध्ययन करेंगे। हालांकि जो मूर्ति स्थापत्य है उसका हम लोग अध्ययन स्थापत्य की इस शैली में नहीं करते, उसको कला में करते हैं, लेकिन कुछ मूर्तियों का अध्ययन हम लोग करेंगे। तो मुख्यतया हम लोगों ने ये मौर्य काल की विशेषताओं को देखा और मौर्य कला को दो भागों में विभाजित किया। पहला आप लोगों ने देखा कि दरबारी कला और दूसरा यहाँ पे देखा लोक कला। जो लोक कला यहाँ पे संबंधित आपको लग रही होगी वो मुख्यतया सार्वभौमिक रूप से लग रही होगी, और जो दरबारी कला, हालांकि दोनों का निर्माण कौन करवा रहा है, अशोक करवा रहा है, चंद्रगुप्त मौर्य करवा रहा है, या संबंधित शासक करवा रहे हैं, इसका भी और इसका भी। तो ये दरबारी के रूप में आएगा और ये लोक कला के रूप में आएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग।
अब एक इंपॉर्टेंट पहलू आप लोगों के सामने आ गया है। सबसे पहले हम लोग दरबारी कला का अध्ययन करेंगे और दरबारी कला में हम लोग किसका अध्ययन करेंगे? महल का अध्ययन करेंगे। किसका अध्ययन करेंगे भैया? तो महल का अध्ययन करेंगे। और महल में सबसे पहले हम लोग पहुंचते हैं किसके पास? महल में पहुंचते हैं हम लोग पाटलिपुत्र के राजा प्रसाद के पास, या पाटलिपुत्र के राजा भवन के पास, या पाटलिपुत्र के नगर के स्थापत्य के पास पहुंचते हैं। तो अगर हम लोग पाटलिपुत्र के नगर के स्थापत्य की बात करें तो पाटलिपुत्र के नगर का स्थापत्य का जो विवरण मिलता है वो कहाँ कहाँ मिलता है? तो दो साहित्य में मिलता है। पहली साहित्य इंडिका है, और इंडिका को किसने लिखा था? इंडिका को मेगस्थनीज ने लिखा था। लेकिन मेगस्थनीज की इंडिका आज वास्तविक स्वरूप में हमारे सामने नहीं है। तो किसके रूप में है? मेगस्थनीज जो चंद्रगुप्त मौर्य के समय भारत आया था, यूनानी नागरिक था, सेल्यूकस का राजदूत था। इसका, इसकी जो टेक्स्ट बुक है इसका नाम इंडिका है, ये अपने मूल स्रोत के रूप में उपस्थित नहीं है। इसका कुछ इतिहासकारों और यात्रियों ने एक दो पन्ना पाया, कुछ ने और पाया, कुछ ने और पाया, और फिर उसका एक दो पन्ने का विवरण लेके इस इंडिका के बारे में बताया, इस इंडिका के बारे में बताया कि इसमें वास्तव में क्या विवरण मिलता है। तो इसमें आप लोग देखेंगे तो स्ट्रेबो, एरियन, जस्टिन, प्लिनी, प्लूटार्क और डायोडोरस, इसको मैं इतिहास में पढ़ाऊंगा, लेकिन याद रखिएगा आप लोग इन नामों को। और इसको याद रखने का एक कोड है एस ए जे और P P D, P P D. ये क्या हैं? ये छह विदेशी यात्री और इतिहासकार या साहित्यकार हैं। इसमें एस का मतलब स्ट्रैबो से है, ए का मतलब एरियन से है, जे का मतलब जस्टिन से है, पहले पी का मतलब प्लूटार्क से है, दूसरे पी का मतलब प्लिनी से है और डी का मतलब डायोडोरस से है। तो मुख्यतया जो इंडिका का इतिहास हम लोग जानते हैं वह इन किसके माध्यम से जानते हैं? इन विदेशी यात्रियों के माध्यम से जानते हैं। इन्होंने जो विवरण दिया है उसके माध्यम से जानते हैं हम लोग। ये लोग ही बताते हैं कि ये जो मेगस्थनीज की इंडिका थी इसमें वास्तव में किसका विवरण मिलता है।
तो ये जो इंडिका है मेगस्थनीज की, इस इंडिका में जो विवरण मिलता है वो इन छह विदेशी यात्रियों के उद्धरण के आधार पर आधारित है। और इसमें किसका विवरण मिलता है? पाटलिपुत्र के नगर का विवरण मिलता है, पाटलिपुत्र के राजभवन का विवरण मिलता है, पाटलिपुत्र के स्थापत्य का विवरण मिलता है, पाटलिपुत्र के राजा प्रसाद, जिसमें राजा प्रसाद, राजा प्रसाद का मतलब क्या हुआ? राजा का मतलब राजा, प्रसाद का मतलब निवास करने का स्थान, यानी राजा के वास करने का स्थान। जैसे कि प्रारंभ में हमने लोगों ने पढ़ा था और उस समय समझा था कि वास्तुकला का मतलब क्या होता है, तो हम लोगों ने देखा था कि जो वास्तुकला शब्द है वो संस्कृत के बस धातु से उत्पन्न हुआ है और इसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है बसना या रहना। तो उसी परिप्रेक्ष्य में इसको समझना है। ये आपको क्या दिख रहा है? ये है चंद्रगुप्त मौर्य का राजा प्रसाद दिख रहा है, जो कहाँ स्थित है? जो पाटलिपुत्र में स्थित है। और पाटलिपुत्र नामक राजधानी को राजधानी के रूप में किसने बसाया? तो आप लोग कहेंगे उदयन ने बसाया। तो उदयन कौन है? अजातशत्रु का पुत्र है और हर्यक वंश का शासक है। अब ये जो पाटलिपुत्र यहाँ पे दिख रहा है, एक एक बातों को इसको ध्यान से आप लोग कंठस्थ कर लेना। और प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक भी करते रहिए, क्योंकि कितना मेहनत आप लोगों के सामने, कितना एफर्ट कर रहा हूं। एक भी क्वेश्चन यहां से बिछोड़ने वाला नहीं है। UPSC या कोई भी स्टेट कमीशन आप ले लो, असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी कर लो, नेट जेआरएफ की तैयारी कर लो, इतिहास विषय की तैयारी कर लो, टीजीटी पीजीटी की तैयारी कर लो, यहाँ से एक भी क्वेश्चन आपको किसी भी पार्ट में छूटने वाला नहीं है, चाहे वो कंसेप्ट का हो चाहे वो फैक्ट का हो। दोनों चीजें मैं सार्वभौमिक रूप से लेके आप लोगों के सामने चल रहा हूं। तो किसमें मिलता है? इंडिका में विवरण मिलता है। और किसमें मिलता है? अर्थशास्त्र में मिलता है। अर्थशास्त्र किसकी पुस्तक है? विष्णुगुप्त की पुस्तक है, चाणक्य की पुस्तक है। किसकी पुस्तक है? भारत के मैकियावेली की पुस्तक है, कौटिल्य की पुस्तक है। ये सब कौटिल्य के ही नाम है, चाणक्य, मैकियावेली, ये सब इसके दूसरे नाम है। इसी ने एक पुस्तक लिखी थी जिसका नाम है अर्थशास्त्र। अब अर्थशास्त्र से आपको लग रहा होगा कि इसमें अर्थव्यवस्था के बारे में पूरी तरीके से विवरण मिलता है। हाँ, मिलता है अर्थव्यवस्था के बारे में विवरण, लेकिन अगर आपसे कहा जाए कि अर्थशास्त्र कैसी पुस्तक है, इसका विषय वस्तु क्या है, तो आप लोग देखो यही क्वेश्चन है UPSC में जो आता है। हम लोग पूरे अर्थशास्त्र को पढ़ लेते हैं लेकिन उसके निचोड़ को नहीं पढ़ पाते, उसके स्वरूप को नहीं पढ़ पाते। सब लोगों को पता होगा, लेकिन अगर क्वेश्चन पूछ ले कि इसका मुख्य स्वरूप क्या है, यानी इसकी विषय वस्तु क्या है, तो आप लोग कहेंगे कि यह राजनीति शास्त्र की एक सामान्य पुस्तक है।
और इसकी सीमा यह है कि इस अर्थशास्त्र में मौर्य काल के किसी भी शासक के नाम का उल्लेख नहीं मिलता, किसी भी शासक के नाम का उल्लेख नहीं मिलता। तो इस अर्थशास्त्र के आधार पर और मेगस्थनीज के विवरण के आधार पर या मेगस्थनीज के इंडिका के विवरण के आधार पर हम लोग पाटलिपुत्र के नगर स्थापत्य या पाटलिपुत्र के राजा प्रसाद या राजभवन का अध्ययन करेंगे। अब आइए देखते हैं, ये आपको यहाँ पे दिख रहा होगा पाटलिपुत्र का राजा प्रसाद। इसकी आकृति जो यहाँ पे आपको दिख रही है ये चौकोर आकृति में दिख रही है। तो आप लोग कहेंगे कि जो पाटलिपुत्र था और पाटलिपुत्र का जो राजभवन था उसकी आकृति आयताकार नहीं थी, चौकोर थी, गोलाकार नहीं थी, चौकोर थी, ठीक। और मेगस्थनीज व्यापक रूप से अपनी इंडिका में कहता है ये है जो पाटलिपुत्र है इसके उत्तर में यहां पे देखिए, ऐसे भी आपको नक्शा दे सकता है और पूछ सकता है कि किधर ये नदी स्थित है, किधर ये स्थित है और इधर कौन सी नदी स्थित है। तो इधर आपने देखा कौन सी नदी स्थित है, सोन नदी स्थित है। इधर पूरब में, पश्चिम में कौन सी नदी स्थित है, गंडक। और इधर पूरब में कौन सी नदी स्थित है, गंगा। यानी तीनों तरफ से नदियों से घिरा हुआ है पाटलिपुत्र और पाटलिपुत्र में स्थित उसका राजा प्रसाद। तो आप लोगों ने आंतरिक दृष्टिकोण से देखा या आंतरिक रूप में, आंतरिक स्थिति के परिप्रेक्ष्य में सुरक्षात्मक दृष्टिकोण से देखा, तो ये क्या आपको लगा, ये चारों तरफ से नदियों के जल से घिरा हुआ है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह जल दुर्ग है। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि पाटलिपुत्र के नगर स्थापत्य के परिप्रेक्ष्य में किसने कहा है कि यह जल दुर्ग के रूप में था, तो दोनों में विवरण मिलता है, अर्थशास्त्र और मेगस्थनीज की इंडिका। और अगर दोनों विकल्प होता है तो आप कहिए कि मेगस्थनीज की इंडिका, क्योंकि सबसे ज्यादा या सबसे विशद विवरण इसके परिप्रेक्ष्य में यानी स्थापत्य के परिप्रेक्ष्य में इसी इंडिका में मिलता है। अर्थशास्त्र तो राजनीति शास्त्र की एक सामान्य पुस्तक है। अब इधर आप लोग देखेंगे तो दक्षिण में विंध्याचल पर्वतमाला स्थित है, तो तीन तरफ से जल और चौथी तरफ से ये विंध्याचल पर्वतमाला से घिरा हुआ क्षेत्र है। अब यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो ये पाएंगे कि ये एक तरीके से जो पाटलिपुत्र है इसको चारों तरफ से चार दीवारी से घेरा गया है, यानी सुरक्षा प्राचीर से घेरा गया है। पहला जो घेरा आपको यहाँ पे मिल रहा होगा ये किसके रूप में मिल रहा होगा, एक चार दीवारी के रूप में मिल रहा होगा। और दूसरा जो घेरा आपको मिल रहा होगा ये जल दुर्ग के रूप में मिल रहा होगा, ये जल की गहरी खाई के रूप में मिल रहा होगा। चारों तरफ जल की गहरी खाई थी।
ये जो खाई थी, यहाँ पे लिखा होगा कि ये खाई जो थी पानी की, ये तीस हाथ गहरी थी, तीस हाथ गहरी खाई थी और इसमें पानी भरा होता था। जैसे मान लीजिए कि किसी की सेना इसके ऊपर अटैक कर रही है तो तीस हाथ गहरी खाई है और तीस हाथ गहरी नहीं है, ये एक सौ पचासी मीटर चौड़ी खाई है। आप सोचिए एक सौ पचासी मीटर चौड़ी खाई और तीस हाथ गहरी खाई है। और अगर कोई आक्रमण करता है तो पहले तो गिर के ये इसी में समाप्त हो जाएगा। तो उस समय के जो प्रसिद्ध इमारतें और राजधानियाँ थीं वो अपनी सुरक्षा प्राचीर इसी तरीके से बनाती थी। इसके अलावा यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि ये जो चार दीवारी है ये बहुत ऊँची है। जैसे चाइना की दीवार तो एक बड़ी बात थी, लेकिन उस तरीके की नहीं है। चाइना की दीवार के परिप्रेक्ष्य में आज भी कहा जाता है कि हो सकता है उसका साक्ष्य किसी अन्य क्षेत्र से भी मिल जाए। तो ये ऊँची दीवारों से घिरा हुआ है, चार दीवारी है और इसमें प्रवेश करने के लिए चौसठ तोरण द्वार हैं, यानी चौसठ क्या हैं, चौसठ प्रवेश द्वार हैं इसमें। ये छोटा मोटा स्मारक नहीं है। और इसमें 570 क्या बने हुए हैं, बुर्ज बने हुए हैं, जिसको हम लोग पिलर्स के रूप में जानते हैं, जिसपे ये पूरा भवन टिका हुआ है। इसके अलावा अब एक और चीज आपको मैं बताता हूं, ये जो पाटलिपुत्र नामक यहाँ पे आपको राजधानी या भवन के रूप में दिख रहा है, इसकी जो लंबाई थी वो 80 स्टेडिया थी। स्टेडिया क्या है? तो स्टेडिया लंबाई मापने का एक पैमाना है, जिसको बताता कौन है, जिसको इंडिका बताती है, यानी जिसको मेगस्थनीज बताता है। यानी मेगस्थनीज के अनुसार मौर्य काल में लंबाई नापने को पैमा, लंबाई नापने के पैमाने को किस नाम से जाना जाता था? तो आप कहिए कि स्टेडिया के नाम से जाना जाता था। और एक स्टेडिया में कितने किलोमीटर होते थे, यह जानने से पहले हम लोग यह जान लेते हैं कि एक किलोमीटर में, यानी एक किलोमीटर में कितना स्टेडिया होता था, एक किलोमीटर में कितना स्टेडिया होता था, तो पाँच स्टेडिया होता था। तो इस की यानी पाटलिपुत्र की इस भवन या राजधानी की लंबाई कितनी थी, तो आप लोग कहेंगे कि 16 किलोमीटर इसकी लंबाई थी। कितनी इसकी लंबाई थी? 16 किलोमीटर। यहाँ पे देखिए वो आपको मीटर के रूप में भी दे सकता है, ध्यान रखिएगा, मीटर के रूप में भी दे सकता है। 16 किलोमीटर इसकी लंबाई थी। इसीलिए मैं कई बार यहाँ पे बीच-बीच में बोल रहा हूं कि राजभवन या राजा प्रसाद या राजधानी, इसीलिए मैं इस चीज को बोल रहा हूं।
सोलह किलोमीटर इसकी लंबाई थी और एक किलोमीटर में पाँच स्टेडिया होता था। तो सोलह स्टेडिया में कित सोलह किलोमीटर में कितना स्टेडिया होगा? तो सोलह किलोमीटर में पाँच स्टेडिया होगा, क्योंकि एक किलोमीटर बराबर पाँच स्टेडिया के, तो सोलह पंचे अस्सी, यानी अस्सी स्टेडिया इसकी लंबाई थी। तो चौड़ाई कितनी थी? तो आप लोग कहेंगे कि इसकी जो चौड़ाई थी वह पंद्रह स्टेडिया थी। तो पंद्रह स्टेडिया यानी कितनी किलोमीटर इसकी चौड़ाई थी? तो तीन किलोमीटर इसकी चौड़ाई थी। कितने किलोमीटर इसकी चौड़ाई थी? तीन किलोमीटर इसकी चौड़ाई थी, यानी पंद्रह स्टेडिया इसकी चौड़ाई थी और एक स्टेडिया बराबर एक किलोमीटर बराबर पांच स्टेडिया के होता है। तो ये बात आप लोगों के समझ में आ गई होगी। पाटलिपुत्र के राजा प्रसाद का अध्ययन हम लोगों ने किया, पाटलिपुत्र के राजभवन का हम लोगों ने अध्ययन किया। स्क्रीनशॉट आप लोग ले सकते हैं जल्दी से, तो ले लीजिए। आगे बढ़ते हैं हम लोग इसी क्रम में। अब मौर्य काल में हम लोग आगे बढ़ते हैं और मौर्यकालीन स्तंभ संबंधी जो स्थापत्य थे उसका अध्ययन करते हैं। स्तंभ का मतलब किससे होता है? पिलर से होता है। तो मौर्यकालीन स्तंभों में आप लोग देखेंगे तो जो सबसे प्रसिद्ध स्तंभ रहे हैं वो अशोक के स्तंभ रहे हैं। अशोक ने कई स्तंभों का निर्माण किया, इसी का अध्ययन हम लोग करेंगे। अब अशोक के स्तंभ या मौर्यकालीन स्तंभों का अध्ययन हम लोग करेंगे। मुख्यतः अशोक, चूंकि अशोक ने ही बड़े पैमाने पे स्तंभों यानी पिलर्स का निर्माण करवाया था। अब आइए देखते हैं, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट बातें आपको मिलेंगी। खास करके ये जो अशोक के स्तंभ हैं इनकी विशेषताएं क्या हैं, इस पहलू में, इस पार्ट में, इस पेज में हम लोग इसी का अध्ययन करेंगे। अभी कुछ स्तंभों को हम आपको दिखाएंगे भी, तो थोड़ा धैर्य रखना है। तो जो अशोक के स्तंभ हैं उनकी विशेषताएं क्या हैं, यानी उनके आकार प्रकार क्या हैं, वो कैसे बने हुए हैं, कितनी लंबाई है, किस ईंट से बने हुए हैं, इसका अध्ययन हमें करना है। तो जो अशोक के स्तंभ हैं, पहली बात यहाँ पे पहले पॉइंट में लिखा हुआ है कि वो एकाश्म पत्थर के बने हुए हैं। एकाश्म पत्थर के बने हुए हैं, इसका मतलब क्या हुआ? एकाश्म पत्थर के बने हुए हैं यानी एक ही पत्थर के बने हुए। अभी स्क्रीनशॉट मत लीजिएगा, समय दूंगा आप लोगों को, परेशान नहीं होना है।
एक ही पत्थर के बने हुए हैं और उन पत्थरों में न ईंट का प्रयोग किया गया है, न किसी अन्य चीज का प्रयोग किया गया है। जैसे सारनाथ का आप लोग पिलर देख रहे होंगे तो ऊपर से नीचे तक कहीं उसमें जोड़ दिखता ही नहीं, इसीलिए एक पत्थर का वो बना हुआ है, इसीलिए कहा गया एकाश्म पत्थरों के बने हुए हैं। और ये एकाश्म पत्थर अशोक कहाँ से मंगवाता था? तो आप लोग कहेंगे कि यह चुनार यानी मिर्जापुर यानी उत्तर प्रदेश से मंगवाता था और मथुरा से मंगवाता था। और इन पत्थरों का रंग क्या था? तो लाल पत्थर होता था ये, और बलुई मिट्टी का बना हुआ यह पत्थर होता था, लाल बलुआ पत्थर होता था। यही है एकात्मक पत्थर। आगे ये जो अशोक के स्तंभ हैं, इस पे चमकदार पालिश की गई है, इस पे ओपदार पालिश की हुई, आज भी ये चमकते हैं। इसके अलावा ये जो अशोक के स्तंभ हैं, ये ऊंचाई अगर इनकी हम लोग लंबाई देखेंगे तो इनकी लंबाई 30 फीट से प्रारंभ हो जाती है, इससे कम लंबाई नहीं है किसी की, और इसकी लंबाई 50 फीट तक है। देखना यहाँ पे फीट लिखा हुआ है, फुट लिखा हुआ है, यहाँ पे मीटर ऊटर नहीं लिखा, ये भी ध्यान रखिएगा। तो 30 फीट से प्रारंभ निर्माण लगभग 30 फीट से मतलब कम किसी का नहीं है, और 50 फीट तक इसकी लंबाई जाती है। अशोक के स्तंभ के शीर्ष पर पशुओं की आकृति मिलती है, जैसे वृषभ की आकृति मिलती है, जैसे शेर की आकृति मिलती है। कहाँ? बिल्कुल ऊपरी सिरे पे, अभी आपको दिखाऊँगा थोड़ी देर में। और क्या खास बात है, स्तंभों को शीर्ष और तना नामक दो भागों में बांटा जाता है, दो भागों में बांटा जाता है। जो ऊपरी भाग हो गया उसको किसके नाम से जाना गया? शीर्ष के नाम से जाना गया। जो निचला भाग हो गया उसे जड़ यानी तना के नाम से जाना गया। अशोक के जो स्तंभ हैं वो हरवा मनी शासकों, हरवा मनी शासक कहाँ के थे या हखामनी शासक कहाँ के थे? तो आप कहेंगे ईरान से थे, से प्रभावित होते हैं। हालाँकि आप लोग देखेंगे कि हखामनी शासक या हरवा मनी शासक और अशोक के स्तंभों में कई अंतर पाए जाते हैं। तो कई बार प्रारंभिक परीक्षा में भी क्वेश्चन पूछा है और मुख्य परीक्षा में भी क्वेश्चन पूछा है, सौ शब्दों में, डेढ़ सौ शब्दों में, कि अशोक के स्तंभों में और हखामनी यानी ईरान यानी पर्सिया के जो इस समय शासक थे उन्होंने भी स्तंभों यानी जैसे अशोक ने बनवाया वैसे उन लोगों ने भी स्तंभों का निर्माण करवाया था। तो दोनों के स्तंभों में अंतर क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका हम लोग अध्ययन करते हैं अगले पेज में। अंतर हम लोग देखते हैं।
अंतर। हखामनी शासक के जो स्तंभ हैं और अशोक के जो स्तंभ हैं उसमें अंतर देखते हैं। तो एक तरफ यहाँ पे अशोक के स्तंभ हैं और दूसरी तरफ हखामनी शासकों के स्तंभ हैं। इसे हम हरवा मनी भी कहते हैं, ये भी ध्यान रखिएगा हखामनी को। अब इसमें जो अशोक के स्तंभ हैं, हमने आपको बताया कि वो एकाश्म प्रकार के हैं, यानी एक ही पत्थर से बने हुए हैं। जबकि इधर आप लोग देखोगे तो ये पाओगे कि इनके जो स्तंभ हैं वो पत्थर के कई खंडों से बनाए जाते थे, यानी कई प्रकार के पत्थरों का प्रयोग किया जाता था और पत्थरों के कई टुकड़े होते थे, उसको जोड़ा जाता था पत्थरों को। लेकिन ये एक ही पत्थर को काट के बनाया गया अशोक के स्तंभ को। पहला अंतर ये है जो आधारभूत अंतर है। दूसरा अंतर क्या है? अशोक के स्तंभ को स्वतंत्र रूप से क्या किया गया है? स्थापित किया गया है। स्वतंत्र रूप से स्थापित करने का क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि बिल्कुल खाली जगह में अशोक के स्तंभों को स्थापित किया गया है। किसी चबूतरे पर इसका निर्माण नहीं किया गया, किसी अधिष्ठान पर इसका निर्माण नहीं किया गया, बिल्कुल खाली जगह में, खाली जमीन पे इसका निर्माण किया गया। किसके? अशोक के स्तंभों का निर्माण किया गया। जबकि इधर ईरानी आपको स्तंभ मिलेंगे या ईरानी आपको पिलर्स मिलेंगे, तो ये कहाँ पे स्थापित किए जा रहे हैं? बड़े बड़े स्मारकों में स्थापित किए जा रहे हैं। जैसे इस समय जो प्रशासनिक भवन है, जो एडमिनिस्ट्रेटिव हाउस है ईरान के, जो राजभवन है, वहां पे इनको स्थापित किया जा रहा है। तीसरी बात, एक अंतर और समझ लीजिए कि जो अशोक के स्तंभ हैं उनके शीर्ष पर आप लोग देखेंगे तो इनके शीर्ष पर आपको पशुओं की आकृति मिलती है। किसकी आकृति मिलती है? पशुओं की आकृति मिलती है। लेकिन ये जो हखामनी शासकों के स्तंभ हैं, इन पर किसकी आकृति मिलती है? इन पर किसी पशु की आकृति नहीं मिलती है, बल्कि इनके अलंग इनके ऊपर आपको अलंकरण मिलेगा विभिन्न प्रकार से, जैसे कमल का फूल आपको मिलेगा, जैसे अन्य प्रकार के आपको यहाँ पे फूल मिलेंगे। लेकिन यहाँ पे पशुओं की आकृति मिलेगी, यहाँ पे वनस्पतियों की आकृति मिलेगी, अलंकरण आपको मिलेगा। ठीक, ये अशोक के और हखामनी शासकों के आ, आ, पिलर्स में यानी स्तंभों में आपको अंतर बताया। आगे बढ़ते हैं। अब आइए ध्यानपूर्वक पढ़ते हैं कुछ उपयोगी बातों को।
UPSC की प्रारंभिक परीक्षा के लिए बहुत उपयोगी है। अशोक का जो पहला स्तंभ था, अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि अशोक का पहला स्तंभ का नाम बताइए, तो आप कहेंगे अशोक का जो पहला स्तंभ, यानी अशोक ने जिस पहले स्तंभ का निर्माण करवाया उसका नाम है बसाढ़ स्तंभ। और बसाढ़ स्तंभ कहाँ है? तो आप कहेंगे कि बसाढ़ स्तंभ वैशाली में स्थित है। कहाँ पे स्थित है? वैशाली में स्थित है। और ये वैशाली वर्तमान में आप लोग देख रहे होंगे कि पश्चिमी बिहार के क्षेत्र में मिलता है, जो मुजफ्फरपुर वगैरह का क्षेत्र है। मुजफ्फरनगर नहीं, जो यूपी में जिला है, मुजफ्फरपुर जो बिहार में है। बहुत पुरानी मार्केट है मुजफ्फरपुर। वहां का एक फल बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है, वो लीची, तमाम सारे गाने भी उसके नाम से हैं। दूसरी खास बात कि अशोक के बहुत सारे स्तंभ हैं, उसमें जो सबसे छोटा स्तंभ है वो रुम्मिनदेई स्तंभ है। और ये कहाँ है? ये नेपाल की तराई में है। सबसे छोटा स्तंभ यही है। सबसे पहला कौन सा हुआ? तो सबसे पहला वैशाली या बसाढ़ का स्तंभ हुआ। सबसे छोटा स्तंभ रुम्मिनदेई नेपाल की तराई में स्थित है। तो रुम्मिनदेई हम लोग पढ़ा करते थे कि रुम्मिनदेई का देई, तो रुम्मिनदेई धन देई। इसका मतलब क्या हुआ? धन किस परिप्रेक्ष्य में? क्योंकि आप लोग देखते होंगे कि अशोक ने विभिन्न धर्मों को मिला के एक नवीन धर्म का विकास किया था जिसका नाम था धम्म। और अशोक ने धर्म का नहीं, बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार नहीं करवाया था, धम्म का प्रचार प्रसार करवाया था। आज इस बात को जान लीजिएगा आप लोग, लूसेंट मत पढ़िएगा, उसमें बौद्ध धर्म लिखा हुआ है, टेक्स्ट बुक पढ़िएगा उसमें धम्म लिखा हुआ है। तो समझते रहिएगा, जिन चीजों को मैं बताऊंगा उसको सुधार करते रहिएगा आप लोग। तो धम्म के प्रचार और प्रसार के क्रम में अशोक ने विभिन्न अपने आसपास अपने जो आचार्य थे बौद्ध अपने धम्म से संबंधित उनको भेजा बाहर, चाहे वो श्रीलंका हो, कोरिया हो, तिब्बत हो, वनवासी हो, तमाम सारे क्षेत्रों में भेजा। अपने पुत्रों को भी भेजा, अपने पुत्रियों को भी भेजा। चार अशोक के पुत्र थे, दो पुत्रियां थीं। पुत्रियों में एक बड़ा प्यारा नाम आज भी लड़कियों का मिलता है। एक पुत्री का नाम तो आप लोग अशोक की जानते ही होंगे, उसका नाम है संघमित्रा, वो पॉपुलर नाम है। लेकिन दो पुत्री थी अशोक की, कौन बताएगा दूसरी पुत्री का नाम? बहुत पॉपुलर नाम है, बहुत प्यारा नाम है, बहुत स्वीट, बहुत क्विट नाम है लड़कियों में। बताइए आप लोग, जल्दी से बताइए, देखता हूं कौन बताता है, देखूंगा आपके कमेंट को।
तो दूसरा जो पॉपुलर नाम है वो चारू है, लेकिन चारू में एक शब्द और जुड़ा हुआ है। बताइए है पॉपुलर या नहीं? बताइए है कोई या नहीं है? चारू, लेकिन एक नाम और जुड़ जाता है आखिरी वाला, चारुमती। तो उस समय ऐसे ही नाम होते थे, चारुमती, चारू देवी, फला, ऐसे ऐसे कुछ। तो दो पुत, दो पुत्रियाँ हैं, चार पुत्र हैं। एक पुत्र का नाम है जालोक। इसका उल्लेख कहाँ मिलता है? कल्हण की राज तरंगिणी में मिलता है। अशोक का एक पुत्र है तीवर। तीवर का उल्लेख कौशाम्बी स्तंभ लेख में मिलता है। अशोक का एक प्रसिद्ध पुत्र है जिसके बारे में आप लोग जानते हैं, महेंद्र। और लड़कों में एक बहुत प्रसिद्ध और क्विट नाम है बायज में, वही एक नाम बच रहा है। तीन नामों को हमने बता दिया, तीवर बता दिया, जालोक बता दिया, महेंद्र बता दिया। बहुत बहुत अच्छा नाम, बहुत सटीक नाम आपको मिले, बहुत प्यारा नाम बैज में आपको मिलेगा। और वह नाम क्या है? वह नाम है कुणाल। बताइए अगर प्यारा ना हो तो कुणाल। फिल्मों में यह नाम बहुत मिलता है आपको, तो फिल्मों में मिलता है तो फिल्मों में उसी नाम को रखा ही जाता है जो सबसे प्यारा नाम हो। तो अशोक के हमने चार पुत्र बताए, दो पुत्रियाँ बताई और कई पत्नियाँ थीं। समय समय पे इसका उल्लेख मैं करता रहूँगा। अब कला के दृष्टिकोण से अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि कला के दृष्टिकोण से कौन सा सर्वो अशोक का सर्वोत्तम प्र, प्रकार का क्या है, लेकिन एक बात आप लोग जान लीजिए, रुम्मिनदेई की बात हो रही थी तो रुम्मिनदेई का दई धन दई कैसे? अब अशोक वहाँ की यात्रा पर जब गया तो वहाँ के लोगों से अशोक को मोह उत्पन्न हुआ और मोह उत्पन्न होने के बाद में अशोक ने वहाँ का जो कृषि ऋण था यानी राजस्व कर था वह एक बटा छह से कम करके एक बटा आठ कर दिया था। तो इस परिप्रेक्ष्य में क्या दिया रुम्मिनदेई के लोगों को? धन ही तो दिया, राजस्व कर घटा दे रहा है। कहाँ? रुम्मिनदेई के लोगों का एक बटा आठ कर दे रहा है। और पूरे भारत में आप लोग देखोगे तो जो राजस्व के कर की दर मिलती है वो एक बटा छह ही मिलती है। इसको एक कॉन्सेप्ट के रूप में याद रखना, पूरे प्राचीन भारत में एक बटा छह। लेकिन मेगस्थनीज की इंडिका के अनुसार मौर्य काल में राजस्व की दर एक बटा चार थी, अर्थशास्त्र के अनुसार एक बटा छह थी और पूरे प्राचीन भारत में एक बटा छह ही थी।
जबकि रुम्मिनदेई में कितनी थी? एक बटा आठ थी। इसको भी याद रखिएगा। तो कला के दृष्टिकोण से अगर क्वेश्चन पूछे कि अशोक के स्तंभों में सबसे उत्तम प्रकार का, सबसे सर्वोत्कृष्ट प्रकार का स्तंभ कौन है, तो आप लोग कहेंगे कि यही सारनाथ स्तंभ कला के परिप्रेक्ष्य में सबसे सर्वोत्तम प्रकार का स्तंभ है। इसके अलावा अगर आपसे पूछे कि सबसे सुरक्षित स्तंभ लेख अशोक का कौन है, तो आप लोग कहेंगे लौरिया नंदनगढ़ का स्तंभ लेख है। ये लौरिया नंदनगढ़ का स्तंभ लेख अशोक का कहाँ है, तो आप लोग कहेंगे चंपारण जिले में। लौरिया नंदनगढ़, लौरिया अरराज और रामपुरवा, ये तीनों स्तंभ लेख या स्तंभ अशोक के पूर्वी चंपारण जिले में आज भी स्थित हैं। ये है आपका। अब आप देखो, थोड़ा सा समझो इसको, अशोक के जो पिलर्स हैं, यहाँ पे आप देखो कि यहाँ पे कहीं भी ये जो पत्थर आपको दिख रहा है, कहीं भी जुड़ा हुआ पत्थर दिख रहा है, कहीं पे ईंट का प्रयोग दिख रहा है, नहीं। इसीलिए कहा गया कि जो अशोक के स्तंभ हैं वह एकाश्म प्रकार के पत्थरों के बने हुए हैं, यानी एक ही पत्थर है ऊपर से नीचे तक, ठीक। और यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो ये पाएंगे कि ये आपको बिल्कुल एकदम धरती पे किसी चबूतरे के ऊपर नहीं बना हुआ है, प्लेन धरती में यह स्तंभ आपको बना हुआ दिखाई पड़ रहा है। और इसके ऊपर में आपको यहाँ पे ये देखो कमल की आकृति बनी हुई है और इसके ऊपर आपको यहाँ पे पशु की आकृति सिंह के रूप में मिल रही है। इसी परिप्रेक्ष्य में हखामनी और अशोक के स्तंभ में हमने आपको अंतर भी बताया। तो ये सारनाथ का क्या है, पिलर्स है, और इसकी साक्षात प्रतिमा आप लोगों के सामने प्रकट हुई, आप लोगों ने देखा भी, समझा भी, अब आपको स्पष्ट हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब आप लोगों के सामने एक महत्वपूर्ण पहलू है, बहुत उपयोगी पहलू है, इसका अध्ययन हम लोग करेंगे। तो स्तंभ का अध्ययन हम लोगों ने कर लिया, स्तंभ के बाद में हम लोग स्तूप का अध्ययन करेंगे। अब आप लोग चैतन्य अवस्था में आ जाइए, स्तूप को समझ लेते हैं क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। किताबों में हम लोग पढ़ते हैं तो जल्दी से समझ में नहीं आता, लेकिन आज हमारा प्रॉमिस है कि बड़ी सरल भाषा में आप लोग समझ लेंगे और क्वेश्चन भी सारे आपको यहां मिल जाएंगे। तो बात आती है कि ये जो स्तूप संबंधी स्थापत्य या वास्तु है, इसमें हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे। इसमें सबसे पहले हम लोग क्या जानेंगे, स्तूप के अर्थ को जानेंगे, स्तूप के मतलब को जानेंगे। उसके बाद में क्या जानेंगे, स्तूप के प्रकार को जानेंगे, कई प्रकार के स्तूप होते हैं। और फिर किसको जानेंगे, स्तूप की संरचना या स्तूप की विशेषता को देखेंगे और विभिन्न प्रकार के स्तूपों को भी हम लोग पढ़ेंगे। तो यानी स्तूप का अध्ययन हम लोग केवल एक पहलू के अंतर्गत नहीं बल्कि कुल चार पहलू के अंतर्गत करने वाले हैं।
तो आइए देखते हैं हम लोग स्तूप का अर्थ क्या होता है, उसके बाद में स्तूप से संबंधित अन्य बातें हम लोग जानेंगे। हालांकि यहाँ पे स्तूप का एक चित्र बना हुआ है, अभी इसको केवल देख लीजिए आप, बस इसको समझाऊंगा मैं आगे, चिंता मत कीजिएगा आप लोग, चिंता नहीं करना है आप लोगों को बिल्कुल। अब आइए देखते हैं स्तूप का अर्थ। अब थोड़ा सा स्तूप के अर्थ के बारे में आप लोग देखेंगे तो स्तूप का अर्थ क्या होता है? ढेर होता है या ढूहा होता है? यहाँ पे दूहा लिखा है, लेकिन ढेर या ढूहा क्या होता है? स्तूप का अर्थ होता है। तो ढेर लिखा हुआ है, ढूहा मैं लिख देता हूं, कोई दिक्कत नहीं है। तो स्तूप का अर्थ क्या होता है? ढेर। स्तूप का अर्थ मतलब स्तूप का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? ढेर या ढूहा। अब आपसे अगर पूछे कोई कि स्तूप क्या है, तो आप लोग कहेंगे कि यह एक धार्मिक संरचना है जिसका संबंध मुख्यतया बौद्ध धर्म से है। दूसरी तरीके से भी बता सकते हो स्तूप क्या है, तो स्तूप पूजा घर है जिसका संबंध किससे है? बौद्ध धर्म से है। अगर कोई पूछता है, जैसे मान लो यहां से अध्ययन करके आप लोग जाते हो, कोई पूछ ही ले कि क्या पढ़ के आ रहे हो, तो आप कहोगे स्तूप। तो वो एक छोटा सा क्वेश्चन, वो कहेगा एक छोटा सा क्वेश्चन बताइए, हमारे जैसा इंटेलेक्चुअल होगा तो एक छोटा सा क्वेश्चन बताइए, स्तूप क्या है? बस काम खत्म है, सन्नाटा छा जाएगा, दिक्कत हो जाएगी, प्रॉब्लम हो जाएगी। तो उसी दिक्कत को मैं खत्म करने के लिए यहाँ पे आया हूं कि आपको कोई छोटा ना बना सके, आपका सिलेबस भी कवर हो जाए, आपको आपके क्वेश्चन भी सारे मिल जाएं, आपकी समझ में भी आ जाए, इसीलिए मैं यहाँ पे इस बुक को लेके आया हूं। और यह जो अध्ययन है ये आपको सिंपल लग रहा होगा, लेकिन इसको सिंपल बनाने के पीछे बहुत एफर्ट किया गया है। तो आप लोगों ने देखा कि स्तूप का शाब्दिक अर्थ क्या हुआ? ढेर या ढूहा हुआ। स्तूप क्या है? एक धार्मिक संरचना है। स्तूप क्या है? एक पूजा घर है जो मुख्यतः संबंध किससे रखती है? बौद्ध धर्म से रखती है। अब अगली बात, स्तूप की संरचना को हम लोग देखते हैं। तो स्तूप की संरचना को हम लोग देखेंगे चित्र के रूप में, लेकिन पहले हम लोग इसको देवनागरी लिपि में समझते हैं।
तो स्तूप कैसी संरचना है? तो आप कहिए कि एक अर्धवृत्ताकार संरचना है। और इसकी आकृति कैसी है? तो अपने मन में सोचिए जरा। अर्धवृत्ताकार संरचना और अर्धवृत्ताकार, जैसे आप लोग कटोरे में खीर पकौदन या खीर खाते होंगे तो कटोरे को उल्टा पलट के रख दीजिए। अभी सोचते रहिए, चित्र भी दिखाऊँगा, लेकिन सोचिए इसको आप। कटोरे को उल्टा पलट के रख दीजिए तो कटोरा जो दिख रहा है इसका मतलब आपको स्तूप दिख रहा है। अब कटोरा तो बंद हो गया, लेकिन जो स्तूप है उसमें तमाम सारी खुली चीजें आपको मिलेंगी। लेकिन जो स्तूप है वो अर्धवृत्ताकार संरचना है। किसकी तरीके की संरचना है? उल्टे कटोरे की भांति एक संरचना है। यही यहाँ पे लिखा भी है, उल्टे कटोरे की भांति क्या है, एक संरचना होता है। अब स्तूप का जो शीर्ष भाग होता है, शीर्ष भाग पर क्या होती है, एक हर्मिका लगी होती है। और ये हर्मिका किसकी लगी होती है? आयरन की एक हर्मिका लगी होती है। अभी आपको दिखाऊँगा, नहीं वो हर्मिका नहीं है, वो यष्टि है। तो स्तूप के शीर्ष पर एक हर्मिका होती है और यहाँ पर महात्मा बुद्ध और उनके शिष्यों के अवशेष रखे जाते हैं और यह स्तूप का सबसे पवित्र भाग होता है। ये जो शीर्ष शब्द लिखा है इसको काट दीजिए, शीर्ष नहीं, स्तूप का एक अंग है हर्मिका। और हर्मिका का जो मतलब है उसको आप मंदिर स्थापत्य में जाइए तो मंदिर स्थापत्य में हर्मिका को क्या कहेंगे? गर्भगृह कहेंगे। और आप लोग गर्भगृह के परिप्रेक्ष्य में देखेंगे तो गर्भगृह गर्भगृह में ही देवता की, देवी की क्या रखी जाती है? मूर्ति रखी जाती है। तो पूरे मंदिर का जो प्रसिद्ध जो आ, सबसे पवित्र स्थान हो जाता है वो वही क्या हो जाता है? गर्भगृह ही हो जाता है। उसी परिप्रेक्ष्य में आपको हर्मिका को समझना है। यहाँ पे हर्मिका क्या है? हर्मिका स्तूप का सबसे पवित्र भाग होता है। कैसे? क्योंकि यहाँ पे महात्मा बुद्ध के अवशेषों को रखा गया है। महात्मा बुद्ध के अवशेषों के रूप में महात्मा बुद्ध के दांत को रखा गया, महात्मा बुद्ध के केस को रखा गया और महात्मा बुद्ध के हड्डी को रखा गया, यानी बोन्स को रखा गया। धातु अवशेष के रूप में यही चीज तो रखी जाएगी। या महात्मा बुद्ध द्वारा प्रयोग किए गए तमाम सारे वस्तुओं को रखा गया। और महात्मा बुद्ध के जो शिष्य थे, जैसे आनंद था, जैसे उपाली था, जैसे अन्य उनके शिष्य थे, उनके भी यही अंग संग रखे जाएँगे, यही केस वोस रखे जाएँगे। कहाँ पे रखे जाएँगे? इसी हर्मिका में रखे जाएँगे और इसी के ऊपर इस संरचना का निर्माण किया जाएगा। तो ये क्या हुआ? ये पवित्र भाग हुआ किसका? स्तूप का। कौन सा? हर्मिका। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देवता वास करता है, यहाँ पे देवता निवास करता है, यहाँ पे महात्मा बुद्ध निवास करते हैं, यहाँ पे बौद्ध आचार्य या बौद्ध भिक्षु जिसको निर्वाण प्राप्त हो चुका होता है वो बसता है, वो रहता है। इसीलिए प्रारंभ में हमने कहा था कि वास्तुकला का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? बसना या रहना। यहाँ पे रह रहे हैं कौन? महात्मा बुद्ध। यहाँ पे रह रहे हैं बौद्ध धर्म से संबंधित आचार्य। तो स्तूप, अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि स्तूप का सबसे पवित्र भाग क्या होता है, उसमें विकल्प के रूप में जैसे मान लो आपको तोरण द्वार दे दिया, जैसे वेदिका दे दिया, जैसे हर्मिका दे दिया, जैसे यष्टि दे दिया, तो आप लोगों को टिक करना है क्या? आप लोगों को टिक करना है हर्मिका को। आगे बढ़ते हैं अभी और अच्छे तरीके से आपकी समझ में आ जाएगा, चिंता मत कीजिए, वो हमारा काम है, लेकिन आप थोड़ा सा सोचना शुरू कीजिए। इसको स्क्रीनशॉट आप लोग लेना चाहते हो तो ले लीजिए जल्दी से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब स्तूप की संरचना या विशेषता में कुछ अन्य चीजों को हम लोग देखते हैं। अब स्तूप की अभी एक बार और समझेंगे, इसको चित्र में भी समझेंगे, चिंता मत कीजिए। हर्मिका के ऊपर एक यष्टि लगी होती है। अब स्तूप का एक दूसरा अंग आपको यहाँ पे मिल गया, समझते रहिए। अस्थि लगी होती है, इस यष्टि में तीन छत्र लगे होते हैं। जैसे थोड़ा सा समझ लीजिए, यहाँ पे ये क्या है, ये एक तरीके से यहाँ पे ये हर्मिका है, और हर्मिका में आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे एक क्या लगी हुई है, एक यष्टि इस तरीके से लगी हुई है, और यहाँ पे ये तीन छत्र लगे हुए हैं। अभी मैं आपको दिखाऊँगा, ऐसे ही इसको समझती रहिए, चित्र में और स्पष्ट रूप से आप लोग समझ जाएँगे। जो अब ये तीनों छत्र किसका प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, इसमें से जो पहला ऊपर वाला छत्र है वो श्रद्धा का प्रतिनिधित्व कर रहा है, दूसरा सम्मान का प्रतिनिधित्व कर रहा है, तीसरा उदारता का प्रतीक है या सिंबल है या द्योतक है। इसको याद रखिएगा, पीटी में ये क्वेश्चन पूछा जाता है, श्रद्धा, सम्मान और उदारता। स्तूप की प्रमुख संरचना के रूप में क्या है? चबूतरा है। और चबूतरे को किसके नाम से जाना जाता है? मेथी के नाम से जाना जाता है। स्तूप स्थापत्य में जो चबूतरा है, क्योंकि स्तूप का निर्माण चबूतरे के ऊपर ही किया जाता था, स्वतंत्र रूप से अशोक के पिलर्स के तरीके से इसका निर्माण नहीं होता था। तो स्तूप का जो प्रमुख अंग या आधार, कहिए ये बेस है। मंदिर में इसी को क्या कहेंगे? मंदिर में इसी को अधिष्ठान बोलेंगे, और अधिष्ठान भी चबूतरा है। लेकिन स्तूप में ये क्या है? स्तूप में ये मेथी है, मेथी को चबूतरा कहते हैं। इसके चारों ओर घूमने के लिए एक प्रदक्षिणा पथ होता है। क्या होता है? प्रदक्षिणा पथ। प्रदक्षिणा पथ को क्या कहते हैं हम लोग? मंदिर में परिक्रमा मार्ग बोलेंगे। घूमना, जहां पे परिक्रमा किया जाता है उसे परिक्रमा मार्ग ही आज भी बोला जाता है, लेकिन स्तूपों में उसे क्या बोला गया? प्रदक्षिणा पथ बोला गया। अब आप लोगों ने देखा कि ये स्तूप का एक अंग ये हर्मिका के रूप में हो गया, स्तूप का दूसरा अंग यष्टि के रूप में हो गया, स्तूप का तीसरा अंग छत्र के रूप में हो गया, याद रखिएगा इसको। स्तूप का चौथा अंग चबूतरा या मेथी के रूप में हो गया, स्तूप का पांचवा अंग प्रदक्षिणा पथ या परिक्रमा मार्ग के रूप में हो गया, और स्तूप का जो छठवां अंग है वो एक वेदिका के रूप में हो गया, और स्तूप का एक सातवां जो अंग है वो तोरण द्वार के रूप में हो गया। तोरण द्वार को हम लोग प्रवेश द्वार के नाम से जानते हैं, अभी दिखाएंगे आपको तोरण द्वार। और मौर्य काल की अगर बात आए तो मौर्य काल में जो स्तूपों का निर्माण होता था यह मुख्यतया लकड़ी और पत्थर से इसको बनाया जाता था। कई बार लकड़ी से ज्यादा बनाया गया, पत्थर से कम बनाया गया। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब समझिए आप लोग, ये सांची के स्तूप का चित्र आप लोगों के सामने है। अब इसे आप लोगों को समझना है, बढ़िया से समझिए। पहले इसका स्क्रीनशॉट आप लोग ले सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट आप लोग ले सकते हैं। स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से।
अब आइए स्तूप को समझते हैं। स्तूप के सारे अंगों को समझते हैं, बिना समझे छोड़ना नहीं है एक भी चीज को। और आज के बाद कभी आप लोग स्तूप नहीं पढ़ेंगे, केवल रिवीजन करेंगे बस, पढ़ने की जरूरत नहीं है, डाउट नहीं बनाना है, बिल्कुल क्लियर कट आपको पढ़ना है। अब कोई आपसे पूछे कि स्तूप क्या है, तो आप लोग कहेंगे स्तूप पूजा घर है। स्तूप किस धर्म से संबंधित है? बौद्ध धर्म से संबंधित है। स्तूप का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? ढेर या ढूहा होता है। यहाँ पे जो संरचना आपको दिख रही होगी ये अर्धवृत्ताकार संरचना दिख रही होगी, और हमने जो बताया था उल्टे कटोरे की भांति, आप देख लीजिए ये उल्टे कटोरे की भांति आपको ये संरचना दिख रही है। ये कटोरा पूरी तरीके से यहाँ पे रखा हुआ है, यानी स्तूप एक अर्धवृत्ताकार संरचना है जिसका शाब्दिक अर्थ ढेर या ढूहा होता है, जो बौद्ध धर्म से संबंधित होती है। और इसकी आकृति किसकी होती है? इसकी आकृति का स्वरूप क्या होता है? इसकी आकृति का स्वरूप उल्टे कटोरे की भांति होता है। किसकी भांति होता है? उल्टे कटोरे की भांति होता है। ठीक, इतनी बात समझ में आई। अब आइए स्तूपों के अंग को हम लोग देखते हैं। तो आप स्तूप के जो छह सात अंग हम लोगों ने देखा उसको देखते हैं। सबसे पहले स्तूप के प्रवेश द्वार पे पहुंचते हैं, और स्तूप के जो प्रवेश द्वार हैं उनको तोरण द्वार के नाम से जाना गया। अब ये जो स्तूप आपको मिला हुआ है यहाँ पे, आप देख रहे होंगे कि इसके चारों तरफ से प्रवेश द्वार है, चारों तरफ से प्रवेश द्वार है, पीछे छुपा हुआ है प्रवेश द्वार, लेकिन प्रवेश द्वार पीछे भी है। चारों दिशाओं में, चारों दिशाओं से इस स्तूप में एंट्री होती थी। यह है आपको यहाँ पे दिख रहा होगा क्या, ये आकृति आप देखिए, ये आकृति आपको देखना है, ये आकृति देखना है बस। ये किसकी आकृति है? ये प्रवेश द्वार की आकृति है। किसकी आकृति है भैया ये? तो ये प्रवेश द्वार की आकृति है। ये यहां पे भी प्रवेश द्वार आपको दिख रहा होगा, पीछे छुपा हुआ है, वहां भी है, लेकिन चारों दिशाओं में प्रवेश द्वार है। और प्रवेश द्वार को किसके नाम से जाना गया? तोरण द्वार के नाम से जाना गया। ये देखिए यहां भी प्रवेश द्वार आपको दिख रहा होगा और यहां भी आपको प्रवेश द्वार दिख रहा होगा। ये चारों तरफ इसमें आपको प्रवेश द्वार दिख रहे हैं, और प्रवेश द्वार का मतलब तोरण द्वार से है। दूसरा, यहां पे ये मेथी दिख रही होगी और मेथी के पहले यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो इसकी जो ये आकृति है, ये एक तरीके से एक चबूतरे पर निर्मित है। किस पर निर्मित है? चबूतरे पर निर्मित है। और ये जो चबूतरा आपको दिख रहा होगा, ये मेथी के रूप में दिख रहा होगा। नीचे आपको चबूतरा दिख रहा है, लिखा है यहाँ, ये एक चबूतरे पर बना हुआ है पूरा स्तूप। और चबूतरे को किसके नाम से जानते हैं? मेथी के नाम से जानते हैं। अब यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो ये चीज, ये श्रृंखला और ये श्रृंखला जो आपको दिख रही है, ये एक वेदिका के रूप में दिख रही है। चारों तरफ से इसको घेरा गया है और ये वेदिका लकड़ी की भी बनी होती है, ये वेदिका किसकी भी बनी होती है? पत्थर की भी बनी होती है। यही है वेदिका। इसका तीसरा अंग आप लोगों ने पढ़ा। अब ये जो संरचना आपको यहाँ पे दिख रही है, ये संरचना, इस संरचना के परिप्रेक्ष्य में आप लोग देखेंगे तो ये पाएंगे कि ये आपको उल्टे कटोरे की भांति यहाँ पे ये संरचना आपको दिख रही है। और इस पूरी संरचना के परिप्रेक्ष्य में देखेंगे तो पाएंगे ये उल्टे कटोरे की भांति है। और इस संरचना को यहां से लेके यहां तक की इस संरचना को क्या कहा गया? इस संरचना को अंड के नाम से जाना गया। किसके नाम से जाना गया? अंड के नाम से इसको जाना गया। इसके अलावा आप लोग देखोगे तो यहाँ पे आप आओगे तो यहाँ पे स्तूप का क्या मिलेगा? ये जो क्षेत्र आपको दिखाई पड़ा है, बिल्कुल एक तरीके से मंदिर के पीछे वाला भाग, बिल्कुल स्तूप के पीछे वाला भाग, ये क्या है? ये हर्मिका है। और हर्मिका के परिप्रेक्ष्य में लिखा है देव सदन, यानी देवता का सदन, यानी जहां पे देवता वास करता है या निवास करता है या रहता है, उसे किसके नाम से जाना गया? हर्मिका के नाम से जाना गया। उसे किसके नाम से जाना गया? पूजा घर के नाम से जाना गया। वो सबसे पवित्र क्षेत्र है, इस स्तूप में सबसे पवित्र क्षेत्र यही है। अब यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो ये संरचना किसकी हो गई? ये इसकी हर्मिका की हो गई। अब यहाँ पे ये आकृति बनी हुई आपको दिखाई पड़ रही होगी, इस तरीके से ये एक आकृति यहाँ पे बनी है। इसे क्या बोलते हैं? इसे हम लोग यष्टि बोलते हैं। क्या बोलते हैं भैया? इसे इसे यष्टि बोलते हैं। अब यष्टि में यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे तीन छत्र लगे हुए दिखाई पड़ रहे हैं स्पष्ट रूप से, इस तरीके से, एक ये छत्र है, एक ये छत्र है, एक ये छत्र है। और ये जो तीनों छत्र हैं ये श्रद्धा, सम्मान और उदारता का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। किसका प्रतिनिधित्व कर रहे हैं? उदारता, श्रद्धा और सम्मान का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। और यहां पे जैसे मान लीजिए कि हमने एंट्री की, ये एंट्री की, यहां से जैसे मान लीजिए कि ये एंट्री की, यहां से पीछे से ये एंट्री की स्तूप में, यहां से एंट्री की, तो यहाँ पे आपको ये दिखाई पड़ रहा होगा, ये क्या है? ये एक तरीके से स्तूप के चारों तरफ घूमने का या परिक्रमा करने का क्या है? मार्ग है। और इस परिक्रमा मार्ग को हम लोग किसके नाम से जानते हैं? इसको प्रदक्षिणा पथ के नाम से जानते हैं।
किसके नाम से जानते हैं? प्रदक्षिणा पथ के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पे आप लोगों ने स्तूप की आकृति देखी और उसके विभिन्न प्रकार के अंगों को देखा। अब स्पष्ट रूप से आप लोगों के समझ में आ गया होगा। बहुत दिनों तक मैं जब स्टूडेंट के रूप में था, जब हमारा पीटी भी निकल गया था, तब भी इस तरीके से मैं स्तूप को नहीं समझ पाया था। आप सोचिए कि असफल आदमी जब मैदान में आता है तो वो कितना खतरनाक होता है। तो हमारी असफलता से आप लोग सीखिए और आप लोग भी असफल मत बनिए, सफल बनिए। इसी के लिए मैं यहाँ पे आया। अब आगे हम लोग बढ़ेंगे और स्तूप के प्रकार को देखेंगे। पहले स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिए, फटाफट ले लीजिए, प्लीज जल्दी कीजिए। ये मुख्य परीक्षा का भी ये प्रश्न है, ये प्रारंभिक परीक्षा का भी प्रश्न है और आया भी है प्रारंभिक परीक्षा में। तो स्तूप के प्रकार का हम लोग अध्ययन करेंगे। तो स्तूप कुल कितने प्रकार का होता है? तो आप लोग कहेंगे स्तूप कुल चार प्रकार का होता है। कितने प्रकार का होता है भैया? तो कुल चार प्रकार के स्तूप होते हैं। पहले प्रकार के स्तूप को शारीरिक स्तूप, जबकि दूसरे प्रकार के स्तूप को पारिभौगिक स्तूप, तीसरे प्रकार के स्तूप को उद्देशिक स्तूप और चौथे प्रकार के स्तूप को संकल्पित स्तूप कहा गया है। किताबों से नहीं समझ पाएंगे आप जिंदगी में कभी भी, इसलिए पूरी तरीके से अपने अंदर में तन्मयता लाइए और यहाँ पे समझ लीजिए। यहाँ पे कंटेंट भी है, यहाँ पे आप समझ भी सकते हो, यहाँ से आपको क्वेश्चन भी मिल जाएगा। इससे ज्यादा अगर कोई आपको कहता है कि पढ़ने की जरूरत है, आपको ना बाबा ना, ये कम नहीं है, ये बहुत है, इसको संभालना इतना आसान नहीं है। इतने को तो आप संभालिए, पीटी तो क्या, मुख्य परीक्षा तो क्या, इंटरव्यू भी आपका निकल जाएगा। शारीरिक स्तूप, शारीरिक स्तूप किसे कहते हैं? शारीरिक स्तूप उन स्तूपों को कहा जाता है या वैसे स्तूप को शारीरिक स्तूप कहा जाता है जिनके ऊपर महात्मा बुद्ध या बौद्ध धर्म से संबंधित जो आचार्य हैं या महात्मा बुद्ध और बौद्ध आचार्य के जो शारीरिक अवशेष हैं, चाहे वो बाल हुआ, चाहे हड्डी हुई, चाहे वो दांत हुआ, इन सब अवयवों को रखकर, इन सब घटकों को रखकर, इन सब अवशेषों को रखकर अगर किसी के ऊपर स्तूप का निर्माण किया, अगर स्तूप का निर्माण किया जाता है तो उसे शारीरिक स्तूप के नाम से जाना जाता है। यानी इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि जैसे महात्मा बुद्ध भी एक सामान्य पुरुष थे, विशेष हो गए, और जो बौद्ध आचार्य हुए वो भी एक तरीके से विशेष पुरुष हैं, क्योंकि वो सिद्ध पुरुष हैं, उन्हें सत्य का ज्ञान हो गया। तो इनके शरीर के जो अवशेष हैं, चाहे वो बाल हुआ, चाहे वो दांत हुआ, चाहे वो हड्डी हुई, शरीर के अवशेष जो हैं उनको रख दिया शासकों ने और उनके ऊपर स्तूप का निर्माण कर दिया। तो शरीर के अवशेष रखे हैं नीचे पूजा घर में, यानी हर्मिका के क्षेत्र में, इसीलिए इसको किसके नाम से जाना गया? शारीरिक स्तूप के नाम से जाना गया। अब ये जिंदगी में आपको कभी नहीं भूलेगा। यानी शारीरिक स्तूप उन स्तूपों को कहा जाता है जिसमें बुद्ध या उनके प्रमुख शिष्यों के अवशेष रखे जाते हैं। और अवशेषों में क्या रखा जाता है? अस्थियां रखी जाती हैं, दांत रखे जाते हैं और केस रखे जाते हैं। शारीरिक स्तूप उन स्तूपों को कहा जाता है, स्पष्ट रूप से यहाँ पे लिखा गया है, जिसमें बुद्ध और उनके प्रमुख शिष्यों के अवशेष रखे जाते हैं। अवशेषों में तीन अवशेषों के नाम भी बताए आपको। अब ये तैयार हो गया होगा बिल्कुल। जैसे स्तूप के आसपास में जाओ, उसको दिखाया अभी हमने आपको, और वहां पे क्या है, वहां पे जो शारीरिक स्तूप वही स्तूप होगा जो ये चीजें रख के बनाया जाएगा। उसके बाद में जो दूसरा स्तूप है वो पारिभौगिक स्तूप है। पारिभौगिक स्तूप उस स्तूप को कहते हैं जैसे जिन वस्तुओं को महात्मा बुद्ध ने प्रयोग किया, उनके शिष्यों ने प्रयोग किया, अब उन वस्तुओं को लाया शासकों ने और रख दिया, उनके ऊपर स्तूपों का निर्माण कर दिया, इसे क्या कहते हैं? पारिभौगिक स्तूप कहते हैं। पारिभौगिक का मतलब क्या हुआ? पारिभौगिक का मतलब हुआ महात्मा बुद्ध और उनके शिष्यों ने जिन वस्तुओं का उपयोग किया, पारिभोग परिभोग किया, उसको रख के अगर स्तूपों को बनाया जाएगा तो उसे पारिभौगिक स्तूप कहा जाएगा। अब क्या क्या भाई उपयोग किया महात्मा बुद्ध और उनके शिष्यों ने? तो आप कहेंगे कि महात्मा बुद्ध ने एक तो किसका, कमंडल का प्रयोग किया, दूसरे खड़ाऊ का प्रयोग किया, खड़ाऊ तो पहनते थे ना, और किसका प्रयोग किया? भिक्षा पात्र का प्रयोग किया। भिक्षा पात्र कहीं मिल गया। अब बहुत सारे भिक्षा पात्र मिल गए होंगे लोगों को, बहुत सारी खड़ाऊ मिल गई होंगी लोगों को महात्मा बुद्ध की, महात्मा बुद्ध के वस्त्र मिल गए होंगे, उसको रख के स्तूप का निर्माण कर दिया। यहाँ पे लिखा भी है पारिभौगिक वस्तुओं में जैसे भिक्षा पात्र हो गया, जैसे महात्मा बुद्ध का खड़ाऊ यानी चरण पादुका हो गया, इन सब वस्तुओं को रख दिया और उनके स्थान पर स्तूप का निर्माण कर दिया। यानी महात्मा बुद्ध ने जिन वस्तुओं का उपभोग किया उनको रख के अगर स्तूप का निर्माण किया जाता है तो उसे पारिभौगिक स्तूप के नाम से जाना जाता है। देखने में नाम कठिन लग रहा होगा लेकिन आसान बना दिया हमने। आगे उद्देशिक स्तूप, इसके तहत वैसे स्तूप आते हैं जो महात्मा बुद्ध के जीवन में घटी घटनाओं से संबंधित होते हैं। ऐसे स्तूपों में बोध गया, लुम्बिनी वन, सारनाथ, कुशीनगर के स्तूप आते हैं। इसका मतलब क्या है? जैसे महात्मा बुद्ध का जब जन्म हुआ तो जन्म कहाँ हुआ? लुम्बिनी वन में हुआ, तो लुम्बिनी वन में महात्मा बुद्ध के जन्म की घटना घटी। और महात्मा बुद्ध को ज्ञान कहाँ प्राप्त हुआ? बोध गया में प्राप्त हुआ। महात्मा बुद्ध ने पहला उपदेश कहाँ दिया? सारनाथ में दिया। और महात्मा बुद्ध का देहांत कहाँ हुआ? महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ? कुशीनगर में हुआ। तो इन केंद्रों पे जो स्तूप बनाया गया वो किसकी श्रेणी में आते हैं? उद्देशिक स्तूप की श्रेणी में आते हैं। इसके अलावा आप लोग देखेंगे तो जो अंतिम प्रकार का स्तूप है वो संकल्पित स्तूप है, और संकल्पित स्तूप को महात्मा बुद्ध के शिष्यों ने बनवाया, महात्मा बुद्ध के श्रद्धालुओं ने बनवाया। संकल्पित स्तूप का निर्माण महात्मा बुद्ध से संबंधित या बौद्ध धर्म से संबंधित श्रद्धालुओं ने करवाया। ये बौद्ध तीर्थ स्थलों के परिप्रेक्ष्य में पूजा पाठ के लिए बनाए जाते थे। जो बौद्ध तीर्थ स्थल हैं, जो चार तीर्थ स्थल हैं। अब आप लोग देख रहे होंगे तो उद्देशिक स्तूप में और ये जो शारीरिक ये उद्देशिक स्तूप और संकल्पित स्तूप, इसमें आपस में तादात्म्य दिखाई पड़ता होगा। जैसे हमने आपको दो विवाह पढ़ाए थे और दो विवाह में एक विवाह पढ़ाया था आपको ब्रह्म विवाह के रूप में, ब्रह्म विवाह के रूप में, और दूसरा विवाह पढ़ाया था प्रजापत्य विवाह के रूप में। प्रजापत्य, पत्य समझिएगा, पत्य विवाह के रूप में। दोनों विवाह का रूप लगभग लगभग एक जैसा ही था। ब्रह्म विवाह आज भी प्रसिद्ध है, प्रजापत्य विवाह आज भी प्रसिद्ध है। तो नाम क्यों अलग अलग है? थोड़ा सा अंतर है। इन विवाह में होता क्या था कि जो वर पक्ष होता था वो बारात लेके आता था और कन्या को अपने साथ लेके जाता था। लेकिन यह जो विवाह होता था ये वैदिक रीति रिवाज से होता था। पूरी रात तमाम सारे मंत्र वगैरह को करके यह विवाह संपन्न किया जाता था और आज भी वैदिक रीति रिवाज से ही विवाह संपन्न किया जाता है और इसी का नाम है ब्रह्म विवाह। और इसका जो दूसरा रूप आपको मिलता है वो प्रजापत्य विवाह, ये भी वैदिक रीति रिवाज से संपन्न किया जाता है। लेकिन इसमें कन्या पक्ष के परिप्रेक्ष्य में कन्या का पिता वर पक्ष यानी वर को एक चेतावनी देता था। वर का यानी कन्या का पिता वर पक्ष के हाथ में जब अपनी लड़की का हाथ रखता था तो एक चेतावनी इस परिप्रेक्ष्य में देता था, कहता था हमारी कन्या को ले तो जा रहे हो लेकिन इसको संभाल को रखना है। कैसे रखना है? संभाल के रखना है, ध्यान रखना है इस बात का। तो एक चेतावनी जिस विवाह में दी जाती थी वो प्रजापत्य विवाह है। उसी तरीके से ये भी दोनों जो स्तूप हैं ये आपस में तादाद में स्थापित करते हुए दिखाई पड़ रहे हैं, क्योंकि ये भी तीर्थ स्थलों से संबंधित हैं और ये भी तीर्थ स्थलों से संबंधित है। इसमें आपको सारनाथ भी दिया गया है, रुम्मिनदेई भी दिया गया है और ये सब क्या है, ये तीर्थ स्थल है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब हम लोगों ने ये स्तूपों के स्तूपों के प्रकार को हम लोगों ने देख लिया। अब प्रकार के बाद में हम लोग स्तूपों का विकास देखते हैं। महात्मा बुद्ध की मृत्यु के बाद स्तूपों का निर्माण पांचवीं शताब्दी ईसा पूर्व से प्रारंभ हो गया था। जैसे महात्मा बुद्ध की जब मृत्यु हुई थी वो समय था कब? चार सौ तिरासी बीसी का समय था। पाँच सौ तिरसठ बीसी में महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ था। जन्म हुआ था लुम्बिनी वन में और इनको महापरिनिर्वाण प्राप्त हुआ कुशीनगर में। तो चार सौ तिरासी किसका समय काल है? पांचवी शताब्दी ईसा पूर्व का ही तो समय काल है। तो महात्मा बुद्ध की मृत्यु के बाद ही तो स्तूपों का निर्माण शुरू हुआ, उसके पहले नहीं शुरू हुआ था, क्योंकि स्तूप बौद्ध धर्म से संबंधित संरचना है। मौर्य काल में अशोक के समय में स्तूपों का निर्माण ज्यादा पैमाने पे प्रारंभ हो गया था। आप लोग कहिए यह वास्तविक पैमाने पे प्रारंभ हुआ। और मौर्योत्तर काल में बृहत पैमाने पे, बड़े पैमाने पे स्तूपों का क्या हुआ, भारत में विकास हो गया था। विभिन्न स्तूपों को हम लोग देखेंगे, जैसे सांची के स्तूप की हम लोगों ने संरचना देख ली थी और इस सांची के स्तूप के बारे में कुछ प्रमुख बातों को हम लोग जानते हैं। तो सांची कहाँ है? सांची मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश में कहाँ है? तो आप लोग कहेंगे कि सांची कहाँ पे है? मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित है।
ये जो सांची का स्तूप है, इसका खोज करता कौन है? तो इसका खोज करता है प्रोफेसर वाकणकर महोदय। यानी सांची के स्तूप को खोजा किसने था? वाकणकर महोदय ने खोजा था। कब खोजा था? उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में इसको खोजा था। अब यह जो सांची का स्तूप है भैया, इसके दो प्रकार हैं, यानी इसके दो भाग हैं। पहले भाग को हम लोग महास्तूप के नाम से जानते हैं और दूसरे भाग को, और पहले भाग को हम लोग महास्तूप के नाम से जानते हैं और दो अन्य स्तूप हैं। यानी ये जो सांची है, सांची में कुल तीन स्तूप हैं। पहले स्तूप को महास्तूप के नाम से जाना जाता है, जबकि दो जो अन्य स्तूप हैं वो छोटे-छोटे स्तूप हैं। अब ये बात समझिएगा, ये क्वेश्चन के रूप में भी पूछा है, इस अंतर को समझते रहना है आप लोगों को। अब ये जो महास्तूप है, ये है महास्तूप को अशोक ने अपने समय काल में बनाया था। तो अगर आपसे पूछे कि सांची के महास्तूप का निर्माण किसने करवाया, तो अशोक ने करवाया। यानी इसका निर्माणकर्ता कौन है? इसका निर्माणकर्ता अशोक है। अब सांची में तीन स्तूप हैं, एक को महास्तूप कहा गया और दो छोटे-छोटे स्तूप हैं। तो दो जो छोटे-छोटे स्तूप हैं उसका निर्माण शुंग वंश के प्रमुख शासक पुष्यमित्र शुंग ने करवाया था, क्योंकि पुष्यमित्र शुंग ही मौर्य वंश के अंतिम शासक बृहदत्त की हत्या करके भारत में एक नवीन राजवंश की स्थापना करता है, जिसका नाम है शुंग राजवंश। और यह पुष्यमित्र शुंग दो छोटे-छोटे स्तूपों का निर्माण यहीं पे करवाता है, यानी सांची में करवाता है। और ये जो महास्तूप है सांची का, इस महास्तूप की वेदिका जो बनी हुई है, वेदिका अशोक ने जो बनवाया था वो लकड़ी की वेदिका बनवाई थी। ये भी क्वेश्चन UPSC में पूछा है। किसने सांची के महास्तूप की वेदिका को पत्थर की वेदिका से बन, निर्मित किया था, लकड़ी को हटा दिया, पत्थर की बनवा दिया। तो इसी पुष्यमित्र शुंग ने ऐसा काम किया था, जो शुंग वंश का क्या है, शुंग वंश का संस्थापक भी है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। और स्तूपों को हम लोग देखते हैं, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट। और भी स्तूपों को हम लोग देखते हैं।
आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब इसमें एक स्तूप आपके सामने यहाँ पे है, भरहुत स्तूप के रूप में। किसके रूप में है? भरहुत स्तूप के रूप में है। ये भरहुत स्तूप कहाँ स्थित है भैया? तो आप लोग कहेंगे मध्य प्रदेश में स्थित है। और मध्य प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो सतना में स्थित है। सतना जबलपुर के पास में है, इलाहाबाद से भी नजदीक पड़ता है। इसका निर्माण किसने किया? भरहुत के स्तूप का। तो पुष्यमित्र शुंग नामक शुंग वंश के शासक ने किया था, जिसे कुछ लोग क्या कहते हैं, शुंग को कट्टर बौद्ध कहते हैं, कट्टर बौद्ध, यानी बौद्ध धर्म से संबंधित या बौद्ध धर्म को समाप्त करने वाला कहते हैं। अब आप देखो, अगर बौद्ध धर्म को ये समाप्त करता तो ये स्तूपों का निर्माण क्यों करवाता? यानी कि ये कैसा शासक है? है तो ये ब्राह्मण, लेकिन धर्म निरपेक्ष शासक है ये। इसको 1873 में अलेक्जेंडर कनिंघम ने खोजा था। जो भरहुत का स्तूप है उसको बनवाया किसने? पुष्यमित्र शुंग नामक शुंग वंश के शासक ने बनवाया। ये कहाँ स्थित है? तो मध्य प्रदेश के सतना जिले में स्थित है। इसको खोजा किसने? इसको अलेक्जेंडर कनिंघम नामक पुरातत्वविद ने खोजा। कब खोजा? 1873 में खोजा। 1873 में इसको खोजा था। आगे यह इंपॉर्टेंट बहुत ज्यादा स्तूप है, क्योंकि ये जो अमरावती है ये आंध्र प्रदेश की राजधानी के रूप में इसका विकास किया जा रहा है, इस परिप्रेक्ष्य में ये इंपॉर्टेंट भी है। तो अमरावती स्तूप कहाँ है? तो मध्य प्रदेश, ओ आंध्र प्रदेश में है। और ये किस नदी के किनारे है? तो आप लोग कहेंगे कि यह कृष्णा नदी के किनारे है। प्राचीन भारत में तमाम सारे साहित्य हैं और प्राचीन भारत में साहित्यों में इस अमरावती को धान्य कटक के नाम से भी जाना जाता है। यह भी UPSC में दो तीन बार इस क्वेश्चन को पूछा है कि अमरावती को किस नाम से जाना जाता है, तो धान्य कटक के नाम से इसको जाना जाता है। अमरावती आंध्र को आंध्र प्रदेश की राजधानी के रूप में विकसित किया जा रहा है, इसलिए ये स्तूप करंट के परिप्रेक्ष्य में भी इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसको कर लेना है। दूसरे सारनाथ जो वाराणसी में है। सारनाथ में आप लोग देखेंगे तो इस सारनाथ में दो स्तूप हैं। कोई जानता नहीं होगा, जैसे जानते होंगे लोग सारनाथ में सारनाथ का स्तूप हो गया, लेकिन यहाँ पे दो स्तूप हैं। अब दोनों स्तूपों का निर्माण देखो अलग अलग समय काल में अलग अलग वंश के शासकों ने करवाया था। इसमें जो एक स्तूप है इसको धर्मराजिका स्तूप के नाम से जाना गया और इसका निर्माण किसने करवाया था? अशोक ने करवाया था। वही जो हमने आपको दिखाया उसका निर्माण है अशोक ने करवाया। उसे धर्मराजिका स्तूप कहा जाता है। उसका वास्तविक नाम क्या है? धर्मराजिका स्तूप। इसके अंतर को समझते रहिएगा।
इसमें जो धमेख स्तूप है, धमेख स्तूप ये गुप्त काल में बना था। ये स्पष्ट हमें नहीं इसका वो मिलता कि किसने वास्तव में इसको बनवाया था, लेकिन गुप्त शासकों ने इसको बनवाया था। इसके बाद में एक अन्य स्तूप है जो आंध्र प्रदेश में ही है, आंध्र प्रदेश के नागार्जुनी कोंडा की पहाड़ी पर स्थित है और इसका नाम नागार्जुनी कोंडा ही है। इस स्तूप का निर्माण किसने करवाया? इक्ष्वाकु वंश के शासकों ने इसका निर्माण करवाया था और इक्ष्वाकु वंश का जो प्रसिद्ध शासक था और इस वंश का जो संस्थापक था उसका नाम क्या था? उसका नाम था श्री शांतमूल। क्या नाम था भैया? श्री शांतमूल इसका नाम था। तो इसी ने इस स्तूप को बनवाया होगा, क्योंकि यही एक शासक और संस्थापक दोनों था और प्रसिद्ध भी था। बाकी इक्ष्वाकु वंश में किसी शक्तिशाली शासक का नाम नहीं मिलता, लेकिन आपसे पूछेगा, कई बार पूछा भी है, इक्ष्वाकु वंश की स्थापना किसने की थी, तो आप लोग कहेंगे कि श्री शांतमूल ने इक्ष्वाकु वंश की क्या की थी? स्थापना की थी। आगे बढ़ते हैं, मौर्यकालीन गुफा स्थापत्य का अध्ययन करते हैं। जैसे स्तूप स्थापत्य हो गया, अब गुफा स्थापत्य की तरफ हम लोग चढ़ते हैं। जैसे मौर्य काल में जो कई पहाड़ियां हैं, चाहे वो नागार्जुनी कोंडा की पहाड़ी हो, चाहे वो बराबर की पहाड़ी हो, तो नागार्जुनी कोंडा की पहाड़ी आप लोगों ने देखा ही कि कहाँ थी, आंध्र प्रदेश में थी। तो बराबर की पहाड़ी कहाँ थी? बराबर की पहाड़ी बिहार में थी, आज भी है। अब पहाड़ियों को काटकर, पहाड़ियों का मतलब पत्थरों को काटकर मौर्य काल में तमाम सारी गुफाओं का निर्माण करवाया गया और गुफाओं में एक तरीके से बौद्ध भिक्षु रहते थे, जैन भिक्षु रहते थे और बड़े-बड़े आचार्य और ऋषि मुनि भी गुफाओं में रहते थे। जैसे आजकल के जो नागा तमाम सारे संत हैं, आप लोग देखते होंगे कि इस समय इलाहाबाद में संगम चल रहा है तो वहां पे दिख जाते हैं, महा यानी कुंभ चल रहा है और महाकुंभ में और ज्यादा दिखते हैं, तो वो सब पहाड़ियों में छुपे हुए होते हैं, तमाम सारी गुफाएं हैं, कंदराएं हैं, वहां पे वो बैठे हुए हैं, उनको देश दुनिया से कोई मतलब नहीं है, राम राम सीताराम ये सब करते हैं। और मुझे ये लगता है कि शायद दुनिया को या देश को वही चला रहे हैं। हम लोग तो स्वार्थी हैं। तो गुफा स्थापत्य के बारे में आप लोग देखेंगे तो गुफा स्थापत्य के रूप में आपको चैत्य भी मिलेगा और विहार भी मिलेगा। विहार मुख्यतया बौद्ध धर्म और जैन धर्म से संबंधित है और जैन भिक्षु यहाँ पे क्या रहते हैं और बौद्ध भिक्षु यहाँ पे रहते हैं। ये एक, एक तरीके से क्या है, बिहार और चैत्य चैत्य तो आप लोगों ने देखा कि प्रार्थना कक्ष है, लेकिन बिहार मुख्यतया क्या है? आवासीय कक्ष है। जैसा कि ये जो चैत्य है, इसके बारे में आप लोग देख लीजिए, समझ लीजिए, इसके अंतर को जल्दी से आप लोग स्पष्ट नहीं कर पाओगे किताबों के माध्यम से। तो ये जो चैत्य की संरचना होती है बिहार के अंदर ही होती है और बिहार में प्रार्थना कक्ष को जहाँ पे भगवान यानी महात्मा बुद्ध और महावीर स्वामी के लिए उनके शिष्य प्रार्थना करते थे, उसे किसके नाम से जाना गया? चैत्य के नाम से जाना गया। और इसका यानी चैत्य का जो आकृति होती थी, जो स्वरूप होता था, जो संरचना इसकी होती थी, वह चतुष्कोणीय होती थी। कैसी इसकी संरचना होती थी? चतुष्कोणीय इसकी संरचना होती थी। आगे बढ़ते हैं। आगे आप लोग बढ़ेंगे तो ये पाएँगे कि ये जो गुफा स्थापत्य हैं, इनमें कुछ गुफाओं के नाम आपको पढ़ना है, इनको याद भी रखना है। ये पूछी भी जाती हैं गुफाएँ। तो अशोक द्वारा बनवाई गई गुफाओं को सबसे पहले हम लोग देखेंगे। तो अशोक ने बराबर की पहाड़ी जो बिहार में स्थित थी, यहाँ पे तीन गुफाओं का निर्माण करवाया था। तीन गुफाओं में जो पहली गुफा है उसका नाम है सुदामा गुफा, दूसरी कर्ण चौपार गुफा, तीसरी विश्व झोपड़ी गुफा। इन तीन गुफाओं में क्वेश्चन कैसे बनेगा? जैसे क्वेश्चन यहाँ से बनाएगा, अशोक ने किस गुफा का निर्माण नहीं करवाया था और एक गुफा उठा के यहाँ पे रख दिया, और किस गुफा का निर्माण नहीं करवाया? गोपी का निर्माण नहीं करवाया। तो गोपी का निर्माण किसने करवाया? अशोक के पौत्र ने करवाया। तो अशोक का पौत्र कौन है? तो आप कहेंगे दशरथ है। लेकिन दशरथ ने इस गुफा का निर्माण बराबर की पहाड़ी पर नहीं करवाया, फिर कहाँ करवाया? तो आप लोग कहेंगे कि नागार्जुनी पहाड़ी पर करवाया। और नागार्जुनी पहाड़ी कहाँ स्थित है? आंध्र प्रदेश में स्थित है। और आंध्र प्रदेश में तीन गुफाओं का निर्माण करवाया। पहली का नाम है गोपी, दूसरी का नाम है बडविका। कई बार इसका नाम क्या मिलता है बडविका का? बडथिका भी इसका नाम मिलता है। इसका नाम क्या मिलता है? बडथिका भी इसका नाम मिलता है। और एक और गुफा है, इसका नाम है लोमर्षि गुफा। और इसको एनसीईआरटी में दिया हुआ है, इसके चित्र को दिया हुआ है गुफा को। एक छोटा सा गेट दिखा हुआ है, उस पे लोमर्षि ऋषि खड़े हुए हैं और एंट्री कर रहे हैं इस गुफा के अंदर में। और ऊपर बड़ी बड़ी सी पहाड़ी, उसके अंदर में क्या किया, गुफाओं को काट दिया गया और रहने के लिए बना दिया गया। इसी को गुफा स्थापत्य के नाम से जाना गया। और इन सब गुफाओं को एक तरीके से अशोक ने भी और दशरथ ने भी किसको दे दिया था? आप लोग कहेंगे कि जो आजीवक धर्म के अनुयायी थे या आजीवक धर्म के जो संत थे, इन लोगों को रहने के लिए दान में दिया दे, दे दिया था। तो आजीवक धर्म या संप्रदाय का संस्थापक कौन था? तो आजीवक धर्म या संप्रदाय का संप्रदायक संस्थापक मक्खली गोसाल था। कौन था? मक्खली गोसाल था। इसी के संतों को दे दिया था इन लोगों ने रहने के लिए इन गुफाओं को। ये भी इंपॉर्टेंट है, आजीवकों को दे दिया था। ठीक, आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे की इतिहास को, आगे के स्थापत्य को हम लोग देखते हैं। गुप्तकालीन स्थापत्य पर हम लोग पहुंच चुके हैं। मौर्यकालीन स्थापत्य आप लोगों के सामने समाप्त हो चुका है। मौर्यकालीन स्थापत्य के बाद में हम लोग गुप्तकालीन स्थापत्य पर पहुंच चुके हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है गुप्तकालीन स्थापत्य, इसको हम लोग पढ़ते हैं। मौर्य काल में जिस गुफा स्थापत्य का कार्य प्रारंभ हुआ था उसका विकास या उसका चरमोत्कर्ष या उसका स्वर्ण युग आपको गुप्त काल में देखने को मिलता है। एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट, चलिए जल्दी कीजिए। ओके, मौर्य काल में जिस गुफा स्थापत्य का विकास अशोक ने प्रारंभ किया उसका विकास उसके पौत्र दशरथ ने किया, लेकिन उसका चरमोत्कर्ष मौर्य काल में नहीं आया। तो उसका चरमोत्कर्ष किस युग में दिखाई पड़ता है? इसी गुप्त काल में दिखाई पड़ता है। इस काल में अजंता है, एलोरा है, बाघ है, इन सब की गुफाओं का निर्माण किया गया। एक एक गुफाओं का अध्ययन हम लोग करेंगे, चिंता मत कीजिए। और गुप्त काल में गुफा स्थापत्य में एक नई विशेषता हमें देखने को मिलती है और ये भित्ति स्थापत्य के रूप में देखने को मिलती है। भित्ति स्थापत्य का मतलब क्या है? जो गुप्तकालीन गुफा क्षेत्र थे या गुफा स्थापत्य थे, उनकी दीवारों पे तमाम सारे चित्र को बनाया गया, उनको तमाम सारे रंगों से रंगा गया। इसी को किसके नाम से जाना गया? भित्ति स्थापत्य के नाम से जाना गया। ठीक, गुफा स्थापत्य में भित्ति स्थापत्य के उदाहरण अजंता और एलोरा में आपको देखने को मिलते हैं। अजंता और एलोरा में आपको देखने को मिलते हैं। ये जो अजंता है और एलोरा है दोनों महाराष्ट्र में स्थित हैं। इसके व्यापक इतिहास का अध्ययन बस थोड़ी देर में ही आप लोगों के सामने करेंगे, जो काफी इंपॉर्टेंट है और यहाँ से क्वेश्चन भी बहुत पूछता है, हर साल लगभग एक क्वेश्चन पूछ लेता है। गुफा स्थापत्य में फ्रेस्को एक नई तकनीकी आ रही है। फ्रेस्को, फ्रेस्को का मतलब क्या है? फ्रेस्को का मतलब यह है कि जैसे मान लो ये एक दीवार है, अब इस दीवार पे प्लास्टर का क्या चढ़ा दिया गया, एक लेप चढ़ा दिया गया। और प्लास्टर का जो लेप है पहले गीला चढ़ाया जाएगा और धीरे-धीरे क्या होगा, धीरे-धीरे उस पर तमाम सारी आकृति, तमाम सारी संरचना बना दिया जाएगा और जो सूख जाएगा तो वो संरचना उभर के आपके सामने आ जाएगी और पक्की हो जाएगी। तो यानी गीले प्लास्टर पे जो अलंकरण की संरचना बनाई जाती है उसको फ्रेस्को विधि या फ्रेस्को विधि के नाम से उसको जाना गया। और इस विधि का विकास मौर्य काल में नहीं हुआ था। मौर्य काल की ये विशेषता नहीं है, गुप्त काल की ये विशेषता है। यानी गुप्त काल में जो गुफा स्थापत्य प्रारंभ हुआ उसकी विशेषता को हम लोग पढ़ रहे हैं। आगे इस पद्धति में चट्टान की सतह पर गोबर, ध्यान दीजिएगा, इस पद्धति में चट्टान की सतह पर गोबर, भूसी और चूने का क्या किया जाता था? चूने का लेप किया जाता था, चूने के प्लास्टर का लेप किया जाता था इसी सतह पर। किसका? गोबर का। किसका? भूसी का। किसका? प्लास्टर का। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अब सबसे पहले आप लोगों के सामने अजंता की गुफा है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से। ओके, तो अजंता की गुफा कहाँ स्थित है? तो अजंता की गुफा औरंगाबाद में स्थित है। और औरंगाबाद का जो वर्तमान में डीएम है वो आपके प्रतापगढ़ का ही तो है। बहुत सारे डीएम, बहुत सारे आईपीएस के रूप में महाराष्ट्र में पड़े हुए हैं, सूरत में सब पड़े हुए हैं, बड़ौदा में सब पड़े हुए हैं, बहुत आईएएस आईपीएस उधर सब पड़े हुए। अभी एक दिन पहले ही बिहू, बिहू का जो त्योहार होता है, फेस्टिवल होता है, वो असम में मनाया जाता है बड़े अच्छे तरीके से। तो वहाँ पे एक लड़का पोस्टेड है आईपीएस के रूप में, वो गाने के रूप में क्या होता है वहाँ पे, तो क्या होता है जैसे हम लोग होली जलाते हैं उस तरीके से वहाँ पे तमाम सारे वो रखते हैं और उसको जलाते हैं और बड़े अच्छे अच्छे पकवान बनाते हैं और नए नए वस्त्र भी वो लोग बनाते हैं। और क्या करते हैं, बड़े बड़े ढोल को लेके क्या करेंगे, नाच करेंगे, गाना करेंगे। बड़ा अच्छा उसने वीडियो भेजा है, आईपीएस है वहां पे। तो ये कहाँ पे स्थित है अजंता की गुफा? तो आप कहेंगे कि ये औरंगाबाद में स्थित है। और औरंगाबाद कहाँ है? तो महाराष्ट्र में है। और औरंगाबाद में कहाँ स्थित है? तो औरंगाबाद में एक नदी है और उस आज भी है नदी, बघोरा नदी। कौन सी नदी है? ये आपके लिए नया फैक्ट है। बघोरा नदी के किनारे यह औरंगाबाद यानी अजंता की गुफा स्थित है। अब हमने आपको बताया कि तमाम सारे उसको काट के गुफा स्थापत्य का निर्माण किया गया, गुफाओं को काट के यानी चट्टानों को काट के किसका निर्माण किया गया? गुफाओं का निर्माण किया गया मौर्य काल में भी और गुप्त काल में भी।
अब यहाँ पे आपको एक पहाड़ी के रूप में सह्याद्री पर्वतमाला या पहाड़ी नजर आ रही होगी। तो ये है जो अजंता की गुफा है, ये इसी पर्वतमाला के ऊपर है। और आपने देखा जो अशोक की गुफा थी वो भी बराबर की पहाड़ी पर थी, और उसके पुत्र जो दशरथ की गुफा थी वो भी किसके ऊपर थी, वो भी किसके अंदर थी, ऊपर नहीं अंदर थी। तो वो भी आप लोग देखे होंगे, तो वो नागार्जुनी पहाड़ी के उस पे थी। ये कहाँ पे है? ये सह्याद्री पर्वतमाला पे है। ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है कि जो अजंता की गुफा है वो किस पहाड़ी पर है। सह्याद्री भी आपको दे दिया, सतपुड़ा पर्वतमाला आपको दे दिया, विंध्य पर्वतमाला भी आपको दे दिया, आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो इसीलिए हमने इसको यहाँ पे रखा है और इस क्वेश्चन को आप लोग ही करेंगे, एक लाख बच्चों में से आप लोग ही इसको करेंगे। सामान्य स्टूडेंट इसको जानेगा ही नहीं, चूंकि ये पढ़ाया ही नहीं जाता है। तो इसको आप लोग जान गए। यहाँ की जो गुफाओं का विकास है वो 200 ईसा पूर्व से लेके सातवीं शताब्दी तक हुआ था, सातवीं शताब्दी ईस्वी तक हुआ था। यानी यहाँ पे जो हमें केव्स यानी गुफाओं का साक्ष्य मिलता है वो 200 ईसा पूर्व से इसका निर्माण कार्य प्रारंभ हुआ और कई शताब्दियों तक यहाँ पे शासकों ने गुफाओं का निर्माण और खास करके सातवीं शताब्दी ईस्वी तक यहाँ पे शासकों ने निर्माण करवाया था। इसको बताएंगे भी अभी, आप देखिएगा। यहाँ के जो स्थापत्य संबंधी चित्र हैं वो किससे संबंधित हैं? तो ब्राह्मण धर्म से संबंधित हैं, यानी हिंदू धर्म से संबंधित हैं। और हिंदुओं का दो धर्म इस समय और दो संप्रदाय ज्यादा चल रहा है, जिसका नाम है शैव और वैष्णव। यानी शैवों से भी संबंधित हैं और वैष्णव भी से भी संबंधित हैं, और ये बौद्ध धर्म से भी संबंधित हैं। बौद्ध धर्म की दो शाखाएं हीनयान और महायान। आपसे क्वेश्चन पूछेगा किससे संबंधित हैं, तो आप लोगों को उत्तर देना है कि यह महायान से संबंधित है। किससे संबंधित है भैया? महायान से संबंधित है। लेकिन ब्राह्मण धर्म में शैव और वैष्णव दोनों से संबंधित है। आगे यहाँ की गुफाओं की एक एक श्रृंखला मिली है। यहाँ गुफाओं की एक क्या मिली हुई? श्रृंखला मिली हुई है। और यहाँ से कुल 29 गुफाओं का साक्ष्य मिलता है। कुल कितनी गुफाओं का साक्ष्य मिलता है? कुल 29 गुफाओं का साक्ष्य है यहाँ से, यानी अजंता से मिलता है। लेकिन वर्तमान में अगर आप लोग देखोगे तो कुल एक, दो, नौ, दस, सोलह, सत्रह, उन्नीस, यानी कुल सात गुफाएं ही मिलती हैं। कुल कितनी गुफाएं मिलती हैं? कुल सात गुफाएं ही मिलती हैं। और ये देख लो, हमने आपको बता दिया, एक, दो, नौ, दस, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, हाँ सोलह, सत्रह और उन्नीस, अट्ठारह नहीं।
यानी अजंता में कुल 29 गुफाओं का साक्ष्य हमें मिलता है, लेकिन 29 गुफाओं में वर्तमान में कुल सात ही बची हुई हैं, जबकि अन्य नष्ट हो गई हैं। कितनी बची हुई हैं? कुल सात गुफाएँ ही बची हुई हैं, बल्कि अन्य नष्ट हो गई हैं। इसमें गुफा नंबर एक, गुफा नंबर दो, गुफा नंबर नौ, गुफा नंबर दस, गुफा नंबर सोलह, गुफा नंबर सत्रह, एक छोड़िए। अब आइए उन्नीस पे। तो कुल सात गुफा चित्र आज भी मिलते हैं, आज भी मिलते हैं। आगे आगे हम लोग देखते हैं, इन सातों गुफाओं को हम लोग देखते हैं, इन सातों गुफाओं को हम लोग देखते हैं। सातों गुफाओं में जो एक नंबर की गुफा यहाँ पे दिख रही है और दो नंबर की गुफा आपको दिख रही है, उसका निर्माण चालुक्य वंशीय शासक ने करवाया था और इसका शासक का नाम था पुलकेशिन द्वितीय। अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि जो अजंता में एक नंबर की गुफा है, दो नंबर की गुफा है, क्या यह सबसे प्राचीन गुफा है? तो आप कहिए नहीं। क्यों? क्योंकि इसको चालुक्य वंशीय शासक बनवा रहा है, यानी एक राजपूत शासक बनवा रहा है, यानी पूर्व मध्य काल का एक शासक बनवा रहा है। जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया था कि इसका निर्माण शासकों ने 200 ईसा पूर्व से प्रारंभ किया और 700 ईस्वी तक इसका निर्माण करवाया था। इसके बाद में जो नौ नंबर की गुफा है और जो दस नंबर की गुफा है, यहाँ पे स्पष्ट रूप से आपको दिख रहा होगा, इसका निर्माण किसने करवाया था? वाकाटक वंश के शासकों ने करवाया था। और वाकाटक वंश का अगर आप लोगों से संस्थापक पूछे तो आप लोग क्या बताओगे? वाकाटक वंश का संस्थापक कौन था और किस काल में यह वंश था? तो आप लोग कहेंगे कि इस वंश का उल्लेख हमें किस काल में मिलता है? मौर्योत्तर काल में मिलता है। तो मौर्योत्तर काल में कुछ विदेशी हैं और कुछ स्वदेशी हैं, और स्वदेशी में से एक वाकाटक है, और वाकाटक वंश का जो संस्थापक है उसका नाम क्या है? उसका नाम आप लोग बताइए जल्दी से, मैं संकेत दे रहा हूं, बताइए जल्दी से। उसका नाम है विंध्य शक्ति। क्या नाम है भैया? इसका नाम है विंध्य शक्ति। यानी वाकाटक इस डायनेस्टी को एस्टाब्लिश किसने किया? तो विंध्य शक्ति इसका क्या है? संस्थापक है, इसने बनवाया था। अब बात आती है 16 नंबर की, बात आती है 17 और बात आती है 19 नंबर की। तो इन गुफाओं का निर्माण किसने करवाया था? गुप्त वंश के शासकों ने करवाया था। एक दो नंबर की गुफा पुलकेशिन द्वितीय, नौ दस नंबर की गुफा वाकाटक, और ये 16, 17 और 19 नंबर की गुफा गुप्त काल की है। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है।
आगे भैया, अब आइए देखते हैं कि इन गुफाओं में किन किन बातों का विवरण मिलता है। इसको हम लोग देखते हैं, विवरण किन किन बातों का यहाँ पे मिलता है, इसको हम लोग देखते हैं। तो इसमें जो 16 नंबर की गुफा है, जिसका निर्माण गुप्तों के समय में हुआ था, इसके चित्र अत्यंत प्रसिद्ध हैं और इसमें जो सबसे प्रसिद्ध चित्र है वह मरणासन्न राजकुमारी का चित्र अत्यंत प्रसिद्ध है। एक राजकुमारी है जो अत्यंत मरणासन्न स्थिति में है और उसको चारों तरफ से बहुत सारे लोग घेरे हुए हैं। ऐसे में कुछ लोग वियोग यानी विरह की स्थिति में हैं, कुछ लोग परेशान की स्थिति में हैं, परेशान हैं कि भाई राजकुमारी है और बिल्कुल लगभग लगभग उसके प्राण पखेरु उड़ने वाले। तो अगर आपसे पूछ ले ये जो मरणासन्न राजकुमारी का चित्र है ये किसका प्रतिनिधित्व करता है और उसमें विकल्प में करुणा दिया रहे या दया दिया रहे तो किसका प्रतिनिधित्व करता है, तो यह चित्र यानी मरणासन्न राजकुमारी का चित्र अपने दया और अपने करुणा की भावना के कारण भारतीय इतिहास में अत्यंत प्रसिद्ध है। इसके कारण दया और करुणा की भावना के कारण अत्यंत प्रसिद्ध है। लोग मोह दिखा रहे हैं, लोग प्यार दिखा रहे हैं, लोग दया दिखा रहे हैं कि भाई महारानी है, लोग करुणा मोहब्बत किसके प्रति, मरणासन्न राजकुमारी के प्रति। इसमें सत्रहवीं जो गुफा है जिसको गुप्तों ने बनवाया था, इसको किसके नाम से जाना गया? इसको चित्रणशाला के नाम से जाना गया। किसके नाम से जाना गया? चित्रणशाला के नाम से जाना गया। क्यों चित्रशाला इसे क्यों कहा गया? क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे चित्र बने हुए मिलते हैं और चित्रणशाला इसलिए कहा गया क्योंकि इसमें महात्मा बुद्ध से संबंधित चित्र बने हुए मिलते हैं। महात्मा बुद्ध का जन्म कैसे हुआ ये इसमें दिखाया गया है। महात्मा बुद्ध ने गृह त्याग कैसे किया, बड़े अच्छे से इसमें अंकन किया गया है। महात्मा बुद्ध रथ पे सवार हो रहे हैं, उनका जो सारथी चाण है या चान है वो उनको छोड़ने के लिए ले जा रहा है। महात्मा बुद्ध ने जो तपस्या की उसको दिखाया हुआ है। इन सारे चित्रों का यहाँ पे और इनके महाभिनिष्क्रमण वही गृह त्याग का भी इसमें अवलोकन मिलता है। महान परिनिर्वाण का भी इसमें है। इसमें महात्मा बुद्ध की पत्नी यशोधरा और उनके बेटे राहुल का भी अंकन है। तो यह किसका प्रतीक है, किसका सिंबल है? प्रेम का यानी सौहार्द का प्रतीक है। माता और शिशु के प्यार का भी चित्र यहीं पर चित्रणशाला में यानी सत्रहवें नंबर की गुफा में बना हुआ मिलता है। ये सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे, बहुत इंपॉर्टेंट है।
इसके अलावा 19वें नंबर की अगर हम लोग गुफा की बात करें तो यहाँ आप लोग देखेंगे तो इस गुफा में नागवंश की राजकुमारी है, इसका नाम है कुबेर नागा। इस कुबेर नागा से गुप्त वंशीय शासकों ने क्या किया था, अपना विवाह किया था। यहाँ पे इस राजकुमारी का चित्र भी बना हुआ है। इसके अलावा अजंता में कुल पाँच, अब यहाँ पे जो चित्रकारी की गई, यहाँ पे जो गुफा स्थापत्य बनाया गया है, इसका निर्माण किया गया, इसमें कुल पाँच रंगों का प्रयोग किया गया है। मेरी तरफ देखिए, आपको याद हो जाएगा। इसमें विकल्प में आपको देगा कि पाँच प्रकार के रंगों में आपको पीला रंग देगा। पीला रंग का प्रयोग इसमें नहीं किया गया है, ध्यान रखिएगा। काले रंग का प्रयोग किया गया है, लेकिन कारे के परिप्रेक्ष्य में भूरा भी लिखा हुआ आता है, तो एक रंग आपको मिला काला या भूरा, दूसरा रंग मिला सफेद, तीसरा हरा, चौथा लाल, पांचवा नीला। कितने रंग मिले? लाल मिला, हरा मिला, नीला मिला, सफेद मिला और भूरा या काला। यहाँ पे काला भी आप लोग लिख लेना, भूरा या काला रंग का भी यहाँ के आ, गुफा स्थापत्य के निर्माण में प्रयोग किया गया था। आगे अब बात आती है कि ये जो अजंता का स्थापत्य है या अजंता की गुफा है, तो इसको खोजा किसने, ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछा है, वन लाइनर क्वेश्चन है ये। अजंता की खोज किसने की थी? 1819 में जेम्स अलेक्जेंडर महोदय ने इसकी खोज थी, खोज की थी। ये एक विदेशी पुरातत्वविद था, इसी ने इसको खोजा था, 1819 ईस्वी में खोजा था। आगे बढ़ते हैं भैया हम लोग। अब एलोरा का गुफा स्थापत्य पढ़ते हैं। एलोरा भी कहाँ स्थित है? महाराष्ट्र के औरंगाबाद में ही स्थित है और सह्याद्री की पहाड़ी पर ही स्थित है। उसी को काट के इसको बनाया गया था, एलोरा को भी। और यह अजंता की गुफा से लगभग, इसको 100 कर लीजिएगा, लगभग 100 किलोमीटर दूर स्थित है। 100 कर लीजिएगा इसको, 100 किलोमीटर दूर स्थित है। यहाँ के जो चित्र बने हुए हैं वो पांचवी सदी से लेकर ग्यारहवीं शताब्दी तक बने हुए हैं। पांचवी सदी से लेकर ग्यारहवीं सदी तक के चित्र यहाँ पे मिलते हैं। यहाँ की गुफाएँ किससे संबंधित है? देखो, जो अज, अजंता की गुफा थी वो हिंदू और बौद्ध धर्म से संबंधित थी और ये तीन धर्मों से संबंधित हैं। हिंदुओं से भी संबंधित हैं, बौद्धों से भी संबंधित हैं और जैनियों से भी संबंधित हैं। और अजंता के अलावा यहाँ पे आप लोगों को दिख रही होंगी कुछ ज्यादा ही गुफाएँ, चौंतीस गुफाएँ, जबकि अजंता में कितनी थी? उनतीस थी, कुल सात ही थी वैसे वास्तव में, लेकिन यहाँ चौंतीस गुफाओं का साक्ष्य मिलता है। अब एक नंबर से लेके बारह नंबर की जो गुफा है वो संबंधित है महात्मा बुद्ध और बौद्ध धर्म से, और तेरह नंबर से लेके उनतीस नंबर की जो गुफा है वो हिंदू धर्म में ब्राह्मण, हिंदू धर्म या ब्राह्मण धर्म से संबंधित है। और तीस नंबर से लेके चौंतीस नंबर की जो गुफा है वो जैनियों से संबंधित है, और जैनियों की श्वेतांबर शाखा से नहीं संबंधित है, दिगंबर शाखा से संबंधित है। दिक धन अंबर, दिगंबर, दिशाएँ ही जिसका वस्त्र हो। ये लोग यहाँ के जो जैन भिक्षु होते थे ये निर्वस्त्र रहते थे, खुले आसमान के नीचे रहते थे, निर्वस्त्र। चौंतीस गुफाएँ हो गई, ये कई बार पूछा हुआ है, इसलिए इसका स्क्रीनशॉट जल्दी से ले लीजिए। आगे बढ़ते हैं हम लोग। चलिए अब ये जो एलोरा की गुफाएँ हैं इनकी कुछ बातों को हम लोग देखते हैं। इसमें जो गुफा संख्या दस है इसे विश्वकर्मा गुफा या बढ़ई गुफा के नाम से जाना जाता है। जो गुफा संख्या दस है इसको विश्वकर्मा गुफा या बढ़ई गुफा के नाम से जाना जाता है। जो गुफा संख्या पंद्रह है इसमें जो सबसे प्रसिद्ध मंदिर है उसे दशावतार मंदिर के नाम से जाना जाता है। जो गुफा संख्या सोलह है इसमें कैलाश मंदिर है। और इस, अब देखो आपसे क्वेश्चन पूछेगा एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण किसने करवाया? आप लोग कहेंगे किसने करवाया? कृष्ण प्रथम ने इसका निर्माण करवाया था। ये कृष्ण प्रथम कौन था? तो आप लोग कहेंगे यह राष्ट्रकूट वंश का शासक था। ये राष्ट्रकूट वंश का शासक था कौन? कृष्ण प्रथम। आपसे पूछा जाएगा कि ये जो आ, कैलाश मंदिर है कहाँ स्थित है? तो एलोरा में स्थित है। किसने बनवाया? राष्ट्रकूट शासकों ने बनवाया। किसने बनवाया? कृष्ण प्रथम ने बनाया, द्वितीय ने नहीं, ये भी ध्यान रखना है। इसके बाद में गुफा संख्या जो 21 है उसमें रामेश्वरम का मंदिर अत्यंत प्रसिद्ध है।
इसके अलावा गुफा संख्या जो 32 है उसमें उमड़ते घुमड़ते बादल का चित्र अत्यंत प्रसिद्ध है। यानी आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि इन गुफाओं में से किसमें प्रकृति का वास्तविक चित्रण किया गया है, चित्रण किया गया है, इसमें प्रकृति का चित्रण मिलता है, तो आप लोग कहेंगे कि इसी में मिलता है, यानी गुफा संख्या 32 में मिलता है। आगे बढ़ते हैं भैया, एक और गुफा है और इसका नाम है बाघ की गुफा। तो ये जो बाघ की गुफा है ये कहाँ पे स्थित है? तो आप कहेंगे ये मध्य प्रदेश के धार में विंध्याचल पर्वत को काट के इसको बनाया गया था। कहाँ पे स्थित है? धार जिले में स्थित है। और धार जिला कहाँ है? मध्य प्रदेश में है। ये ग्वालियर के पास में ही धार जिला है, वहीं पे ये स्थित है। विंध्य पर्वत श्रेणी को काट के इसको बनाया गया था। इसको किसने खोजा? इसको 1818 में डंजरफील्ड महोदय ने इसकी खोज की थी। इसकी बाघ की गुफा की, जो मध्य प्रदेश के धार जिले में स्थित है। अब इसका विषय क्या है? जैसे एलोरा का विषय क्या था? एलोरा का विषय आप लोगों ने देखा होगा तो बौद्ध धर्म, जैन धर्म, ब्राह्मण धर्म तीनों था। अजंता का विषय बौद्ध धर्म था और ब्राह्मण धर्म था, और इसका विषय आपको केवल और केवल बौद्ध धर्म ही मिलेगा। ये भी पूछा है क्वेश्चन। और लौकिक विषयों से भी संबंधित है, यानी जादू टोना टोटका औषधि वगैरह का भी इसमें चित्र बनाया गया है। यहां हमें कुल कितनी गुफाओं का साक्ष्य मिलता है? कुल 9 गुफाओं का साक्ष्य मिलता है। अजंता में कितना मिला? कुल 29 मिला, 7 जिंदा हैं। एलोरा में 34 और इस बाघ में कुल 9 गुफाओं का साक्ष्य मिला। ये गुफा बघनी नदी के किनारे स्थित है। किसके किनारे? बाघिनी नदी के किनारे स्थित है, धार जिले में। कौन सी गुफा? बाघ की गुफा। यहाँ पर गुफा संख्या 4 का चित्र अत्यंत दर्शनीय है, यह अत्यंत प्रसिद्ध है। इसको हम लोग रंग महल के नाम से जानते हैं। रंग महल में आप लोग देखेंगे कि सुंदर अधोवस्त्र धारण किए हुए कई नर्तकियों का चित्र अत्यंत प्रसिद्ध है। इसमें रंग महल इसे इसीलिए कहा गया है कि इसमें सुंदर अधोवस्त्र धारण किए हुए, यानी नीवी वस्त्र, आप लोगों को याद आ रहा है नीवी वस्त्र, अक्षय नीवी नहीं, नीवी वस्त्र। नीवी वस्त्र को ही वैदिक युग में किसके नाम से जाना गया? अधोवस्त्र के नाम से जाना गया, अंडर गारमेंट्स के नाम से जाना गया। पहनकर यहाँ पे नर्तकियों का जो चित्र है वो अत्यंत दर्शनीय है।
गुफा संख्या दो में पद्मपाणि का चित्र अत्यंत प्रसिद्ध है। ये पद्मपाणि कौन है? तो ये भाभी महात्मा बुद्ध के अवतारी हैं, लेकिन वास्तव में महात्मा बुद्ध भविष्य में किस नाम से अवतार लेंगे? 2018 का ये क्वेश्चन है UPSC का। तो महात्मा बुद्ध भविष्य में आप लोग देखेंगे तो मैत्रेय नाथ के नाम से अवतार लेंगे। मैत्रेय नाथ के नाम से अवतार लेंगे या मैत्रेय के रूप में अवतार लेंगे, ये भी ध्यान रखिएगा। ये महात्मा बुद्ध के भविष्य के अवतारी हैं, जिसमें से पद्म पाणी है, एक अवलोकितेश्वर भी है। लेकिन वास्तव में महात्मा बुद्ध किस नाम से अवतार लेंगे तो मैत्रेय नाथ के नाम से अवतार लेंगे, ये भी ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब आप लोगों के सामने बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आ रहा है, मंदिर स्थापत्य। आप लोगों के सामने मंदिर स्थापत्य आ रहा है। मंदिर स्थापत्य में मंदिर स्थापत्य के जो अंग हैं उनका अध्ययन करेंगे हम लोग। मंदिर स्थापत्य की जो विभिन्न स्टाइल या शैलियाँ हैं उनका अध्ययन करेंगे और प्राचीन भारत में विभिन्न मंदिरों के उदाहरण को भी देखेंगे और उनकी विशेषताओं को भी देखेंगे, क्या खास खास विशेषताएँ हैं उनको भी हम लोग देखेंगे। तो बिल्कुल बेसिक से इसका अध्ययन हम लोग करेंगे। जैसे हम लोगों ने स्तूपों को पढ़ा वैसे ही हम लोग मंदिर को पढ़ेंगे। जो प्राचीन भारत में तमाम मंदिर बने थे उनके अंग क्या होते हैं, उनकी विशेषताएँ क्या होती हैं, कौन-कौन से मंदिर किस किस युग में प्रसिद्ध रहे, इसको हम लोग देखते हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग। मंदिर स्थापत्य के विभिन्न अंग, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। विभिन्न अंग, इसमें जो पहला अंग है उसको किसके नाम से जाना गया? उसको अधिष्ठान के नाम से जाना गया। अभी मैं मंदिर बनाऊँगा, आपको दिखाऊँगा अभी। और अधिष्ठान क्या है? अधिष्ठान चबूतरा है, यानी चबूतरे नुमा संरचना को हम अधिष्ठान के नाम से जानते हैं। और चबूतरे के ऊपर ही मंदिर का निर्माण होता था, यानी इसी को आधार बनाकर मंदिर का निर्माण किया जाता था। और मंदिर निर्माण की जो नागर शैली है, अभी समझाऊँगा। मंदिर निर्माण की जो नागर शैली है, नागर शैली में इस चबूतरे का प्रयोग किया जाता था, जबकि मंदिर निर्माण की जो दक्षिण भारत की द्रविड़ शैली है उसमें चबूतरे का निर्माण नहीं किया जाता था, यानी चबूतरे के ऊपर मंदिर नहीं बनवाया जाता था, जमीन के सीधे ऊपर मंदिर बनवा दिया जाता था।
जबकि नागर शैली में चबूतरा था बहुत बड़े बड़े और उस चबूतरे के ऊपर क्या बनवाया जाता था? मंदिर बनवाया जाता था। इस चबूतरे को अधिष्ठान के नाम से जानते हैं। यह मंदिर की एक तरीके से बड़ी आधारभूत संरचना या बड़ा आधारभूत अंग है। क्या अधिष्ठान? इसके अलावा मंदिर का जो दूसरा अंग है वो गर्भगृह है और मंदिर में गर्भगृह को आप लोग पूजा घर के नाम से जानते हैं। ये मंदिर का सबसे पवित्र भाग होता है। जैसे स्तूप में हर्मिका सबसे पवित्र भाग होता था, वैसे मंदिर में गर्भगृह सबसे पवित्र भाग होता है। यहीं पे देवता वास करता है, यहीं पे देवता की मूर्ति लगी होती है। नागर शैली में ये जो गर्भगृह होता था इसका आकार वर्गाकार होता था, जबकि द्रविड़ शैली में इसका जो आकार होता था वो पिरामिड के आकार का होता था। इसको बताऊंगा मैं अब, पिरामिड का मतलब क्या है इसको बताऊंगा। इसके अलावा शिखर, ये जो गर्भगृह होता था इसके ऊपर इस तरीके से एक शिखर बना होता था, इसको एक रेखीय शिखर के नाम से जानते थे। जबकि और ये इस तरीके से जो शिखर होता था यह उत्तर भारत की नागर शैली में होता था, दक्षिण भारत की द्रविड़ शैली में यह नहीं होता था। द्रविड़ शैली में यह जो शिखर होता था ये कुछ इस तरीके से होता था और यही जो आकृति है कटोरे नुमा आकृति, उल्टे कटोरे की भांति, इसी को पिरामिड बोलते हैं। तो दक्षिण भारत के बहुतायत जो मंदिर मिले हुए हैं उनकी जो शिखर की आकृति है वो पिरामिड के जैसी है, जबकि उत्तर भारत में एक रेखीय शिखर इस तरीके से मिल रहे हैं। गोपुरम, गोपुरम जो मंदिर निर्माण का अंग है यह मुख्यतया दक्षिण भारत यानी द्रविड़ शैली के मंदिरों में देखने को मिलता है। और गोपुरम को किसके नाम से जाना जाता है? प्रवेश द्वार के नाम से जाना जाता है। जबकि उत्तर भारत में जो हमें मंदिर मिलेंगे नागर शैली में, उनको प्रवेश द्वार को प्रवेश द्वार ही कहा गया, लेकिन द्रविड़ शैली यानी दक्षिण भारत में जो मंदिर बने उनके प्रवेश द्वार को गोपुरम के नाम से जाना गया। अगला परकोटा। अब जैसे मान लीजिए बड़े बड़े प्रवेश द्वार होते थे, उनको तमाम तरीके से चार दीवारी से घेरा हुआ होता था प्रवेश द्वार को भी, और इसी को द्रविड़ शैली में यानी दक्षिण भारत के मंदिर निर्माण की शैली में इसी को किसके नाम से जाना गया? इसको परकोटा के नाम से जाना गया। ये देखो, गोपुरम को दीवार से घेरने की संरचना को ही परकोटा कहा गया और ये द्रविड़ शैली का अंग है, ये नागर शैली का अंग नहीं है, ये भी ध्यान रखना है। इसका रिवीजन करना पड़ेगा आपको बार बार, तब ये जाके आपको तैयार होगा। इसके अलावा आमलक।
मंदिर के ऊपर एक श्रृंखला आपको देखेगी, पीतल नुमा आकृति बनी हुई लोग रखते हैं आमलक। तो नागर शैली में मंदिर के शीर्ष पर इसको रखा जाता है आमलक को, और द्रविड़ शैली में इसको क्या कहा जाता है? इसको स्तूपिका कहा जाता है। इसी आमलक को द्रविड़ शैली यानी दक्षिण भारत के मंदिर निर्माण की जो शैली है उसमें इसको स्तूपिका कहा गया, जबकि उत्तर भारत में नागर शैली में इसको किसके नाम से जाना गया? इसको आमलक के नाम से जाना गया। तो मंदिर निर्माण के कुछ आधारभूत अंगों को हमने देखा, बाकी अंगों को भी जो छोटे मोटे अंग हैं उनको भी हम लोग देखेंगे, लेकिन ये पांच आपको यहाँ पे, ये छह आपको आधारभूत मंदिर के यहाँ पे अंग हमने पढ़ाए। आगे हम लोग बढ़ते हैं। अब मंदिर स्थापत्य की जो प्रमुख शैलियां हैं उनका अध्ययन करते हैं। तो मंदिर स्थापत्य की कई शैलियां हैं। इन शैलियों में आप लोग देखेंगे जो पहली शैली है और प्रमुख शैली है वो नागर शैली है, जो दूसरी शैली है वो द्रविड़ शैली है, जो तीसरी शैली है वो बेसर शैली है, जो चौथी शैली है वो होयसल शैली है, जो पांचवी शैली है वो पाल और सेन, यानी पढ़ेंगे सब कुछ, छोड़ेंगे कुछ भी नहीं। और पांचवी जो छठवीं शैली है उसे नायक शैली के नाम से जाना गया, जो कि नायक वंश के शासकों ने इसको विकसित किया था। इसके मंदिरों को भी हम लोग पढ़ेंगे। और विजयनगर के शासकों द्वारा जिन मंदिरों का निर्माण करवाया उसको एक विजयनगर शैली के नाम से ही जाना गया। ये सब द्रविड़ शैली की क्या है? उपशैली, कुछ नागर शैली की भी इसमें उपशैली है। तो इन शैलियों का हम लोग अध्ययन करेंगे। सबसे पहले हम लोग पहुंचते हैं स्थापत्य की नागर शैली के पास और नागर शैली की विशेषताओं का अध्ययन करते हैं। ये प्रारंभिक परीक्षा में भी पूछा जा सकता है, मुख्य परीक्षा में भी पूछा गया है। तो नागर शैली की विशेषता के रूप में कुछ विशेषताओं को हम लोगों ने देखा ही, लेकिन अब बात आती है कि नागर शैली कहते किसे हैं। बात आती है कि नागर शैली किसे कहते हैं। तो मंदिर निर्माण की उत्तर भारत की शैली को हम लोग नागर शैली के नाम से जानते हैं और इस शैली का विकास हिमालय पर्वत से लेके विंध्याचल पर्वत तक हुआ था। कहां तक हुआ था भैया? विंध्याचल पर्वत तक हुआ था। यानी यह जो भारत आपको दिख रहा है इसमें हिमालय से लेके इस क्षेत्र से लेके इस विंध्याचल पर्वत तक जिस शैली में मंदिर बनाए गए उसको किसके नाम से जाना गया? उसको नागर शैली के नाम से जाना गया। और ये जो नागर शैली खत्म हुई तो इसी विंध्याचल पर्वत माला से लेके यहाँ सुदूर भारत तक जिस शैली में मंदिरों का निर्माण किया गया उसको हम लोग किसके नाम से जानते हैं? उसको हम लोग द्रविड़ शैली के नाम से जानते हैं।
एक तीसरी शैली यहाँ पे बेसर शैली के रूप में दिख रही होगी और बेसर शैली में जो मंदिर बने वो मुख्यतः मध्य भारत में बने और बेसर शैली को मिश्रित शैली कहा जाता है। मिश्रित शैली इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें नागर शैली के उदाहरण भी देखने को मिलते हैं और इसमें द्रविड़ शैली के उदाहरण भी देखने को मिलते हैं। यानी मंदिर निर्माण की मिश्रित शैली को हम लोग बेसर शैली के नाम से जानते हैं। अब नागर शैली की विशेषताओं को देखते हैं। जो नागर शैली है वो मंदिर निर्माण की एक महत्वपूर्ण स्टाइल यानी शैली है जो उत्तर भारत में सबसे ज्यादा प्रसिद्ध थी। इसका विस्तार हिमालय पर्वत से लेके विंध्याचल पर्वत की माला के पहले तक था। मंदिर निर्माण के क्षेत्र में वास्तुकला की इस शैली का जन्म कब हुआ था? तो पांचवी शताब्दी ईस्वी में हुआ था भारत में। पांचवी शताब्दी ईस्वी में हुआ था, यानी गुप्तों के समय में हुआ था मुख्यतः, क्योंकि गुप्तों के समय से ही हमें वास्तविक रूप से मंदिरों का निर्माण और विकास मिलता है। यह शैली हिमालय पर्वत से लेके विंध्याचल पर्वत तक इसका विस्तार भी हमें देखने को मिलता है। इस शैली की प्रमुख उपशैली में ओडिशा शैली, खजुराहो शैली और सोलंकी शैली शामिल है। तीन इसकी उपशैलियां हैं, जैसा कि हमने पहले भी बताया। सोलंकी शैली, खजुराहो शैली और कौन सी है? तीन शैलियां हैं। ओडिशा शैली, ओडिशा में जो मंदिर बन रहे हैं, जो भुवनेश्वर में मंदिर बने, जो पुरी में मंदिर बने, जो जगन्नाथ में मंदिर बने, वो उड़ीसा शैली में बने। खजुराहो मध्य प्रदेश में बने और सोलंकी वंश के शासकों ने भी इसी शैली में मंदिर बनवाए थे। ये नागर शैली की क्या है? छोटी छोटी शैलियां हैं जिसमें नागर शैली की कुछ विशेषताएं पाई जाती हैं। इसीलिए नागर शैली की उप शैली के नाम से उड़ीसा, खजुराहो और सोलंकी शैली को जाना गया। आगे बढ़ते हैं भैया। इसमें जो इसकी खास विशेषता है, इस शैली में जो मंदिर बनते होते मंदिर बनते थे इसमें अर्ध मंडप की संरचना आपको मिलेगी। इसका एक अंग है अर्ध मंडप के रूप में, इससे फिर बड़ा जो अंग होगा वो मंडप के रूप में होगा, फिर इससे जो बड़ा अंग होगा वो महामंडप के रूप में मिलेगा। अभी सब आपको दिखाएंगे। इसके अलावा इसमें सभा भवन भी मिलते हैं और इस शैली के जो मंदिर होते हैं वो एक रेखीय शिखर के रूप में होते हैं। किसके रूप में होते हैं? एक रेखीय शिखर, हमने आपको बना के भी दिखाया था। और इस शैली में जो मंदिर बनते थे वो चतुष्कोणीय मंदिर मुख्यतया बनते थे।
अब नागर शैली की जो उपशैलियाँ हैं उनको हम लोग देखते हैं। उपशैलियों में जो पहली शैली है वो उड़ीसा है, जो दूसरी है वो खजुराहो है और जो तीसरी है वो सोलंकी शैली है। जो उड़ीसा शैली है, इस वास्तुकला की इस शैली का विकास मुख्यतः कहाँ हुआ था हमने बताया भी, भुवनेश्वर में हुआ था, पुरी में हुआ था और उड़ीसा की जो राजधानी थी अशोक के समय में कलिंग, उसमें हुआ था। भुवनेश्वर, पुरी और उड़ीसा में इस यानी उड़ीसा शैली का विकास हुआ था। यह नागर शैली की उपशैली है। इस शैली में मंडप को क्या कहा गया, अब थोड़ा सा ध्यान रखना है। नागर शैली में मंडप को मंडप ही कहा गया, लेकिन नागर शैली की जो उपशैली है जिसे उड़ीसा शैली के नाम से जाना गया, इसमें नागर को जगमोहन के नाम से जाना गया, जबकि जो शिखर होता है इस शिखर को देउल के नाम से जाना गया। और चार दीवारी को, चार दीवारी को किसके नाम से जाना गया? परकोटा के नाम से जाना गया। परकोटा, देउल, जगमोहन के नाम से जाना गया। यानी ये उड़ीसा शैली के प्रमुख अंग कौन हुए? जगमोहन, देउल और क्या हुआ? परकोटा हुआ। और जगमोहन का मतलब क्या है? मंडप है। शिखर का मतलब क्या है? देउल है। और चार दीवारी का मतलब क्या है? परकोटा है। ये तीन अंग हमने आपको बताए। आगे बढ़ते हैं। अब इस शैली के जो प्रसिद्ध मंदिर हैं उसको हम लोग देखते हैं। जो उड़ीसा शैली के प्रसिद्ध मंदिर हैं उसको हम लोग देखते हैं। तो एक मंदिर यहाँ पे आपको दिख रहा है जो कोणार्क में स्थित है, कोणार्क जिले में स्थित है और ये सूर्य देवता का मंदिर है। अब नागर शैली की उपशैली है तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे एक चबूतरे के ऊपर यह मंदिर बना हुआ है। ये भी चबूतरा है, ये भी चबूतरा है और इसकी सीढ़ियां काफी भव्य आपको दिख रही हैं। इसमें आप देखेंगे तो यहाँ पे आमलक लगा हुआ आपको मिलेगा, यहाँ पे एक रेखीय शिखर भी आपको मिलेगा। इसके अलावा पुरी का जगन्नाथ मंदिर, इसको आप लोग देखिए, ये इसमें आमलक स्पष्ट रूप से नजर आ रहा है आपको। इसको आप देखिए, यहाँ पे भुवनेश्वर का जगन्नाथ मंदिर, इसमें और स्पष्ट रूप से आमलक नजर आ रहा है आप लोगों को। तीनों मंदिर हैं, तीनों को याद कर लेना है आपको। पुरी का जगन्नाथ मंदिर, कोणार्क का सूर्य मंदिर और भुवनेश्वर का जगन्नाथ मंदिर।
अब जो दूसरी शैली है उसे खजुराहो शैली के नाम से जाना गया और इस मंदिर शैली का विकास मध्य मध्य भारत में खजुराहो में चंदेल शासकों ने किया था। खजुराहो शैली का जो विकास किया वो चंदेल वंश के शासकों ने किया। ये राजपूत वंश है, इसलिए इसे चंदेल शैली के नाम से भी जाना जाता है। जो खजुराहो शैली है, जो नागर शैली की उपशैली है, इसे खजुराहो शैली को चंदेल शैली के नाम से जाना गया। क्यों जाना गया? क्योंकि जो चंदेल शासक थे इन्होंने इसका क्या करवाया था, इसका विकास करवाया था, इसका निर्माण करवाया था। यहाँ के स्थापत्य मुख्यतया कामुक, यहाँ के स्थापत्यों में कामुक रूप भी दिखाई पड़ता है। क्यों कामुक रूप दिखाई पड़ता है? क्योंकि यहाँ के जो स्थापत्य हैं वो एक बहुत बड़े साहित्यकार हैं जिनका नाम है वात्स्यायन। इन्होंने एक ग्रंथ लिखा था जिसका नाम था कामसूत्र। यह काम के ऊपर ही, यानी स्त्री पुरुष के आपसी संबंधों का इसमें विवरण मुख्यतः मिलता है। इसीलिए कहा गया कि ये जो चंदेल शैली है, जो खजुराहो शैली है, यहाँ पे जब आप घूमने जाओगे तो जो मूर्तियां मिलेंगी वो कामुक अवस्था में ज़्यादा मिलेंगी। इसीलिए यहाँ पे संयुक्त जो फैमिली जाती है वो घूमना पसंद नहीं करती। यहाँ के जो मंदिर बने हुए हैं वो बलुआ पत्थर के बने हुए हैं। यहाँ के मंदिर पंचायतन शैली में बने हुए हैं। पंचायतन शैली का मतलब क्या हुआ? मतलब अगर एक यहाँ पे देखोगे ये मंदिर है, इसमें आपको बीच में एक बड़ा मंदिर मिलेगा और चारों तरफ यहाँ पे क्या मिलेंगे, चारों तरफ छोटे-छोटे मंदिर मिलेंगे। तो कुल कितने मंदिर हो गए? कुल पांच मंदिर हो गए। इसी को क्या बोलते हैं? इसी को पंचायतन शैली बोलते हैं। तो पंचायतन शैली की विशेषता नागर शैली की है और नागर शैली की उपशैली खजुराहो शैली की है। यहाँ हिंदू धर्म के अलावा जैन धर्म से संबंधित मंदिर भी मिलते हैं, यानी दो धर्मों से संबंधित मंदिर यहाँ पे मिलते हैं। बौद्धों के नहीं मिलते, हिंदुओं के मिलते हैं और जैन धर्म के मिलते हैं। क्योंकि प्रारंभ में जो चंदेल वंशीय शासक थे वो ब्राह्मण धर्म के अनुयायी थे और बाद में इन लोगों ने जैन धर्म को एडाप्ट कर लिया था, स्वीकार कर लिया था। यहाँ के मंदिर अपेक्षाकृत काफी ऊंचे चबूतरे पर बने हैं। खजुराहो शैली के जो मंदिर बने हुए हैं वो अपेक्षाकृत काफी ऊंचे चबूतरे पर बने हुए हैं। इनको देखते हैं हम लोग। इसमें प्रमुख मंदिर आप लोग देखेंगे तो जो पहला मंदिर है वो कंदरिया महादेव का मंदिर है और जो दूसरा मंदिर है वो लक्ष्मण मंदिर है।
जो दूसरा मंदिर है वो लक्ष्मण मंदिर है और ये लक्ष्मण मंदिर कहाँ पर स्थित है? मध्य प्रदेश में स्थित है, मध्य प्रदेश के सिरपुर में स्थित है। अब देखो यहाँ पे कितना ऊंचा चबूतरा है, कितने ऊंचे चबूतरे पर यह मंदिर बना हुआ है। और एक बात ध्यान और देना, ये जो लक्ष्मण मंदिर है ये सिरपुर में स्थित है, सिरपुर में स्थित है और ईंटों से बना हुआ यह दूसरा मंदिर है। ये है ईंटों से बना हुआ है और ईंटों का बना हुआ ये दूसरा मंदिर है। ठीक, आगे बढ़ते हैं हम लोग, सोलंकी शैली को देखते हैं। ये नागर शैली की उपशैली है। इस शैली का विकास उत्तर पश्चिमी भारत के राजस्थान और गुजरात क्षेत्र में हुआ था। कहाँ हुआ था? मुख्यतः गुजरात और थोड़ा सा राजस्थान का क्षेत्र भी इसमें शामिल था। सोलंकी वंश के शासकों ने इसका विकास किया था। यहाँ के मंदिर की सबसे अनूठी विशेषता मंदिर परिसर में स्थित बावड़ी है। बावड़ी का मतलब क्या है? बावड़ी का मतलब यह है कि यहाँ पे सूर्य देवता का एक कुंड बनवाया जाता था जिसको सूर्य कुंड के नाम से जाना गया। यानी बावड़ी का तात्पर्य किससे है? सूर्य कुंड से है। मंदिरों में सूर्य कुंड का निर्माण किया गया था और ये सोलंकी शैली में किया गया था। यहाँ के मंदिर लकड़ी की नक्काशी के लिए अत्यंत प्रसिद्ध हैं। किसकी नक्काशी के लिए? लकड़ी की नक्काशी के लिए बहुत ज्यादा प्रसिद्ध हैं। और मंदिरों के निर्माण में बलुआ पत्थर का प्रयोग किया जाता था और काला पत्थर का प्रयोग किया जाता था और यहाँ पे नरम संगमरमर का भी प्रयोग किया जाने लगा था इस सोलंकी शैली में। यहाँ के जो अधिकतर मंदिर हैं वो पूर्वमुखी हैं। मंदिर के मुख्य दरवाजे को इस प्रकार से बनाया गया है कि सूर्य का प्रकाश सीधा पड़े। पूर्वमुखी मंदिर बनाया गया है। ठीक सामने सूरज होता और पीठ पीछे हो पश्चिम। चार दिशाएं होती हैं, उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम। इस तरीके से यहाँ के मंदिरों को बनाया गया कि जब सूर्य निकले तो पूरे मंदिर परिसर में इसकी रोशनी पड़ जाए, जगमगा उठे मंदिर। इसी को पूर्वाभिमुखी मंदिर कहा गया। ये देखिए सूर्य मंदिर है।
ये कहाँ का सूर्य मंदिर है? ये मोढेरा का सूर्य मंदिर है। काफी ऊंचे चबूतरे पे इसको बनाया गया है। मोढेरा कहाँ है? ये जो मोढेरा आपको दिया हुआ है ये मोढेरा गुजरात में है और इसको सोलंकी वंश के शासक भीम प्रथम ने इसका निर्माण करवाया था। किसने करवाया था? सोलंकी वंश के शासक भीम प्रथम ने इस मोढेरा के सूर्य मंदिर का निर्माण करवाया था। तो मोढेरा कहाँ स्थित है? तो ये जो मोढेरा है ये गुजरात में स्थित है। कहाँ पे स्थित है भैया? तो ये मोढेरा गुजरात में स्थित है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब मंदिर निर्माण के द्रविड़ शैली को हम लोग देखते हैं। जिस तरीके से उत्तर भारत की नागर शैली को देखा उसी तरीके से द्रविड़ शैली को देखते हैं। तो द्रविड़ शैली क्या है? मंदिर निर्माण यानी दक्षिण भारत में जिस शैली में मंदिर निर्माण किया गया उसी को हम लोग द्रविड़ शैली के नाम से जानते हैं। और द्रविड़ शैली का जो क्षेत्र है वो विंध्याचल पर्वत से लेके मुख्यतः कृष्णा नदी तक है, लेकिन सुदूर दक्षिण में भी इसी शैली में मंदिरों का निर्माण किया गया था। और इसकी विशेषता के रूप में यहाँ पे चार बातें आपको दी हुई हैं। पहला, गोपुरम। गोपुरम का मतलब क्या है? गोपुरम का मतलब प्रवेश द्वार है, एंट्री का गेट है। ये इसकी क्या है? ये दक्षिण भारतीय मंदिर में द्रविड़ शैली के मंदिर की विशेषता है। दूसरा, गर्भगृह। जो द्रविड़ शैली के मंदिर में गर्भगृह होते थे वो किस आकृति के होते थे? ये इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा है, आयताकार होते थे। यहाँ के जो शिखर हैं वो किस आकृति के होते थे? वो पिरामिड नुमा आकृति के होते थे। यहाँ के मंदिर की जो आकृति है वो अष्टकोणीय है, आठ कोणों के अंतर्गत मंदिर का निर्माण किया गया, आठ कोण बनाए गए मंदिर में। अब द्रविड़ शैली की एक जो प्रमुख शैली है, जो सबसे ज्यादा विकसित शैली है, उसको पल्लव शैली के नाम से जाना जाता है। पल्लव शासकों ने अपने नाम से ही शैलियों का विकास किया था और पल्लव शासकों ने चार चरणों में मंदिरों का निर्माण करवाया था। पल्लव शासकों के नाम से ही पल्लव स्थापत्य की शैलियों का नाम भी पड़ा था। जैसे पल्लव स्थापत्य या पल्लव शैली के कुल चार चरण हैं। पहला चरण जो प्रारंभ होता है वो पल्लव शासक महेंद्र वर्मन के समय से प्रारंभ होता है, यानी महेंद्र वर्मन नामक पल्लव शासक ने मंदिर स्थापत्य की शैली का विकास अपने नाम से ही किया था।
इसीलिए इसको महेंद्र वर्मन शैली के नाम से जाना गया। जो दूसरी शैली है वो दूसरे पल्लव शासक के नाम से संबंधित है और इसका दूसरा चरण इसी के समय से प्रारंभ होता है। इसका नाम क्या है? इसका नाम है नरसिंह वर्मन प्रथम, और इसने उपाधि मामल्ल की धारण की थी, इसीलिए इसे मामल्ल शैली या नरसिंह वर्मन प्रथम की शैली के नाम से जाना गया। इसमें जो तीसरी शैली प्रारंभ होती है उस तीसरी शैली को राजसिंह शैली या नरसिंह वर्मन द्वितीय शैली के नाम से जाना जाता है, क्योंकि इसका विकास नरसिंह वर्मन द्वितीय नामक पल्लव शासक ने ही किया था। किसने किया था? नरसिंह वर्मन नामक पल्लव शासक ने किया था, लेकिन नरसिंह वर्मन द्वितीय था, ये ध्यान रखिएगा, प्रथम नहीं था ये। ये नरसिंह वर्मन प्रथम यही है। इसके अलावा जो चौथा चरण प्रारंभ होता है वो एक तरीके से कमजोर शासक का चरण है, इसको नंदी बर्मन शैली के नाम से जाना गया। इसमें आप लोग देखेंगे तो जो पहली शैली है वो महेंद्र वर्धन शैली है, ये महेंद्र बर्मन शैली है। इस महेंद्र बर्मन शैली का विकास पल्लव शासक महेंद्र बर्मन ने ही किया था। इस शैली में द्रविड़ शैली के अंतर्गत इसका विकास हुआ था, यानी ये जो द्रविड़ शैली है ये मुख्य शैली है, जो पल्लव शैली है वो उसके अधीन विकसित उपशैली है। पल्लव शैली के निर्माता पल्लव वंश के शासक महेंद्र वर्मन थे, इसलिए इनके द्वारा निर्मित इस शैली को महेंद्र वर्मन शैली के नाम से जाना गया। स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप लोग, जल्दी कीजिए, स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिए, देर मत कीजिए। आगे बढ़ते हैं भैया। महेंद्र वर्मन शैली की मुख्य विशेषता क्या है? मंडप है। इसकी मुख्य विशेषता क्या है? मंडप है। इसके समय काल में चट्टानों को काट कर मंदिर बनाए गए थे, पहाड़ियों को काटा, चट्टानों को काटा और मंदिरों को बनवाया। किसने? पल्लव शैली के अंतर्गत महेंद्र वर्मन नामक शासक ने।
इस शैली के मंदिर सादगी से परिपूर्ण है, बहुत ज्यादा अलंकरण नहीं किया गया इस काल के मंदिरों पर दीवारों, मंदिरों की दीवारों पर बिल्कुल सादगी वाले मंदिर है। इस शैली में पंच पांडव गुफा मंदिर अत्यंत प्रसिद्ध है। अगर आपसे कहा जाए कि पंच पांडव गुफा मंदिर का निर्माण किसने करवाया, तो महेंद्र वर्मन ने करवाया, यह ध्यान रखना है इसको। अब पल्लव शैली में दूसरी शैली आपके सामने आई और इसको नरसिंह वर्मन प्रथम शैली के नाम से जाना गया। यह भी द्रविड़ शैली की उपशैली है। इसका विकास किसने किया था? पल्लव वंशीय शासक नरसिंह वर्मन प्रथम ने किया था, इसीलिए इसे नरसिंह वर्मन प्रथम शैली के नाम से भी जाना गया। और इस शैली को मामल्ल शैली भी कहा जाता है। किसके नाम से जाना जाता है? मामल्ल शैली के नाम से जाना जाता है। इस शैली की प्रमुख विशेषता क्या है? इस शैली की प्रमुख विशेषता एकात्मक है। जैसे अशोक ने एक ही पत्थरों से निर्माण कार्य करवाया था, वैसे इस नरसिंह वर्मन प्रथम नामक शासक ने जो मंदिर बनवाए वो एक ही, ही पत्थर के बनवाए थे। नरसिंह वर्मन ने मंडपों को कई रथों के रूप में विभाजित किया है। जैसे रथ की आकृति आप लोग समझिए, रथ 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 में पहिया होता है, आगे घोड़े लगे होते हैं, उसी की आकृति का इसने क्या बनवाया, मंदिर बनवाया। और इन रथ मंदिरों को सामूहिक रूप से सप्त पैगोड़ा के नाम से जाना गया। किसके नाम से जाना गया? सप्त पैगोड़ा। तो सप्त पैगोड़ा नामक रथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया? नरसिंह वर्मन प्रथम ने करवाया। इन रथों में जो सबसे बड़ा रथ है उसको धर्मराज रथ के नाम से जाना गया, धर्मराज रथ के नाम से जाना गया। और जो सबसे छोटा रथ है उसे द्रौपदी रथ के नाम से जाना गया। ये UPSC का क्वेश्चन है कि सप्त पैगोड़ा में जो सात रथ थे उसमें से सबसे छोटा रथ कौन सा था? तो सबसे छोटा रथ द्रौपदी है, जबकि सबसे बड़ा रथ कौन सा है? धर्मराज रथ है। आगे बढ़ते हैं, राज सिंह शैली को देखते हैं। राज सिंह शैली का विकास नरसिंह वर्मन द्वितीय नामक पल्लव वंश के शासक ने किया था, इसीलिए और इसका ये नरसिंह वर्मन द्वितीय का क्या है, ये दूसरा नाम है, इसीलिए इसे नरसिंह वर्मन द्वितीय शैली या राज सिंह शैली के नाम से जाना गया। ये कई बार पूछा है किसने इसका विकास किया, शासक का नाम बताइए। ये भी द्रविड़ शैली की क्या है, ये भी द्रविड़ शैली की उपशैली है। राज सिंह ने मंदिर विकास के तीसरे चरण का नेतृत्व किया। इस काल में शिला को काटकर, शिला का मतलब पत्थर की शिला या पर्वत को काटकर, पहाड़ी को काटकर, पाषाण काट को काटकर मंदिरों का निर्माण करवाया गया।
अर्थात इस काल में पत्थर और ईंट से भी क्या बनवाए जाने लगे? मंदिर बनवाए जाने लगे। ईंट से भी मंदिरों का निर्माण किया जाने लगा। आगे, इस काल का प्रमुख मंदिर कौन है? महाबलीपुरम का समुद्र तटीय मंदिर है। और ये कहाँ स्थित है समुद्र तटीय मंदिर? तो आप कहेंगे कि यह कांची में स्थित है। तो कांची में तटीय मंदिर का निर्माण किसने करवाया? इसी राज सिंह या नरसिंह वर्मन द्वितीय ने करवाया। इस काल में महाबलीपुरम में मंदिरों के एक समूह को ही बनाया गया है, पूरा एक तरफ से एक ग्रुप को बनाया गया। और ये जो महाबलीपुरम का मंदिर है, जो नरसिंह वर्मन द्वितीय की शैली का मंदिर है, इसको यूनेस्को ने, आप सोचिए, इसको यूनेस्को ने अपने विश्व धरोहर सूची में शामिल किया है। क्यों? ये मंदिरों की पूरी एक श्रृंखला है। जिस दिल्ली के छतरपुर में आप जाओगे तो मंदिरों की एक श्रृंखला आपको दिखाई पड़ती है, जिसको गुप्त वंशीय शासक ने बनवाया था दिल्ली में। इस काल में महाबलीपुरम में तटीय मंदिर बनाया गया था। यह भगवान शिव का मंदिर है। आपसे ये भी पूछ सकता है किस देवता को समर्पित है तटीय मंदिर, तो यह शिव देवता को समर्पित है, यानी शैव धर्म से संबंधित है। आगे अंतिम शैली या पल्लव शैली का जो अंतिम चरण है वो नंदी वर्मन के नाम से जाना जाता है। नंदी वर्मन नामक पल्लव शासक ने अपने समय काल में मंदिर निर्माण की द्रविड़ शैली के अंतर्गत जिस उपशैली का विकास किया उसी को नंदी वर्मन शैली के अंतर्गत जाना जाता है। और इस शैली के जो मंदिर बने हुए हैं वो अत्यंत छोटे-छोटे मंदिर हैं। जो छोटे-छोटे, पहले बड़े-बड़े मंदिर बने, अब छोटे-छोटे मंदिर बने, तो बड़े-बड़े मंदिर बने यानी वो बड़े-बड़े शासक थे, वो शक्तिशाली शासक थे। अब छोटे-छोटे मंदिर बन रहे हैं यानी ये पल्लव शासकों के पराभव का सूचक है। इससे यह भी स्पष्ट होता है, कथन कारण के रूप में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। भाई पैसा नहीं होगा तो छोटे-छोटे मंदिर ही तो बनवाओगे, जब पैसा होगा तो बड़े-बड़े मंदिर बनवाओगे। जैसे एक आईपीएस है, आप पटना स्टेशन से बाहर निकलेंगे तो उसने एक जैन मंदिर बनवाया हुआ है, पटना स्टेशन के जस्ट बाहर आईपीएस है वो, बहुत भव्य मंदिर बनवाया है उसने। इस प्रकार की विशेषता पल्लव पराभव की सूचना देती है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब चोल वास्तुकला को हम लोग देखते हैं। मंदिर निर्माण की जिस शैली का विकास गुप्तों ने किया।
उसके बाद में यह शैली जो द्रविड़ शैली है वो दूसरी शैली है। पल्लव शासकों ने एक तरीके से उसको उत्पन्न किया, विकास किया। अब मंदिर निर्माण की जो द्रविड़ शैली है जिसका विकास पल्लव वंशीय शासकों ने वास्तव में किया, वो अपने चरमोत्कर्ष पर पहुँची थी कहाँ पे? चोलों के समय में। यानी चोल वंशीय शासकों के परिप्रेक्ष्य में ये अपने समय काल में चरमोत्कर्ष पर पहुँची थी। यानी मंदिर वास्तुकला का जो स्वर्ण काल है यह है चोल काल है। इतिहासकार फर्गुसन कहता है कि जो चोल शासक हैं वो बहुत विकसित अवस्था में अपने दिमाग को रख के सोचते हैं और दैत्यों की तरीके से उस मंदिर का निर्माण कर डालते हैं। ये एक तरीके से स्थापत्य का, यानी आप कह लीजिए कि मंदिर क्षेत्र में स्थापत्य का जो चोल काल है वो स्वर्ण काल है, वो गोल्डन एरा के नाम से जाना गया। ठीक, चोलकालीन वास्तुकला शैली की आइए कुछ विशेषताओं को हम लोग देखते हैं। तो विशेषताएँ मुख्य परीक्षा में मुख्यतः पूछी जाती हैं, पीटी में भी पूछ ली जाती हैं। इस काल के जो मंदिर बने हैं वो ऊँची चार दीवारी से घिरे हुए हैं, बड़ी बड़ी चार दीवारी बनाई गई है। किस काल के मंदिर को घेरा गया? चोल काल के मंदिरों को घेरा गया। इस शैली में ऊँचा प्रवेश द्वार होता था और प्रवेश द्वार को आप लोगों को पता ही होगा कि प्रवेश द्वार को किसके नाम से जाना गया? गोपुरम के नाम से जाना गया। किसके नाम से जाना गया? प्रवेश द्वार को गोपुरम के नाम से जाना गया। ये पहले ही द्रविड़ शैली की विशेषता है। आगे मंदिर निर्माण की पंचायतन शैली का विकास अब और अधिक रूप से होने लगा। जैसे हमने आपको बताया कि एक बड़ा मंदिर है और चारों तरफ चार छोटे छोटे मंदिर हैं, इसी को पंचायतन शैली के नाम से जाना गया। इस शैली में एक प्रमुख मंदिर जबकि चार अन्य मंदिर होते थे, इसी को पंचायतन शैली के नाम से जाना गया। द्रविड़ शैली में मंदिरों में पिरामिड नुमा शिखर होते थे। ये ऊपर की तरफ घुमावदार नहीं बल्कि सीधे होते थे। शिखर को विमान भी कहा जाता था, लेकिन शिखर को विमान कहाँ कहा गया? शिखर को विमान चोल काल में ही कहा गया, जबकि पल्लव काल में जो शिखर होते थे वो पिरामिड नुमा आकृति के होते थे।
लेकिन इस काल में जो शिखर होते थे पिरामिड नुमा आकृति की, इनको क्या नाम दिया गया? इनको एक नया नाम विमान के रूप में दिया गया। तो विमान किसकी विशेषता है? चोलों की विशेषता है। गर्भगृह के प्रवेश द्वार पर द्वारपाल और यक्ष की मूर्ति होती थी। जो गर्भगृह होता था, जहाँ से मंदिर के गर्भगृह में प्रवेश करते थे, यहाँ पे द्वारपाल जैसे लाठी वाठी लिए द्वारपाल खड़े होते थे और यक्ष नामक जो पक्षी है उसकी आकृति भी बनाई गई। यक्षिणी की यानी प्रकृति चित्रण भी, प्रकृति चित्रण भी यहाँ के मंदिरों के एक तरीके से मेन गेट पे किया गया। मंदिर परिसर में देखिए जलपान की भी सुविधा थी, यानी जल का पान कर सकते हैं। जलपान का मतलब केवल और केवल जल का पान, नाश्ता नहीं। ये किसके मंदिरों में विशेषता आपको देखने को मिली? ये चोलों के मंदिरों में आपको ये विशेषता देखने को मिली। आइए देखते हैं कुछ बातें। प्रमुख मंदिर चोल काल का देखते हैं। तो चोल काल का एक जो प्रमुख मंदिर है उसका नाम है बृहदेश्वर मंदिर। ये कहाँ है? ये तंजौर में है। और इसको किसने बनवाया? तो आप लोग कहेंगे कि चोल शासक राजराज प्रथम ने इसका बनवाया था। चोल वंश की स्थापना किसने की? तो विजयालय ने चोल वंश की स्थापना की। अब ये कई बार पूछा गया है, तंजौर में बृहदेश्वर मंदिर, इसी को राजराजेश्वर मंदिर भी कहा जाता है। इसी बृहदेश्वर मंदिर को राजराजेश्वर मंदिर भी कहा जाता है। तो राजराजेश्वर या बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण राजराज प्रथम नामक चोल शासक ने किया था, जबकि चोल वंश की स्थापना विजयालय ने की थी। दूसरा, गंगई कुंड चोलपुरम का मंदिर, इसको किसने बनवाया? इसको चोल वंश के सबसे पराक्रमी या सबसे महत्वाकांक्षी शासक राजेंद्र प्रथम ने बनवाया था, गंगई कुंड चोलम चोलपुरम के ऊपर। जब चोल वंशीय शासक ने उत्तर भारत की विजय की कर ली, गंगा घाटी की विजय कर ली, तो इसी विजय के उपलक्ष्य में इस मंदिर का निर्माण किया था राजेंद्र प्रथम ने। चोलेश्वर मंदिर, इसका निर्माण किसने करवाया था? तो इसका निर्माण विजयपाल ने करवाया था, चोलेश्वर मंदिर। आगे बढ़ते हैं, मंदिर निर्माण की नायक शैली को भी देख लेते हैं। नायक शैली कैसी शैली है? नायक शैली का विकास द्रविड़ शैली के अंतर किए, अंतर्गत किया गया, यानी ये एक तरीके से द्रविड़ शैली की उपशैली ही है। और इसका जो विकास किया गया वो मदुरई में किया गया, यानी तमिलनाडु में मुख्यतः इसका विकास किया गया। और इसे नायक शैली भी कहा जाता है, क्योंकि नायक वंश के शासकों ने इसको विकास किया। और नायक वंश के शासकों ने इसका विकास कहाँ किया? मदुरई में किया, इसीलिए इसे मदुरई शैली के नाम से भी जाना गया।
इस शैली की प्रमुख विशेषता गर्भगृह के साथ साथ बड़े बड़े गलियारे का है। बहुत बड़े बड़े इसमें गलियारे बने मंदिर के अंदर में। इस वंश के शासकों ने बड़े बड़े गलियारे का निर्माण कार्य भी किया। गोपुरम की विशेषता नायक शैली के समय में अपने चरमोत्कर्ष पर पहुँच गई। गोपुरम का मतलब क्या है? प्रवेश द्वार, बहुत भव्य बड़े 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 प्रवेश द्वार बनाए गए नायक शैली में। इस शैली में मंदिरों पर बारीक नक्काशी की जाने लगी। क्या की जाने लगी? जो मंदिर हैं, मंदिर की दीवारों को क्या किया गया? उनके पत्थरों को काटा गया, उनको सजाने का प्रयास किया गया, नक्काशी, अलंकरण, चित्रण उसका किया गया। ये देखिए, नायक शैली का एक मंदिर है, मदुरई में है और इसको मीनाक्षी मंदिर के नाम, कितनी यहाँ पे आपको नक्काशी की स्थिति कैसी दिख रही होगी और यहाँ जो प्रवेश द्वार होगा, जो गोपुरम होगा, वो इस मंदिर में आप सोचिए कि कितना भव्य होगा। आज भी ये मंदिर है, घूमिए आप मदुरई, ये मंदिर आपको देखने को मिलेगा। बहुत सारे मंदिर हैं वो देखने को आपको मिलेंगे। आगे बढ़ते हैं। वास्तुकला की बेसर शैली को देखते हैं। जो बेसर शैली है वो एक तरीके से मिश्रित शैली है। इस बेसर शैली में आपको नागर शैली के भी अंग देखने को मिलेंगे, नागर शैली की भी विशेषताएँ देखने को मिलेंगी और द्रविड़ शैली की भी विशेषताएँ देखने को मिलेंगी। इसलिए बेसर शैली को किसके नाम से जाना गया? बेसर शैली को मिश्रित शैली के नाम से जाना गया। बेसर शैली को मिश्रित शैली के नाम से जाना गया क्योंकि इसमें नागर और द्रविड़ दोनों शैलियों का मिश्रण देखने को मिलता है। इस शैली को चालुक्य शैली के नाम से जाना गया और इस शैली को कर्नाटक शैली के नाम से जाना गया। क्यों? क्योंकि मुख्यतः इस शैली में जो मंदिर निर्माण का कार्य किया वो चालुक्य वंश के शासकों ने किया और चालुक्य वंश के शासकों ने कर्नाटक में किया, इसीलिए इसको चालुक्य शैली और कर्नाटक शैली के नाम से जाना जाता है। इसकी विशेषताओं को हम लोग देखते हैं, क्या हैं इसकी विशेषताएँ।
इस शैली में विमान इसकी प्रमुख विशेषता है, मंडप इसकी प्रमुख विशेषता है और इसको सबसे ज्यादा महत्व दिया गया। इस शैली में खंभों, इस शैली में दरवाजों पर बारीकी से नक्काशी की जाती थी, ये भी इसकी विशेषता है। इस शैली में खुला प्रदक्षिणा पथ होता था, यानी परिक्रमा मार्ग होता था जो बिल्कुल खुला होता था। किस शैली में? इस बेसर शैली में। इस शैली में द्रविड़ शैली के अंश के रूप में नक्काशियों को शामिल किया गया, विमान को भी शामिल किया गया और सीढ़ीदार शिखर, सीढ़ी समझिएगा उसे, सीढ़ीदार शिखर बनाया गया। जैसे सीढ़ी नहीं होती है मंदिरों के ऊपर, वैसी संरचना बनाई गई इसमें, बेसर शैली में। इस शैली में नागर शैली के अंश के रूप में वक्ररेखीय शिखर को बनाया गया और वर्गाकार आधार इसका मुख्य आधार है, यानी इसको भी एक चबूतरे के ऊपर बनाया गया। चबूतरे की जो आकृति होती थी वो कैसी होती थी? वो वर्गाकार होती थी। आगे अब इसके कुछ मंदिरों को देखते हैं हम लोग। बेसर शैली के कुछ मंदिरों को देखते हैं। कैलाश मंदिर है, ये कहाँ है? ये एलोरा में स्थित है और इसको किसने बनवाया? इसको कृष्ण प्रथम ने बनवाया। कृष्ण प्रथम कौन है? राष्ट्रकूट वंशीय शासक है। अब ये सारी यहाँ पे आपको चीजें मिल रही होंगी देखने को। गलियारा मिल रहा होगा, शिखर भी उसी आकृति का मिल रहा होगा। और ये त्रिमूर्ति मंदिर है, ये कहाँ है? ये एलिफेंटा में है त्रिमूर्ति मंदिर। नक्काशी इस पे आपको देखने को मिल रही होगी। देखिए ये नीलकंठ मंदिर है, ये भी कहाँ है? ये भी एलोरा में है, ये भी औरंगाबाद में है। आगे विजयनगर के स्थापत्य संबंधी कार्य को भी हम लोग देखते हैं। विजयनगर के शासक 1335 से लेके 1526 ईस्वी तक वास्तुकला के मंदिर स्थापत्य के परिप्रेक्ष्य में महान संरक्षक थे और विजयनगर तुंगभद्रा नदी के किनारे स्थित था। इसकी राजधानी क्या थी? इसकी राजधानी हम्पी थी। और हम्पी कहाँ स्थित थी? कर्नाटक में स्थित थी। हम्पी किसके किनारे स्थित थी? तुंगभद्रा नदी के किनारे। विजयनगर शासकों के बारे में कहा जाता है कि ये चोल, होयसल, चालुक्य, पांड्य शासकों के मंदिर की विशेषताओं का इन्होंने समायोजन किया था। यानी चोल, चेर, पांड्य, इन सब शासकों ने जो मंदिर का निर्माण करवाया था, इनके मंदिर के निर्माण की जो विशेषताएं हैं उसको ये जो विजयनगर के शासक थे, चाहे वो कृष्णदेव राय हों चाहे वो राम राय हों, इन्होंने अपनी विशेषताओं में इसको क्या किया था? शामिल किया था। इस काल के मंदिरों की प्रमुख विशेषताएं क्या हैं उसको हम लोग अगले पेज में देखते हैं। आगे बढ़ते हैं।
इस शैली की दीवारों पर क्या की जाती थी? व्यापक पैमाने पर नक्काशियां की जाने लगी। ये मिश्रित शैली है, बेसर शैली एक तरीके से मिश्रित शैली। इस शैली में गोपुरम चारों तरफ बनने लगे थे। क्या बनने लगे थे? गोपुरम चारों तरफ बनने लगे थे। प्रवेश द्वार, जैसे हमने आपको दिखाया भी था, स्तूप में प्रवेश द्वार चारों तरफ थे। अब चारों तरफ प्रवेश द्वार का पहले नहीं प्रारंभ किया गया, बाद में किया गया। किसके समय में किया गया? इस विजयनगर वंश के शासकों के समय में किया गया। इस काल के मंदिरों की मुख्य विशेषता कल्याण मंडप की है। यह इस काल का क्या था? इस काल का केंद्रीय मंडप होता था, मुख्य मंडप होता था, आधारभूत मंडप होता था। इस काल में मंदिर परिसर के भीतर धर्मनिरपेक्ष स्थापत्य का काम भी प्रारंभ किया गया। यानी धार्मिक स्थापत्य के अंदर में धर्मनिरपेक्ष स्थापत्य, कुछ भवन बनवाए गए जहां पे कुछ व्यक्ति रह रहे हैं, जलाशय वहां पे बनवाए गए, वहां पे रहने के स्थान सभा भवन वगैरह बनवाए गए। ये सब कैसे हैं? धर्म निरपेक्ष स्थापत्य हैं, जिनका धर्म से कोई ताना बाना नहीं है। इस काल में मंदिर परिसर में चार, मंदिर जो परिसर होता था वो चार दीवारी से घेरा होता था। और इस काल में भी रथ की आकृति में, जैसे रथ नहीं होता है, चार पहिए होते हैं, उस आकृति में भी विजयनगर के शासकों ने भी मंदिर बनवाए थे। अब कुछ मंदिरों के उदाहरण को देखते हैं, जैसे विट्ठल स्वामी का मंदिर, ये इंपॉर्टेंट है, इसको पूछा भी है एग्जाम में। किसने बनवाया? कृष्णदेव राय ने इसका निर्माण करवाया था। हजारा मंदिर, ये कई बार पूछा है, इसको देवराय द्वितीय ने यहाँ पर निर्मित करवाया था। संगमेश्वर मंदिर, इसके बारे में कुछ पता नहीं चलता, लेकिन ये भी विजयनगर शासकों ने ही बनवाया था। और कृष्ण मंदिर, ये भी विजयनगर शासकों ने भी इसका भी निर्माण करवाया था। वास्तुकला की होयसल शैली को भी देख लेते हैं हम लोग। इस शैली का विकास होयसल वंश के शासकों ने कर्नाटक में किया था, क्योंकि होयसल वंश के जो शासक थे उनका जो क्षेत्र था वो कर्नाटक में ही था। इस शैली का विकास मुख्यतया बेलूर में हुआ, होलेबिड में हुआ और श्रृंगेरी यानी कर्नाटक में हुआ। श्रृंगेरी में, ये श्रृंगेरी समझिएगा, श्रृंगेरी। इस शैली की विशेषताएं देखते हैं। मंदिर मुलायम बलुआ पत्थर के बनने लगे थे, मुलायम मुलायम बलुआ पत्थर के बनने लगे थे इस शैली के मंदिर।
मंदिरों में स्थापित मूर्तियों में बहुत ज़्यादा अलंकरण किया जाता था। बहुत ज़्यादा क्या किया जाता था? अलंकरण किया जाता था। अभी आपको जब इस मंदिर स्थापत्य के बाद में मैं मध्यकालीन स्थापत्य में ले चलूँगा तो वहाँ पे अलंकरण की अरवक्स पद्धति आएगी। उसमें कमल के फूल का, कुरान की आयतों का बड़ा अच्छा अंकन किया गया, उसको दिखाऊँगा। मंदिरों को जगती के रूप में उभरे मंच या चबूतरे पर बनाया गया था। अब ये जो होयसल लोग थे, होयसल वंश के शासक थे, चबूतरे पर इनके समय में भी मंदिर का निर्माण किया जाता था, लेकिन चबूतरे को क्या कहा गया? चबूतरे को जगती कहा गया। ये ध्यान रखिएगा, चबूतरे को क्या कहा गया? जगती कहा गया। मंदिरों के सभी कक्षों में क्या होते थे? सभी कक्षों में शिखर होते थे। आगे प्रवेश द्वार पे भी, मंडप पे भी, अर्ध मंडप पे भी, महामंडप पे भी और गर्भगृह के ऊपर भी शिखर होते थे। इस काल में हुलेबिड में स्थित होयलेश्वर मंदिर और बेलूर में स्थित चेन्ना केशव मंदिर अत्यंत प्रसिद्ध है, इसको याद कीजिएगा। हुलेबिड एक स्थान है जो कर्नाटक में स्थित है और यहाँ पे ये जो होयसल शासक हैं, इन्होंने होयलेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया था और बेलूर में चेन्ना केश्वर मंदिर का निर्माण भी होयसल वंश के शासकों ने करवाया था। दो मंदिरों के एग्ज़ाम्पल आप लोगों को देखने को मिले, उदाहरण आपको देखने को मिले। आगे बढ़ते हैं। स्थापत्य की सेन एवं पाल वंश की शैली। जो बंगाल के सेन वंश के शासक थे, जो बंगाल के पाल वंश के शासक थे, उनके स्थापत्य की क्या स्टाइल रही, उसको हम लोग देखते हैं। वास्तुकला की इस शैली का विकास बंगाल में आठवीं से बारहवीं शताब्दी के बीच में पाल वंश के शासकों ने करवाया था और सेल सेन वंश के शासकों ने इसका निर्माण करवाया था। इस शैली में बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों का प्रभाव दिखाई पड़ता है, क्योंकि यहाँ के शासकों ने मुख्यतया जिन मंदिरों का निर्माण करवाया वो बौद्ध धर्म से संबंधित थे या तो जैन धर्म से संबंधित थे। इस शैली के स्मारक पक्की ईंटों के बने हुए थे, ये मंदिर पक्की ईंटों के बने होते थे। अब पक्की ईंटों का मतलब क्या है? जैसे आप सैंधव काल में भी देखेंगे तो जब मिट्टी होती थी, मिट्टी को क्या किया जाता था? आग में तपाया जाता था। और जो तपाया जाता था तो यही मिट्टी काफी कड़ी हो जाती थी, इसी को टेराकोटा कहा जाता था। तो पक्की ईंट, इसका मतलब जो मिट्टी तपा दिया जाता था आग में, तो इसकी आकृति काफी, इसकी आकार प्रकार काफी मजबूत हो जाती थी और इसी को टेराकोटा कहा गया। तो टेराकोटा से भी इस काल में भी मंदिरों का निर्माण किया गया था। इस शैली में निर्मित मंदिरों में शिखर एक रेखीय प्रकार के हैं। इस प्रकार के हैं, शिखर रेखीय प्रकार के हैं इस शैली में जो मंदिर बने हैं।
प्रमुख मंदिर तो कम ही है, स्मारक ज़्यादा है। इसमें ओदंतपुरी विश्वविद्यालय है, इसको ये कहाँ है? ये बिहार में है और इसको किसने बनवाया? पाल वंश की स्थापना की थी गोपाल ने और गोपाल ने ही ओदंतपुरी विश्वविद्यालय का निर्माण करवाया था। ये कहाँ स्थित है? ये बिहार में स्थित है। दूसरा विक्रमशिला विश्वविद्यालय, इसका निर्माण किसने करवाया? पाल वंश के शासक धर्मपाल ने इसका निर्माण करवाया और ये कहाँ है? ये भागलपुर में है। नालंदा विश्वविद्यालय, इसका निर्माण पाल वंश के शासकों ने नहीं करवाया था, लेकिन ये तीनों विद्यालयों को देखना बहुत जरूरी है। एक वल्लभी विश्वविद्यालय है, चौथा जो गुजरात में स्थित है, और ये नालंदा विश्वविद्यालय गुप्त वंश के शासक कुमार गुप्त ने इसका निर्माण करवाया था और इन सारे विश्वविद्यालयों को नष्ट कर दिया था 1202 और 3 में मोहम्मद गोरी के सरदार बख्तियार खिलजी ने। तो आज की क्लास अब यहीं पे समाप्त होती है। जो प्राचीन भारत का संपूर्ण स्थापत्य है, इस संपूर्ण स्थापत्य का हम लोगों ने अध्ययन कर लिया। अब आगे हम लोग मध्यकालीन भारत के मंदिर स्थापत्य को पढ़ेंगे और आधुनिक भारत के मंदिर स्थापत्य को पढ़ेंगे, लेकिन उसका जो पार्ट होगा वो दूसरा और तीसरा होगा। तो आज की क्लास में आप लोग शामिल हुए, बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन आप लोग हमारे Telegram Channel को ज्वाइन करें, यहाँ पे लिंक दिया हुआ है आप लोगों के बीच में। और Unacademy में सब्सक्रिप्शंस लेते समय चाहे वो आइकोनिक हो चाहे वो प्लस कोर्स का हो, हमारे रेफरल कोड SANJEEV का प्रयोग करें। ऐसा करने पे आपको 10% की छूट मिलेगी। तो आज की क्लास के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। आज की क्लास में आप लोग शामिल हुए, बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगता है, बहुत आत्मबल मिलता है, बहुत साहस, साहस मिलता है। आप लोग शामिल होते हैं, ऐसे शामिल होते रहिए और अपने ग्रुप में भी इसे आप लोग शेयर करते रहिए इस वीडियो को। तो पुनः आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।